कि अज़ी तो आज हम जो है चैप्टर नमबर टू ओर्डिनल अप्रोच इंडिफरेंस कर्व को अच्छे से आज हम स्टार्ट करेंगे तो जैसे कि आप अपने सामने चैप्टर का नाम देख भी रहे हैं आपके स्क्रीन पर है इंडिफरेंस कर्व तो सवाल यह है कि झाल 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 इसका पावर का है यह ठीक है हलो हलो है और यह ओडिवल है ठीक है जी कंटिन्यू करें स्टार्टिंग से प्सक्राट करते हैं इसको हाँ जी तो आज हम चप्टर नमबर टू स्टार्ट कर रहे हैं और चप्टर नमबर टू ओर्डिनल अप्रोच इंडिफरेंस कर्व जैसा कि आप अपने सामने अपने स्क्रीन पर देख भी पा रहे हैं तो पहला कोशिन यही आता है कि सर इंडिफरेंस कर्व का मीनिंग क्या है तो आईए मैंने आपर मार्ग किया है सबसे पहले इंडिफरेंस का तो देखिए दो वर्ड होता है एक तो होता है डिफरेंस का मतलब आप अच्छे से समझते हैं कि डिफरेंस का मतलब होता है अलग समान होगा अब आपका सवाल एक और आगे आपके माइंड में सर आप किस चीज के एक समान होने की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम सडिस्ट्रक्शन लेवल के एक समान होने की बात कर रहे हैं संतुष्टी के इस तर का इसको हम हिंदी में कहते हैं अनादिमान वक्र तो संतु दूस्ति का इस तर एक समान होने की बात हो रही है सर्डिस्ट्रक्शन लेवल के एक जैसे होने की बात हो रही है आप देखिएगा इसको डिटेल में समझने के लिए एक टेबल के एक हम इमेजिनरी टेबल ले रहे हैं उसके हम पहले डिटेल में इसको हम समझेंगे दो हम आज एक गेम डिसकस करेंगे आपके साथ में एक गेम को आप समझे से कंडिशन को समझे उसमें आप पहले पार्टिसिपेट हो जाएए आपको हर एक सवाल का आपको जवाब आपको मेल जाएगा तीन चार कोशन अच्छे से कवर होंगे जिसको मैं वन वन करके पढ़ाऊंगा पर फिलाल इंट्रोडक्शन है आज तो आप पहले इस गेम को अच्छे से समझेंगे गेम यह है कि मान लिजिए आप जब बात है satisfaction लेबल के एक जैसे होने की कि अब इसलिए आप किसी कमीडि आदेटेटी करेंगे तो यहां पर मान लें कि आप दो कमीडिटी का कंजम्शन करेंगे क्लियर है मतलब कि आप किसी सिंगल कमडिटे कंजम्शन नहीं कर रहे हो आप कंबिनेशन आप गुड्स का कंजम्शन कर रहे हो दो गुड्स का उभोग कर रहे हो आप सैयों का उभोग कर रहे हो तो दो वस्तु का उभोग कर रहे हैं तो एक तो अगर आपको कंबिनेशन हो ज combination of two goods और दो goods कौन कौन से हैं आप उसको X और Y लेट कर सकते हैं गुड एक्स एक माल लेते हैं हम क्या है गुड एक्स अगर सिंगल गुड है गुड होगे एक एक्स जिसको आप यहां पर कह लिजी कि एपल है चीक है और एक गुड है आपका वाई तो दो तरीके एक गुड का आप कंजम्शन कर रहे हैं एक X और एक वाई वाई का मतलब मैं हमें कह देता हूं बनाना चीक है जी अब आपको एक फर्स कॉम्बिनेशन के गरना बात करूं तो एक कॉम्बिनेशन यहां पर सबसे पहले मैं ए ले रहा हूं जिसमें आप देखेंगे कि आपके पास में यहां पर एपल एक है और बनाना आपके पास फिप्टीन है ठीक है अब जहां से पहले समझेगा इंडिफरेंस कर्व और के इंडिफरेंस होने की इंडिफरेंस का मीनिंग क्या होता है एक जैसा रहना समान देना मतलब सब्सक्राइबल एक जैसा रहेगा समान रहेगा और सब्सक्राइबल समान कब होगा जब आप किसी का कंजम्शन करेंगे तो यहां पर बात सब्सक्राइब आच चुके तो बा करेंगे कि आप देखें अगर अपने घर में अलग-अलग गोड्स की जो वैल्यू है वो अलग-अलग होती है कि कोई चीज आप घर में ऐसी रखें जो बहुत expensive है और कोई चीज ऐसे रखें जो काफी सस्ती है तो मेरा सबसे पहला सवाल है कि यह किन चीजों से ज़्यादा expensive होगा जो चीज कम हमारे useful में रखती है वो हमारे लिए सस्ती होती है अगर आपका ऐसा कहना है तो हमने इसको अलग-डिस्क्स कर लिया है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है क्योंकि अगर आप ऐसा मानते हैं तो इस हिसाब से आपके according दुनिया की जो सबसे अपकर diamond होना चाहिए क्योंकि diamond कोई खास यूज तो है नहीं ना तो खाने में ना तो पहने में ना तो ओडने में पहने में तो वह भी शॉफ के लिए वो ना भी पहने तब भी कोई दिक्कत नहीं उससे लेकिन diamond इतना कम use में होने के बाद भी इतना ज्यादा expensive है और water इतन ज्यादा useful होने के बाद भी इतना सस्ता है तो करने के बात तो क्यलियर हो गई है कि कि कौन सी चीज की value क्या होगी यह agreement करता है क्वो कि इतनी available है जो चीज ज्यादा available होगी वो सस्ती होगी और जो की और है और कॉन सी चीश हएं जो ज़ीए वह जढ़ाई है और जो default है और आपके पास में आपको किसी से माँखने की जरोति ही नहीं आपको आपके पासको हमेशा फ्री होगी घर कि बहुत जो री लिएग्ल है उस चीज़ पर देंगे कितना है जो चीज जादा वालेबल है उसके तो यहां पर मैंने एक लिए जिसमें आपको 2 वे आपको Dublin करना है और combination A में मैंने आपके हाथ में एक तो apple की कितनी quantity दी एक आप पे एक apple है और बनाना कितने आपके पास में पंदरा बनाना है तो यहाँ पर आपके पास में ज्यादा available क्या है और किया है क्या दोनों आपके लिए एकुल इंपोर्टिटेंस रखता है क्या दोनों की आपके बरावर महत्तव हैं आपके लिए क्यूं कि ज्यादा ज़्यादा एबिलेबल है तो एक बात तो अगर मैं दो कॉमेटी ले रहा हूं एपल और बनाना तो जाहिड सी बात है कि आपके लिए जो है एपल आपके लिए जो ज़्यादा सरिस्ट्रिक्शन लेबल देगा तो कि आपने 100 सर्वे कम वह एक्मवल हैनगा और बनाना आपको जो है कम सर्डिसफाइड करे किया आपके इस बात को कोशिच करता हूं कि मैं लेजिए आपके पास में आइस क्रिम की फेक्टरी है अमूल कंपनी ह्की है तो आप बताएं इस्क्रिम की कितने ही म Сп эфф가 सबूंगे बहुत का भी मटें साफ के लिए देखना लिए पसंद नहीं अद SHEOS मैं आपको ये कहूंगा कि मान लो कि कोई अगर आपको आफर कर दे एक एपल तो साथ आप उसको अपनी फ्रक्टी से चार पाच आइसक्री निकाल कर दे दोगे लो भाया ले लो इसका मतलब यह नहीं है कि आप जो है नुकसान कर रहे हैं अपना यह मतलब नहीं है इसका आपके लिए कम इंपॉर्डे सकता है तो वो दस यूडिल का सेटिफेशन अबल दे रहा था तो अगर आपने पांच आइसक्रीम दे भी दिया अगले को तो पचास दिया और बड़े एक आपल पचास है तो फिर इसका मतलब यह है कि जितना आपके तरफ से जा रहा है उतन आपके पास में आभी रहा है तो बताइए इससे आपको किसी परकारा कोई नुक्सान हुआ क्या इससे कोई नुक्सान नहीं हुआ तो यहां पर मैं कुलम लाकर यह बात कहना चाहता हूं कि दो कॉमडिटी मैंने लिए तो दोनों की इक्वल इंपोर्टेंस कंस्यूमर के ल डाला कंद्रिन किर्ण करकारा एक बडhãल अफ्टेंस करें टोन्मऑड वन अंधू क्या है जैसे दिल व्यासे कंद्रेंशयमचन गरो बट जैसे आप combination को change करते हो एपल बनाना की quantity अपने इसांसे change करना चाहो करो बट आपके total satisfaction level में कोई change नहीं होना चाहिए मेरे बात समझे clear है तो total satisfaction level आपका same रहना चाहिए जैसे मान लीजिए समझाने के perspective से मैं ऐसी बात कर रहा हूं कि आपको समझ में अच्छे सा आजाएगा मान लेजिए आपके पास में एक अपल है और आपके पास पंदरा बनाना है तो इसका करेंगे तो आपको कुछ मिलेगा है नहीं मिलेगा मैं मान लेता हूं 500 यूटिल का satisfaction आपको मिल रहा है समझाने के लिए बात करता हूं मैं जो टोडल satisfaction level आपको कितना मिल रहा है 500 यूटिल्स का मिल रहा है ठीक है न अब आप combination में चींज करना चाह रहे हैं और आपके इच्छा क्या है कि आप एपल को बढ़ाएं तो आप एक से आप दो कर रहे हैं अब आपने एपल बढ़ाया तो एक बात तो कंफर्म है कि अगर satisfaction level को सेम रखना है तो अगर एक चीज अगर आप गेन करोगे और आप चाहते हैं कि satisfaction level ना तो बढ़े ना घटे सेम रखने जाते हैं तो अगर आप एक का consumption बढ़ा रहे हैं तो आपको दूसरे consumption कम करना पड़ेगा है ना यह तो ज्यादा community consumption से प्रोडल satisfaction level तो बढ़ता है तो सबसे पहले satisfaction level को सेम रखने के लिए एक काम तो आपके दिमाग में एक आइडिया तो आई गया है क्या कि अगर हम एक का consumption बढ़ाएंगे तो दूसरे consumption क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा कम करेंगे तब ही तो सेम रहेगा अगर मैं कम नहीं करता हूं तो बताएए पहले से ज्यादा का केंजम्शन कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं तो यह मध्या सवार्ट हो जाएगा whyerson Tack for जयादा उजाएगा सँट्राइबर या से matchயा अगर उससें रखना है'm तो अगर है में एक का टारा रहा जा दूसरे कने किया करना पड़ेगा c.okiat क्या मैं यहाँ पर 14 अब बताईए क्या अभी भी मुझे 500 यूटिल का स्विख्रफिक्शनबल मिलेगा क्या मेरे अपको एचेंज आएगा ज़ा वही रहेगा गौकि मैंने एक गेन करा तो एक मैने सक्रिफाइज भी लाया है क्या मेरा सवाल आप से या यह लेन दो आपना को ख़ाए एंक में質 के अगर रहे घर हाँ तो क्यूं और नहीं तो क्यों कि देखेगा बिल्कुल साड़िक्ष्ष अब सेम नहीं रहेागा जो उसने एक पल को जो तो mean कि एक एक अपल से चाहर्ण मिलेगा आप समझे इस बात को देखे जरा marginal utility from one apple greater than marginal utility from from one banana clear है इसका मतलब क्या है कि जो एक save से आपको satisfactionable मिलेगा जो संतुष्टी मिलेगा एक banana के comparison में आपको ज़्यादा मिलेगा तो आप एक बादाओ आपके pocket में एक जिम में 500 रुपे आए आपके पांच रुपे हैं मैंने एक जिम में आपको सो रुपे डाले दूसरी जेव से दस रुपे निकाले तो पकेड में उतना ही पैसा रहेगा 500 या पहले से ज्यादा रहेगा ज्यादा रहेगा समझे नहीं समझे आपके दोनों पकेड़ में 100 रुपे हैं तो दोनों पकेड़ में पांच रुपे हैं ठीक है और एक पकेड़ मैंने अगर यहां पर एक एपल गेन कर रहे है तो जितना आपको सबसे पहले अगर मैं एक एपल गेन करके और सोच रहाँ कि कि एक बनाना मैं sacrifice कर दूँ और सोचूंगा कि सेम रहेगा तो यह आप गला सोच रहे हो हाँ sacrifice तो करना पड़ेगा है मैं बनाना जीरो हुआ है है बनाना सेक्रिफाइज नहीं करूँ अच्छा एक इस्ट्रेंट कहते हैं बनाना को जीरो कर दो कंडिशन डाले थे रूल नमबर वन आपको दो कमडिडे कंजम्शन करना पड़ेगा अच्छा तो यहां पर आपको बनाना को जीरो आप नहीं कर सकते है तो एक काम कर सकते हैं swe यहां पर एक example के लिए अगर मैं यह कहा दूँ आप से कि एक एपल जो ओ है example के लिए है तो यूटिल दे रहा है और एक बनाना आपको बइस चारु अब बता ॉज होज़ा रहा एक एपल आया तो सो आया और एक बनाना बीज देता है तो कितने बनाना सक्रिफाइस करने पड़ेंगे पांच तो मतलब कितना हो जाएगा आपका दस समझे आई नहीं आपको क्लियर हैं तो कुल में लागे बात यह है कि एक एपल को अगर हम गेन कर रहे हैं तो साथ्वाबका को सियम रखने के लीए हमें दूसरा क्या करना पड़ेholes करना पड़ेगा और दूसरे बात इवी सुझ मैं कि जितना एपल हमने गेन करा उतना ही बनाना से स्य४ॉइस करने से से नहीं लिएगा क्योंकि एपल के और भेबंपरिज मैं आ शीम यह घर आ तो फिर वो आपको भी निए बता रहेगा कि आपके डाउट कहा थे पर आगे की चैजे में आपके खराब हो जाएंगी को रखने नहीं नहीं आप थोड़ा से ना रहे हैं कि मेरी बात समझेगा सिंपल सी बात है इतना ज़्यादा हमें इसमें सोचना विछारना नहीं है तो की एक बात है कि आपको एक एपल और एक बनाना को कंपैर करोगे तो क्या दोनों से एक और सब्सक्राइबल मिल रहे हैं सब्सक्राइबल करने के लिए जितना गें कर रहां इससे ज्याला सकर्ड़ीफाई पर भाड़ेगा उतना ही करना पड़े तो यह आप प्रसे बात करता हूं combination थड़ की सी की आप एक और एपल गेंगरते हैं तो आपके पास है कितने एपल हो गए एक और एपल गेंगरा अब आपको सड्श्वक्शन लबल सेम रखने के लिए इसको सेम रखोगे या इसमें सग्रिफाइज करना पड़ेगा करना पड़ेगा कितने सग्रिफाइज सब्सक्राइज करेंगे और बहुत सारे सवाल जो भी आपको थियोरी में रट्टा मानना पड़ेगा आपको अच्छे समझ माझा जाएगा जो जो आप आंसर कर रहे हो ने बहुत अच्छे-च्छा मुझे मिल रहे हैं आपकी गलतिया चेची मिल रहे हैं इस्ट्वें क्या कह रहे हैं जी एक एपल गें करा एक सब्सक्राइब को सेम रखना है तो अगर हम एक कंजम्शन बढ़ाते हैं तो दूसरे का हमें डिक्रीज करना पड़ेगा एक बात तो क्लियर इस पर को डाउट नहीं है पॉइंट नम्मर टू सर हमें यह भी क्लियर हो गया कि हम जैसे ए क्योंकि हमें कि सेम रहना है जितना हमने गिएं करा उतना यह में स vyकरना पड़ेगा और हम जादा दे रहा है तो एक बनानों स्वहित करने नहीं पाही तो हमें जादा बनाना साइक करेंगा bezel off Dee Japanese को मैंने तो मैंने combination फड़ लिया C combination लिया मैंने और combination C में क्या हुआ एक apple मैंने यहां पर gain करा तो अब आप कहरें अभी भी 5 banana sacrifice कर दो आप 5 हो जाएंगे इसके पास में 5 रह जाएंगे मैंने लगा क्यों भई 5 क्यों sacrifice कर रहे हो कर सर आप पर इससे पहले combination to B में बताया था कि एक apple को अगर आप gain करोगे तो बनाना उसे कम satisfaction लबल देता है तो उतना ही satisfaction लबल आपको sacrifice करने के लिए ज्यादा बनाना sacrifice करना पड़ेगा आपको 5 banana sacrifice करना पड़ेगा और यहां पर आपने फिर से एक apple gain करा तो फिर से आप 5 banana sacrifice कर दो अरे भाईया भूल गए law of diminishing marginal utility अब अगला apple क्या आपको पिछला जितना मजा देगा पहले से तो भाईया जब आपके पास में आप गया पहले से पहले आया पहले से कम तो जाएगा पहले जितना तो भाईया यह तो गडबड हो गई मेरे बात समझे या नहीं समझे इसकलिर है अब ऐस भाई बात होगी पांसे रुपएह मेरे पास में एक जैन मे सो रुप हैंगे दूसरी जप्सेव सो आश्यमान नियम के कारण जैसे जैसे हम किसी भी वस्तु के एक अत्रित इकाई का उभोग करते चले जाएंगे हर अगली इसे प्राप्त होने वाली सीमान को पुईता कम होने लग जाती है तो अब मुझे एपल पहले जितना सटीसफाइट कर दूँ तो मैं क्यों पहले जितना सक्रिफाइफ कर दूँ तो आम मैं समझे या नहीं समझे तो अब मैं यहां पर कर रहा हूं कितना चार कर दब छे बचा तो यह बाद समझ में आई या नहीं आई बताइए यहां तक कोई डाउट है तो भी आप पूछो कि शिरेश मिश्रा पूछ रहे हैं यह सेकिंड में बिल्कुल लगे मैंने सेकिंड से इसको डिग्रीज करना स्टार्ट करा है सेकिंड से ही मैंने करना स्टार्ट करा है कि सेकिंड में मेरे पास इतना मिला तो अब उससे नेक्ष कम होगा क्यों कंपेर करने के लिए मुझे एक नूट तो आगे जाना ही पड़ेगा न यहां तो कोई नहीं हो पाएगा मुझे तो लोग निमिश्य माज़ें यहां करते हैं कि अभी मैं ओडियो में अभी आपसे पूछूँ हो जो मैंने बताया है मैं कुछ सवाल आपसे पूछूँ हा आंसर आप करना जैसे भी आपको आता है और यह जो करेंगी हमें देखता हूं आपको क्या सुझ में आ रहा है देखिएगा कि बी में चलिए एक एपल गेंग गरते हैं आब बताओ किया ut अब यहां कितना करा चार करा कराइध ब्रक ने चार कर तद रफ नहां अब कितना सब्सक्राइब करोगे कि आप 31 कारोगे क्यों ब्लlesia फिसके उप स्थेट sequence क्यों करोगे खार um को दिए अब अगले यूलिजन से आपका posición पिछली से कम होता चला जाएगा अब next apple पीछे से कम मज़ा देगा तो satisfaction level को सेम रखने के लिए आपको पहले कितना sacrifice करने की need है पहले से कम sacrifice करने की need है तो अब आप sacrifice कितना करोगे यहाँ पर आप 3 करोगे तो कितना जाएगा 3 अब E combination पर अगर आपने कितना sacrifice करोगे आप 2 तो कितना हो जाएगा 1 समझे नहीं समझे तो जनरली बच्चा क्या सोचता है अबी तक कि satisfaction level को अगर हमें सेम रखना है तो अगर हम एक commodity के consumption बढ़ाएंगे तो दूसरे commodity का consumption कम करेंगे लेकिन इसके अंदर की बात को आपको समझनी होगी क्या कि satisfaction level सरफ ऐसे सेम नहीं रहता है अगर आप एक commodity consumption अगर आप बढ़ा रहे हो तो दूसरे को आपको सक्रिफाइजिंग जो है सक्रिफाइज वो डिमिशिंग रेट से करना पड़ेगा इसे क्या बोलते हैं डिमिशिंग रेट से करना हर नेक्स्ट टाइम पहले से एकम सट्रीफायज करना इसे डेमेंस इन्निंग рेट कहते हैं हर बार 5 55 55 55 ही होता तो इसे कॉंस्टेंटर्टर्ट कहते है पांच शह साथ आठ Anne of लिवाध चुश्ट नौ ऐसे बढ़ता तो इसे इंक्रीजिंग रेड कहते हैं ते ता बताइये sacrificing किस rate से होता है damnishing rate से मेरे बास समझे क्या constant rate से sacrifice होता 5-5 हर बार तो क्या satisfaction level same हो पाता नहीं हो पाता च्यूकि पहले से कम satisfaction level जेकर जितना ही उगर आप आप कर बैठेगे तो आपको जो है उससे नुक्सानी हो जाएगा satisfaction पहले से कम हो जाएगा जबकि चप्टर का नामे indifference रखना है किस चीज को ? satisfaction level को समान बनाए रखना है संतुष्चिक स्थर को संतुष्चिक स्थर समान बनाए रखने के लिए satisfaction level को indifference रखने के लिए अगर आप एक community consumption गेंड कर रहे हैं तो दूसरे consumption आपको decrease करना पड़ेगा वो भी सर्फ decrease करने से बात नहीं बनेगी diminishing rate से decrease करना पड़ेगा because of law of diminishing marginal utility तो ये जो आप rate देखे रहे हैं न इस rate को हम बोलते है marginal rate of substitution clear है भाई या समझे कोई doubt कोई doubt है तो पूछो clear है तो आपको ये बात clear हुई कि marginal rate of substitution का मतलब क्या होता है एक community को जो हम gain करते हैं तो satisfaction level को सेम रखने के लिए दूसरी community को जिस rates हम sacrifice करते हैं उस sacrificing rate को हम margin rate of substitution कहते हैं MRS कहते हैं समझे इस चीज़ को clear है कोई doubt आपको तो अब आपको यहाँ पर ये सारी कहानी समझ में आई clear है तो पहला मेरा सवाल है इंडिफरेंस का मतलब क्या होता है समान रहना एक जैसर रहना equal रहना किस चीज़ के equal रहने की बात कर रहा हूँ satisfaction level की equal रहने की बात करता हूँ तो चलिए मान लेते हैं कि दो community का consumption करेंगी compulsory condition है clear है और क्या दोनों की importance आपके लिए equal रहेगी या कम ज़्यादा रहेगी पताए ज़्यादा किसकी satisfaction level रहेगी जो rare है जो कम है और कम किसकी रहेगी जो ज़्यादा है बेलेबल है ठीक है तो यहाँ पर satisfaction level का आपको सेम रखना है तो अगर आप एक का gain करेंगे तो दूसरा क्या करना पड़ेगा sacrifice करना पड़ेगा चली यह भी बिल्कुल ठीक है अब बताएए अगर एक को आपने जितना gain करा जितनी इसकी quantity gain करी क्या दूसरा उतना ही sacrifice करना पड़ेगा बिल्कुल नहीं क्योंकि दोनों satisfaction level सेम नहीं होते हैं जो आप gain कर रहे हैं उसके ज़्यादा मिला और एक अगर आप sacrifice करोगे तो वह तो आपको कम sacrifice होगा तो उसको equal करने के लिए आपको ज़्यादा quantity उसकी आपको drop करनी पड़ेगी clear है जी? इस certification level सेम रहेगा क्या इस rate को आगे भी follow करेंगे या आगे rate change होगा? क्यासा rate होगा आगे? constant रहेगा? increasing होगा या decreasing होगा? decreasing क्यों होगा? because of law of diminishing margin utility क्योंकि हम जब आगे consumption continue करेंगे तो next week से हमें certification level पहले से कम मिलेगा और certification level को equal होगा लखने जितना आएगा उतने ही हम sacrifice करेंगे पहले से कम certification level आया तो पहले से कम sacrifice करेंगे next time फिर पहले से कम और हो गया तो फिर पहले से कम sacrifice करेंगे इसलिए मेरा sacrificing rate क्या होगा तो चला जाएगा my जवाब मिल गया? क्लियर है भीया? कोई doubt? कोई डाउट किसी को कि सब्सक्राइब करता हूं क्या है इसको मैं आप जो है डाइग्रामिटिक रिपंजेंटेशन दे रहा हूं एक्जाम में आपको नंबर डाल करके प्लॉट करने की नीड नहीं है तेपर लेंथी होता जाने है और उसे कोई मार्क्स भी नहीं करते हैं और तो वो आपका वो इस सेम शेप देगा मैं नंबर को प्लॉट नहीं कर रहा हूं कि आपको इसकी कोई नीड नहीं है एक यहीं पर समझेंगे एक साथ तो ज्यादा बेटर समझ में आपको आएगा इन तो पेज आगे पीछे करने से आप कंपेर नहीं कर पाऊगे हां जी दे डाइग्राम की बात करता हूँ तो एक तो सबसे पहलते हैं देगीगा है को अगर एक इंक क्रेईज हो रहा है तो दूसरा क्या हो रहा है selling इसको क्या बोलेंगे पाजिव जेए नियान जब एक में जिस डरेक्षन में चेंघ आता है दूसरे में उसके आपिवादे राइट डाउन वर्ड में आपको यह देखने को मिले गा अगर एक बढ़ारे तो दूसरा क्या हो Orест अगर एक देखने को मिलेगा श्रुसरा हो जाएगा का मूज जाएगा जिससे कि हूं तो चले मैं आपको तीन आप्शन देता हूँ, समझेगा जरा और रिजन य एक्सिस एक्स एक्सिस ठीक है जी, और एक तो मैं कहा रहा हूँ कि ये आपका इंडिफरेंस करवे, इंडिफरेंस करको रिपसें करते हैं आई से ठीक है, क्लियर है, नीचे किस चीश को ये आपका गुड्स वाई है और ये क्या गुड्स, एक्स की कॉंटिटी है तो एक तो ये मैंने आप्शन दिए आपको इंडिफरेंस करका जिसमें कि आपको ये पता लग रहा है क्या, कि मानलो अगर एक्स का आप एक कंजम्शन कर रहे है तो ये इतनी कंजम्शन कर रहे है अगर आप एक्स को गेन करते हैं एक एक्स गेन करते हैं तो ये आपको सेक्रिफाइस हो रहा है या नहीं हो रहा है तो भाई अगर आप एक कंजम्शन को बढ़ाएंगे तो दूसरे कंजम्षिन क्या करना पड़ेगा आपको कम करना पड़ेगा चलिए फिर से मैं एक gain करता हूं तो y क्या हो रहा है,坐, x को फीर मैं gain करा, y क्या हो रहा है, तो ऐसा देखो, table में मिल रहा ता और नहीं मिल रहा था, कि अगर हम एक का perception increase कररें तो दूसरे कंजम्शन क्या होगा कम होगा ऐसा हो रहा था इस बात को तो डिपर्जेंट कर रहा है लेकिन एक और डियाग्राम देखते हैं हम यहाँ पर और इजन वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस वाई गुड्स और एक्स गुड्स इसे तो स्टेट लाइन कहते हैं ठीक है जे इसे हम कहते हैं कॉंकेव टूदा औरिजन क्या कहते हैं कॉंकेव का मतलब आप दो तरुके लेंस आपने पढ़े होंगी इस लेंस को क्या बहुते हैं कॉंकेव के मतलब गुफा होता है जो अंदर की तरफ जा रहा हूं केव ठिक है न एक होकता है हमारा कॉंवेक्स जो इस तरह होता है जो इस यहाँ पर इसी से नाम पढ़ा है इसका क्या अगर आप और उरीजन की तरफ देखिए इसको तो यह अंदर दसा हुआ है, तो ये concave to origin है तो यहाँ पर भी लेकिन आपको एक चीज़ देखोगे तो आपको follow होते हैं ज़र आ रही है, क्या कि अगर आप ये x का consumption कर रहे हैं तो y इतना x का अगर एक आप बढ़ाएंगे तो y क्या होगा, कम अगर x के एक और unit का consumption करेंगे तो y क्या होगा, कम x के एक और करेंगे तो y क्या होगा कम, x के एक और consumption करेंगे तो y क्या होगा, कम x का एक और करेंगे तो y क्या होगा ये देख रहे हैं आप x गेन करा, y कम x उतना ही गेन करा, y कम x गेन करा, y आपका काम हुआ, डिक्रीज हुआ, यह तो कहता है हमारा, इंडिफरेंस कर, कि आपको सट्सक्शन लेबल को सेम रखना है, तो अगर आप एक कमडिटी के कंजंप्शन बढ़ा रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं, ठीक है न, तो दूसरे कमडिटी का आप कर क्या हो जाएगा, दूसरे कमडिटी का आपको सक्रिफाइस करना पड़ेगा, यह तो यह भी बता रहे हैं, यह तो यह भी बता रहे हैं, दोनों ही बता रहे हैं, बता रहे हैं नहीं बता रहे हैं दोनों, तो कौन सा डागराम साइए, चलिए एको डागराम बनाएता हूँ यह बनाते हैं कुछ अलग कलर में यह ठीक है जी ओर इजन वाई एक्सिस एक्स एक्सिस ठीक है क्लिए रहें मेरे बाद समझ रहे हूं आप है कि हैंड्रेज मांसी हां जी मांसी बोलिए चले देखेगा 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 डाउट है तो कॉल किचे क्योंकि एक दो बच्चे पूछ नहीं हां गुटता हां जे नहीं हां जी पूछे आवास तो है यहां पर देख रहेता है लिए अगर्ण। देख हो जड़ा है यह क्लियर है तो एक ओडार मनाते हैं इसके लिए एक हम यह बना रहें अगराप पॉइंटों को प्लॉट भीश्याओं नहीं अगर्ट करें पॉइंट को अगर प्लॉट करते हैं उसकी बात करूंगा खिलाल अप यह देखेगा इस तो मैंने यहां पर यह बनाया आपका आएसी और एक मैंने यहां पर आपको आएसी का भी यह बनाया है कि यहां पर भीडिया देखेंगे X commodity यही और यह Y है यहाँ पर भी देखेंगे अगर आप X यह और यह Y ठीक है जी, clear है एक और X का consumption अगर आप करते हैं तो Y यह रहा एक और X का consumption करेंगे तो Y क्या increase हो रहा है, decrease हो रहा है है न, clear है जी तो बताए कि दों तीनों में आपको यह चीजे फोलो हो रही है, कि एक commodity का consumption अगर आप बढ़ा रहे हैं तो दूसरे commodity consumption आपका कम हो रहा है और satisfaction level को same गरखने के लिए हमें ऐसा करना पड़ता है clear है जी, तो आप बताए तीनों में से कौन सा diagram correct होगा चलिए आप कहरें तीसरा वाला तो आप reason मताई यह जी थर्ड वाला क्यों correct है इंडिफरेंस कर पड़ा है अगर आप अपने पहले कुछ देखा हुआ है सुना हुआ ता आप बोल रहे हैं करने का मतलब है कि हमें sacrifice करना पड़ेगा यह करना पड़ेगा यह करना पड़ेगा तो यह तो इस दूसरी बात नहीं कर रहा है इसलिए कभी भी स्टेट लाइन आपका नहीं बनेगा इस्टेट लाइन यह उस केस में बनता जबकि हमारा MRS कॉंस्टेंट होता सब यह बिल्कुर सब्सक्राइब कर रहे हैं नहीं न एक बात तो सही यह कह रहा है कि अगर आप एक का कंजम्शन इंक्रीज करेंगे तो कि अगरे कि अगरे है कि कंजी नहीं पूछिए इस नीचे है अगरे साउन तो आरे है इस पीकर तो है आपका मैग जो है वह अन्म्यूट है कि चीज़ का पीडिएफ आपको चीज़ है तरी यूनिट्स है मुझे लास्ट की टू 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 चीज़ है और एक कुश्चिन से लेटेट कोई डाउट है कोई भी अगर ऐसी डाउट से है न वो क्लासिस के एंड में आप बता दीजेगा आपका मैंने सुन लि अब बात करेंगे अब बागी कोई इशुज हैं तो वह हम एंड में देखेंगे लास्ट के पांच निट में आपके से लेटेट किसी को है जी कि अक्षे बताईए हेलो हां जी सर एक पार यह बता देंगे MRS और इंडिफरेंस कर्व दोनों सेम है या नहीं है क्या MRS और इंडिफरेंस कर दोनों सेम है है ठीक है ठीक है जी मैं सुन लिए आपके डाउट उसको में क्लियर करता हूं भी हाँ जी मान जी आप बेपनी मात रखें चले देखेंजी अब सामें देखेगा पहला इसको क्लियर कर देता हूं जो बच्छे डाउट पूछा फिर उसको मैं रखता हूं आपके उपर तो भी यह पहला क्यों नहीं वह इंडिफरेंस कर तो इसलिए यहां पर हमारे पास में यह इंडिफरेंस कर्व को डिपरजेंट नहीं करेगा इसमें क्या हो रहा है कि तो सक्रिफाइज में कर रहा हूं व आपके इनडिफरेंस करने ये कहा गया है मारा satisfaction level को सेम करने के लिए जरूरी है कि अगर एक commodity consumption increase करते हो तो satisfaction level को अगर आपको maintain रखना है सेम रखना है तो दूसरे को तो आपको वहापर डिक्रीस करना पड़ेगा पॉइंट नमबर बन लेकिन सर्फ डिक्रीस कर देने से बात खतम नहीं हो जाएगी आपको यह एसंव लगाstaw लगाना पड़ेगा कि आपने जितना गेन कर लेख वो तो न आपने अपको स करना पड़ेगाSpace जो है बनाना कि यह से कमीउट को करोगे कि सक्रीफाइस करोगे। इससे हम बोलते हैं कि सक्रीफाइजिंग रिट तो जो सक्रीफाइजिंग रिट एक जो इसको आय मुंत रहते हैं परिखों सबीखते मुल्थ में सब्सक्राइब को नहीं बोलते हैं क्लिए तो अब बताइए आप कौन सा डियागराम चाहिए आपका यह बताओ रहे हैं तीसरा डियागराम क्योंकि दोनों बातों को सब्सक्राइब को तो पूछे अब बताइए मुझे एक बात और कि भया स्टेट लाइन इंडिफरेंस कर वह किस केस में होगा किस केस में पॉसिबल से स्टेट लाइन हो जो मरे इस चलिए कॉंकेब टूदा ओर इजन किस केस में में पॉसिबल होता जब मरे इस सटेट लाइन होता है क्यों होता है क्यों होता है क्यों होता है क्यों होता है स्टेट लाइन क्यों नहीं होता है सवाल है यह पड़ोगे भी आगे यह स्टेट लाइन क्यों नहीं होता है is concave Q नहीं होता ये convex Q होता है because of diminishing MRS क्यां समझें क्लिर है तो आपको इसको select क्यों करा क्यूंकि इसमें क्या दिख रहा है आपको कि सेक्रिभाइजिंग रेट क्या दिख रहा है आपको डिकुन डिमिलिशन दिख रहा है तो इसके convex होने के पिछे क्या reason है diminishing MRS मेरे बात समझे है नहीं समझे clear है तो indifference curve convex to the origin क्यों होता है diminishing MRS अब सवाल मेरा है कि MRS diminishing क्यों होता है because of law of diminishing margin utility मेरे बात समझभा रहे हैं तो मेरे सवाल अब यह है आपके सामने कि indifference curve convex to the origin क्यों होता है कि इस तके से क्यों होता है यह क्यों नहीं होता है यह क्यों होता है क्योंकि MRS decrease को यह represent करता है और MRS decreasing क्यों होता है constant क्यों नहीं रहता भी या law of diminishing माझे होता इस बात को समझभाई आप clear है कोई doubt किसी बच्चे को तो पूछे यहां तक चीजें clear है आपको यहां पर अगर आप देखें अगर आप points को भी plot करें अब एक स्ट्रेंट पूछ रहा था तर MRS और indifference कर में क्या difference है ठीक है तो मैं वह बात करता हूं यहां पर सबसे पहले आप यहां पर यह मान लीजिए कि आपका साटिस्फरेंटमर मील रहा है पहले देख लो यहां पर एक साटिस्फेक्शनब लेफर मिल रहा है चूकिए यहां पर आप यए-स की एतनी उनिटा र कंजब्शन कर रहे हो यहां कि इतनी यूनिट का болmi के और यू ये कि आप इतनी यूनिट का कंजम्शन कर रहे हैं तो आपका सवर्शण कर औरिजन वाई एक्स यहां पर रखते हैं एपल एक्स कॉमिडिटी वन तू थ्री पूर एंड फाइव और यहां पर रखते हैं बनाना बनाना क्या है हमारे पासे पंदर है नो तो दो दो में रखते हैं दो चार छे आठ दस बारह 12 16 ठीक है जी सबसे पहले क्या है बताइये एक्स एक है एपल एक है बनाना फंदरह है तो एक पर 15 है ठीक है ना एक एपल फ्लस 15 बनाना कुछ एक शर्ड़र्शन अपनल मिलेगा मिलेगा चलिया नेक्स पर क्या हुआ अगर एपल अमारे पास दो बनाना उमार पास 10 आइपल दो, दस. ठीक है? तो एप लग दो है और बनाना दस है. क्या कुछ सरटफेक्शन हुपल मिलेगा? बताओ, मिलेगा ना? दोनों मिलेगा रहा हूँ, डोनों पर सेम मिलेगा या रखेक्शन भी मीलेगा? सेम रहेगा पिर तीन एपल बनाना कितने हुए हमारे पास में छे तो तीन पर छे ठीक है जी और फिर चार पर कितना हो हमारे पास में तीन कि इस तक पॉइंट ओगो क्या करोगे प्लॉट करोगे यह नीचे अगर रहे कर्ड हो जाएगा क्लियर है तो जो आपको ना भी तो कबंदेश्ट में यह तो यह क्या यह एक कर्ड हया नहीं है है by जोगी दिफेरेंट सर्ट स्थेिस्टुन अफ डीप्रेंट कर रहा है तो इंडिफिरेंज कर रा है तो पूचँल सर इंडिफरेंज कर वेरियस कॉएर्श कॉमब़नेशं अब तू गूर्स विच न विचung's आरे के सारे combination same level of satisfaction level को दे रहे हैं और MRS होता है कि एक को gain करने के लिए दूसरा कितना sacrifice कर रहे है sacrificing rate को में MRS बोलते हैं मेरी बात समझे मेरा सवाल यह है कि indifference करव concave होता है convex होता यह straight line होता है convex to the origin होता है क्यों होता है convex to the origin because of diminishing MRS और MRS diminishing क्यों होता है because of law of diminishing marginal utility मेरी बात समझे या नहीं समझे clear है चलिए अगर मैं इंडिफरेंस करव को यह कर दूँ ऐसे बना दूए इंडिफरेंस कर्व क्या यह सही है बताओ कि सही है है हाँ बिल्कुल करेक्ट पकड़ा यहां पर अगर आप आ गए तो आपके पासे में वाई का तो करता है तो आपका बेस समझ में आ गया कुछ बाते समझ में आ गए कुछ चर्चा में लेकर आगे तो आगे हमारे लिए पढ़ना आसान हो जाएगा लेकिन डेटेल में जाकर करके समझना जरूरी है हमें जो सब कुछ रच्टा रच्टा हो जाएगा वे चेप्टर भी ऐसा है नो यह चेप्टर थोड़ा सा स्वाल आपके सामें कुछ ऐसे आएंगे कि MRS क्या है कुछ आपके सामें रहेंगे वाई MRS डिमिशिंग विकॉस अफ लॉप डिमिशिंग माजन यूटिलिटी तो वही सब नेक्ट क्लास में पढ़ेंगे कि MRS हमारा क्यों होता है और प्रोपटी इंडिफ्रेंस करवार आльवेस lotta क्यों होता है कि अधिज कर स्लोप और दालिए पढ़नेपा मिलेगा इंडिफ्रेंस कर डिबर इंडखो यह नहीं चीज़िस kita यहां कि अग्ली पढ़ेंगे इंडिफ्रेंस कर प्रिपार्जिंट weiß ऊबल हायन थे हा शुबम, बोलिये यह बता कैसे चल रहेंगी बनाना कामने उतना ही डिक्रीज करना है और एफिल कामने बढ़ाया है तो विज़र्फ बनाना का उतना ही विक्रीज करना है जुबमने भी नहीं स्लाइड खोरी थी घुर्ढ खोटधरं बताव गैंजे यह मैंसे कोशिन शुबम का है शुबम ने बहुत अच्छा कोशिन बूचा है मुझसे शुबम ने कहा है कि सर आपने एक एपल गेन करा आपने पाहले स्टार्डिंग में एक एपल और 15 बनाना रखा है उसकाद आपने एक एपल गेन करा तो आपने यहां पर 5 बनाना सक्रिफ कर दिया तो किया हम क बस आपको यह बताना है यहांपर हमें समझाना है यह एक बανाना से उतना हुठ बनाना से ऊतना नहीं मिलेगा उसको एकोल रखने के लिए हमें सकी लबहा से शार्षक्स्बंद करना पड़ और आगे और आगे भी आप अगर करते हैं तो आगे आप चार मत कीजेगा आगे आप चार से कम से कीजेगा यह मैसेज देने के लिए कि आप next time मुझे apple उतना gain नहीं देगा तो मैं उतना sacrifice करने के लिए ready नहीं हूँ उससे कम मैं sacrifice करूँगा तो यह एक जो है imaginary table है जो कि आप भी create कर सकते हैं तो यह कोई fix नहीं है कि ऐसा होता है consumer के साथ में सबसे पहले consumer के satisfaction level को तो numerical yam express कर ही नहीं सकते हैं लेकिन उस concept को समझाने के लिए assumption लिया गया है समझाने के purpose से assumption लेकर के कीज़े को clear करने की कोशिश की गई है अगर मैं table नहीं लेता वरबल ही बोलता रहता तो शायद आपको समझ में नहीं आता मैं क्या बात कर रहा हूँ clear है न और सरी जो indifference वाला आपने curve बनाया अगर करके जो मनाया आपने जो indifference की line है यह हमें MRS दिखा रही है यह जो आप देख रहे है यहां पर इस तरह के बनेगा हमारा indifference curve का तो यह आपने line बनाये काउप की तो यह MRS दिखा रही है पिर क्या लिखा रही है यह IC है indifference curve है यह एक इसक इसक बोलता है कर बों ठीखे और यहएक ऐसा कडार किया है सेम में सब्सक्रीफाइब बलका इन्डिफरेंस है इसलिए indifference कर रो हो गया जिसमें पर किया की बात कर रहे है तो अब मैं यहाँ पर 1x करता ह। इतना सरी आई कर रहा है इतना सक्रेवाइज करया मैंने कराने तो जो सक्रिफाइज जितना आप कर रहे हो इसको आमकिम अब किसे और किको किम कर दाउट मांसी काफ़ी टाइम से बेट पर है चलिए वह मांसी बोलई सब्सक्राइब करते हैं जो सक्रिफाइजिंग रिट है जितना आप सक्रिफाइज कर रहे हैं उसी को अम एमारे से बूलते हैं इसार वो रेट पता किसे लेगा कि इतना ही का मुवायल से आपने 10 और 6 तो पता किसे लागी 4 ही डिक्रीज हो आई है ने हैं आपको पी छो किन जाने निंटी मिन निलंकरोगे तो अच्रिवात नहीं करना तो मत करो बस आपको कुछ तो डिक्रीस करोई क्यों कि सइडिस्पेश्टियं अब आपको सेम रखना है आप एक को गेंग रहे तो डिक्रीस करोंगे तो जो डिक्रीस पी इतना ही किया उसको हम ऐम आरे से बोल देते हैं मुझी है डिखनारएक एक एप्पल है और ग् एटीन बनाना है एक स क्पीड आप्छा केइप जाएक फिर Aug कितना कर दिए लीजे 12 होगया बस आपको बताना है कि जितना एक एपल गेन कर अपको exercise करना पड़े ज्यादा आपट करना पड़े जीक है तो यहां पर आप आप से कर आप six इसे को हम बोलते हैं MRS कि अधर के यहां पर आप मुझे उतना गेंग नहीं मिलेगा नेक्ट अप्छट करेंगा इसकि ए्मार डिक्रीजिंग होता है ठीक है ठेक्यू कर्या कि हांजी निहांगी बोली है ुब रास्ट वेट करें इसलिए निहां बोली है आपको जो नौड चाहिए बूरे का जिंडियों नॉका दोड़ी तोड़ी चाहिए इक बार ना आपको जो नॉड चाहिए टीम आपके पास नंबर है काजल का जिसे आप कॉंटेट कर सको कोई डाउट हो कुछ ची है तो आप पूछ सको हाव टू डाउट क्लास में जाएगा वाव आपको कॉंटेट नंबर में जाएगा तो जो भी कोई बात दसे हो आपको इस तरगी की बाते को भी जो कि हमारे टापिक से रेट नहीं करता है तो आप टीम तक पहुंचाएंगे टीम मुझे दे वेरी वेरी गुड इवनिंग कार्तिक श्रिवास्तव हां जी चले स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जिसा आप अपने सामने आप अपने स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं कि आज का जो हमारा टापिक है वो है इंडिफरेंस कर क्लास टू और इसको हम ओर्डिनल अप्रोच भी कहते हैं ओरिजनल अपरोच का मतलब ही यह होता है जोकि uncountable है जिसको आप count नहीं कर सकते हो लेकिन आप उसका order दे सकते हो आप उसका rank रख सकते हो तो इसको हम बोलते हैं ordinal approach और cardinal approach जो कि इससे पहले हमने utility chapter पड़ा है उसको cardinal approach क्याता है इसको countable है जिसमें कि हम satisfaction level को utils में express कर रहे थे satisfaction को हम count कर रहे थे तो वो cardinal approach था और यहाँ पर satisfaction को हम सर्फ rank देंगे indifference कर में इसलिए इसको हम बोलते हैं ordinal approach तो आप यह expect करना कि कई बार जो है आपका indifference कर ना बोल करके आपको ordinal approach इस तरीकी के statement आपको मिल सकते हैं ठीक है जी तो आईए जो अभी तक हमने last class में पढ़ा है फड़ा हुपसे पहले यह समझा कि हर चीज की equal importance हमारे लिए नहीं रहती है वो चीज जो हमारे लिए rare है उसकी importance जादा रहती है और जो चीज हमारे पास में ज्यादा available है उसकी importance कम रहती है फिर यहीं से हमने एक बात और समझा कि हमें यहाँ पर satisfaction को लेकर करके indifference रहना है मतलब कि satisfaction हमें अपना सेम रखना है समान रखना है संतुष्ट्री का इस्तर एक समान रखना है satisfaction equal रखना है तो और हमें यहाँ पर compulsory condition डाल दिया था मैंने कि आपको दो commodity का consumption भी करना है दो commodity होने ही चाहिए और इसके साथ में हमने अपने questions को आगे continue कर रहा था कि आपको दो commodity का consumption करना है और इस तरीकी से आप बहुत सारी combination का selection करें लेकिन ध्यान रखना है आपको हर combination पर आपका satisfaction level सेम रहना चाहिए तो यहाँ पर एक शीज आपने ही आगे से खुद आपने कहा कि सर अगर आप एक चीज एक कमड़िटी का consumption अगर आप बढ़ाओगे तो satisfaction level सेम रखने के लिए फिर दूसरी कमड़िटी का आपको consumption कम करना पड़ेगा क्योंकि एक तरफ से अगर gain होगा और दूसरी तरफ से sacrifice होगा तभी जाकर के मामला बराबर पर जाकर के ठिकेगा तो यह तो आपने सबसे पहले मेरे समझाने से पहले यह बात आप समझ चुके तो आपने मुझे कह दिया था अगर बात satisfaction level को सेम रखने की है तो एक gain करेंग है अगर हम एक gain कर रहे हैं और खासकर अगर हम उसको gain कर रहे हैं जो हमारे पास में rare है तो उसका satisfaction level हमें ज्यादा रहेगा और जो ज्यादा है अगर हम उसको sacrifice कर रहे हैं तो सेम quantity sacrifice कर देने से satisfaction level सेम नहीं रहने वाला है क्योंकि जो हम sacrifice कर रहे हैं उससे जो satisfaction level हमें मिलता है और जो हम gain कर रहे हैं उससे हमें satisfaction level ज्यादा मिल रहा है तो इसलिए हमें satisfaction level को स्वेम रखने के लिए यह हमारे ज़रूरी हो गया था कि जितना हम gain कर रहे हैं उतना ही हम sacrifice भी करें तो अगर एक Apple से Satisfraction Level ज्यादा मिल रहा है और एक बनाना Satisfaction Level कम देता है तो हमें उत्तरा ही सग्रिफाइस करने के लिए ज्यादा बनाना सग्रिफाइस करने पड़ेंगे तो सबसे पहले तो आपको यह बात समझ में आई कि एक एपल के बदले एक बनाना सक्रिफाइस करने से बात नहीं बनेगी सर्डिस्वक्शन लेबल से नहीं रहेगा है उसके बाद हमने यहां पर यह समझा यह क्लियर होने के बाद आगश अलकूल के आपके बात ऑर बता लगी है कि इस बार एक के लिए जितना हमने सखेलगी यह ने क्यों इससे कम सक्रिफाइज करने की नीड है कियो क्यों कि अब मैंने दुवारा से कंजम्शन उस इनिट का करा एपल का करा तो बिकॉस आफ लॉप डेमिरिशनिंग मार्जन यूटिलिटी मुझे पहले से कम सट्सक्शन लबल मिला है तो सट्सक्शन लबल को सेम बनाया रखने के लिए जितना मेरे पास में आएगा उतना ही अगर जाएगा तभी बराबर रहेगा सट्सक्शन लबल जब पहले से कम आया तो पहले से कम ही सट्सक्रिफाइज करना पड़ेगा इसलिए अब मैंने बनाना सट्सक्रिफाइज करके मैंने चार बनाना सट्सक्रिफाइज किया सब्सक्राइब लेके में करें कुछ ऐसे नियुक्त कर रहा था इसलिए उस कर्फ को हमने नाम या इंडिफरेंस इसलिए हम तक में अमने पड़ा तो यहां तक तो वह स्काइब आज चिम्लाज के टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं ठीक है कि देखेगा सबसे पहले वट इज एन डिफरेंस कर लाज प्रास में हो चुका था आपके वेपर में कोश्टिंस कैसे आएंगे ऐसे ही आएंगे मैंने कहा था कि दो कुश्टिंट एक साथ अटैच होंगे एक कोश्टिंट सिंगल कोश्टिंट नहीं पूछेगा तो वट इस इन इन डिफरेंस कर्भ डिसकर दाुपेटीज आफ इंडिफरेंस कर तो सबसे पहले आपको इन डिफरेंस कर्व का दैकेमें सेंदास्ता पड़ामिक अब्सकेशला n टोब यु जि रहाए और आयए न इन डिफरेंस कर्व का दिफ को इस लोकस आफ different combination of goods which vicious the consumer same utility means same satisfaction to draw this we must know the concept of preferences according to the preferences theory the consumer is able to express higher his her preferences for the various communities or communities or communities bundles to give a proper structure the preferences function has to satisfy the following properties these are also code clarity exomes को मतलब यहां पर यह होता है कि आपका जो हायर इंडिफरेंस कर बें अगर आप order को follow करते हैं तो इंडिफरेंस कर पे जो आपका उपर वाला इंडिफरेंस कर वोगा जितना वो उतना ज्यादा आपको सब्सक्राइब देगा हायर इंडिफरेंस कर अपको यह तो लास्ट प्लास तक में हमने अच्छे से समझ लिया था यह लास्ट प्लास में टेबल और हमने इसको समझा अगर हम टेबल को अब कोई से भी बना सकते हैं कोई ऐसे नहीं कि किसी स्पेसिफिक टेबल का रख्टा मानना है मुझे बस यहां पर एक बात बतानी है क्या कि अगर मैं यहां पर एक गेन कर रहा हूं तो सक्रिफाइस कितना कर रहा हूं पांच यहां पर एक गेन कर रहा है तो सक्रिफाइस कितना सब्सक्राइब तो आपका ठीक है क्लिर जी समझें तो यह में लास क्लास से पड़ा और इनी पॉइंट्सों को अगर हम मैं प्लॉट करूँ प्रफर वे में कि मेरे पास में कॉम्डिटी एक्स की अगर एक यूनिट है और वाई की कितनी है पत्चीस है तो यह हो गया इससे अपना एक सब्सक्राइब मिलता है और एक मेरे पास में 2 यूनिट है और वाई की मेरे पास से फिर कितनी हो गई 20 तो यहां पर मेरे पास में मुझे यहां वही मिलेगा क्यों कि अगर यहां पर मैंने एक commodity का consumption मेरे पास में जादा हो रहा है तो दूसरा मेरे पास में क्या हुआ है कम हुआ है पास समझे नहीं समझे आप A पर देखे कितना है आपके पास में A पर एक और 25 और B पर कितना है आपका दो 20 तो अगर आप एक का अगर आपके बढ़ गय मिलेगा एक से वाई के अगर एक को compare करोगो तो उससे कम satisfaction मिलता है लेकि satisfaction लबल को सेम रखने के लिए जितना आया उतना ही जाना चाहिए तो इसलिए एक से जो satisfaction लबल मिला तो वाई से भी हमें उतना ही सक्टिटिफाइस करना पड़ेगा तो वाई की ज्यादा यूनिट को हमें सेक्रिफाइस करना पड़ा तो यह बता रहा है कि अगर एक गेन कर रहा तो दूसरे को उसी का कोड़ी सेक्रिफाइस भी करा तो बताए कहां फिर satisfaction लबल चेंज होगा वह सेमी रहेगा ना चीक है उसके बाद अगर मैं एक और सी पॉइंट पर आ जाओ और एक और गेन कर लूँ में तो फिर से वाई क्या होगा वाई को मैं फिर क्या करूँगा वाई को मैं फिर सेक्रिफाइस करूँगा है अगर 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 दन अगर इसी तरीके से अगर मैं नेक्ट की बात करोँ तो जैसे से हम एक गेन करते जा रहे हैं और दूसरा हम क्या करते जा रहे theoretical स referee करते चले जाएंगे इस टीक है और आप देख रहें कि सक्रीषड म Wiki हमने पांच अब कतना कर रहा हमने चार लिगें फर कितना है 16 आप चार र Ugh आप कितना हमारे पास में 13 अब पांच पर कितना हमारे पास में 11 अब कितना सब्सक्राइब दो तो हर बार उसी एक के लिए सब्सक्राइब करने के लिए रहे तो अब बताई आप आप A, B, C, D और A पॉइंट यह जितने भी आपके पास में कॉंबिनेशन से हैं देखिए यह जितने भी कॉंबिनेशन हैं इन सब पर अगर आप एक कमडिटी का कंजम्शन बढ़ा रहे हैं तो दूसरा उसी का कोडिंग कम भी कर रहे हैं तो सब पर सट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कॉन के पन्वेक्स टूदा और इस तो यह लास्स तक में हमने बेसिकली मोटा मोटा हमने इस बात को समझ लिया था क्लेर जी आगे बढ़ते हैं अब हम यहां सब्सक्राइब को आगे लेके चलते हैं कि वही बात कह रहा है आपको थे लिखने में आपके लिए हल्प रहेगी सिस्ट दा कंज्यूमर इस गेटिक दा सेम सट्सक्शन फ्रॉम इच आफ दा कॉंबिनेशन यह विल बी इंडिफरेंट इन चूसिंग एन अफ दैं आप इब बताइए क्या कहने कोशिक कर रहे हैं कि आपको 50 का नोट देता है तो आप 50 के नोट को लेकर आप यह बात नहीं करेंगे यह आला नोट मदो वालानोट दो कि तो यहां पर क्या है भी रहा है थोड़ोड़ पड़ पड़के बता भी रहा है तक आपको पड़ते वक्त में कुछ चीज डाउट ना रहे He will be indifferent in choosing any of them वो उनके चुछ करने के लिए किया रहेगा indifferent रहेगा कोई सभी उसको मिल जाएं He can choose the first of these five combination 1st unit of x and 25 unit of y or the fourth combination 4 unit of x and 13 unit of y or any other combination because each combination of x and y gives equal satisfaction the consumer simply says that each of these five combination of X and Y gives him the same satisfaction but he does not say how much satisfaction he gets from each of the combination if we plot these combinations of X and Y on figure as shown we will get a curve which is known as indifference curve here we go to the left both of the left and the left because no I will be on the left and then को आते ही, ये कौन सा प्रोच है, और्डिनल अप्रोच है, छिक्क है? We represent community x on the horizontal x-axis and y on the vertical axis, five different combination as given in the table above the r represented by the points a, b, c, d, e on the figure and by joining these points we get the curve which is known as the indifference curve, all these combination are alike to him as each gives him same level of satisfaction and therefore the consumer will have no reason to prefer one combination to the other. Clear है बच्चे? तो अब ये सारी बाते होई कहा रहा है, clear है ना? कोई डाउट? तो जो आपने पढ़ा ये, तो मैं इसलिए पढ़के आपको अभी स्टार्टिंग है तो बता रहा हूँ मैं, तक कि आप घर पर इन चीज़ों को अपने पढ़ सकते हैं, मेरा काम क्या है? देखेगा ये पॉइंट जो है अंडरलाइन और नहीं तो बॉल्ट हुआ है हाँ जी अब हम आते हैं प्रोपर्टी ओफ इंडिफरेंस कर आगे से अगर पॉइंट अंडरलाइन और बॉल्ट नहीं वहाना तो ये देख रहे हो ऑनलाइन में खड़ा करूं आपको और बच्चों का जो कसूरवार है वो बच्चों के सामने खड़ा किया जाएगा हाँ जी देखेगा चलिए अब सामें देखो प्रोपर्टी ओफ इंडिफरेंस कर्द की मैं बात कर रहा हूं हाँ प्रोपर्टी ओफ आज एक लास्टों हमारा टापिक है प्रोपर्टी ओफ इंडिफरेंस कर्व हाँ जी तो प्रोपर्टी ओफ इंडिफरेंस कर्व में सबसे पहला पॉइंट क्या दिख रहा है आपको इंडिफरेंस कर्व अब सबसे पहला समझीगा इसका क्या मतलब है इंडिफरेंस कर्व जैसा कि हमने बनाया है इंडिफरेंस कर्व कि ऐख और है इस तरीचे रहता है यह तो आपके पास पर हो गया X-axis जॉसरी वाैसिस यह आपके पास हो गया X-axis और अगर आप इसको point को pro out करें हैं गारि यह आपका वाईिए Brand है उरिजन और यह आपका हो गया X-axis ठीक हैं और यहां पर आपके पास में हो गया गुर्थ आ और एक गुर्थ यहाँ पर आपके पास में हो गया गुर्थ, एक्स बुर्चे एक्स तेज बदान में यह सब पॉइंट्स को इमपोरनेंस नहीं देते हैं जब किसके मार्क्स होता है मार्कस करते हैं इंचीयों से, जेंखियेगा अभी आपके पेपर पूरा रीड रहीं किया जाता है यह जानगना कि छोड़ी मोड़ी नजरे और आपकी पजेंटेशन पड़ते ही वह बस मार्स देके निकलते हैं देखा और मार्स दिया और निकल गए तो पता लग जाता है कि वह उच्छे ने क्या होगा अंदर तो पूरी रीडिंग नहीं जाती है तो अगर आप यहीं पर अपने खामियां जो की साफता जो ज़्यादा हाइलाइट होती है ग्राफ यहीं दिखा दोगे तो वह त्योरी मे जा उसको इंडिफिरंज करें लेफ-टो-अ डाश क्ली लेफ टो राइट ऑनवर्ड सबसे पहला सवाले रेटोराइट डानवर्ड क्यों होता है ये लेफ-टोय डानवर्ड इसलिए होता है न ligども और बताता है दो चीजिँ के अंदर नेगिटिव जा रहा है वो घट रहा है अगर एक दूसरा बढ़ेगा जब दोनों Are ㅋㅋㅋㅋी डियरेक्शन में मुव कर रहे हैं दोनों का डियरेक्शन अगर अफसीट है तो इस अफेव्विती रिलेशन को ही हम इंडिरेक्ट रिलेशन पाया जाता है और कि तो पाया जाना भी चाहिए क्योंकि आपको अगर अपना साडिस्फक्शन लेबल को सेम रखना है तो आप एक कमडेटे कांजम्शन बढ़ाएंगे तो आपको दूसरे कमडेटे कांजम्शन आपको कम करना पड़ेगा तो यहां पर आप देख रहे हैं कि अगर एक बढ़ रहा है तो दूसरा क्या हो रहा है तो दोनों में आप ड़ूसरे के आप outside direction हो रहा है तो इसलिए satisfaction लबल को सेम रखने के लिए हमैं यह करना ही पड़ेगा कि हमारे पास में ज़्यादा goods x और iy कि जब ज़्यादा beyondals हो जाएंđ तो जब ज़्यादा 곳 हो जाएंगे तो ज़्यादा kart derecho हम आप VOICE का में चाभ्त इसलिए अगर हमारे ये फिर्फाय्स कर सिंट रहेगा दोडर skill हुआ इस moment को हम opposite direction में moment कहेंगे और इसको inverse relation कहेंगे और कोई भी inverse relation वाला अगर आप दो चीजों inverse relation होता है तो उनको represent करने का जो graph बनता है हमेसा left to right downward बनता है अगर आपको यकिन नहीं तो आप demand करके nature को भी देख लो इसमें price और demand की बात होती है और यहां यहां पर भी inverse relation होता है जब price बढ़ती है तो demand कम होता है price कम होते demand बढ़ता है तो दो चीजों में inverse relation है तो demand कर भी लट्ूराइड डानवर्ड जाता है पहले एक बात आपको सुन है कि ये लग्टू डाउन वड़ तो होता है पर ये क्यूँ होता है बात-सबाथ़ाला गा है A क्यूँ इवार हम यह यहां पर अगर हम यह इनल का और यह गया Y ठेस्टब थे यह गया एक्स में वाई हमारे पास में काम हो जाएगा तो आप यहां पर इस बात को समझें कि एक में जिस टारेक्शन में चेंज आया दूसरे में उसका अपोज़िट चेंज आया तो इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं कि एक कि अपको करेंगे तो आप अपको बात करेंगे तो आपको आपको देखने को मिलेगा चलिए फिर से एकस बढ़ाते हैं क्या कुछ देखने को मिला आपको कि इस बार Y जितना पहले sacrifice किया था उससे कम अब sacrifice कर रहे हो तो हमारा जो है satisfaction level को same रखने के लिए next unit पहले से कम satisfaction level देगा हमें because of law of diminishing margin utility इसलिए हमें sacrifice भी पहले से पहले से कम करना पड़ेगा तो इस तरीके के shape में क्या होता है sacrificing rate diminishing होता है तो इसलिए इसका जो है convex to the origin भी होता है तो पहला यह क्या कह रहा है उसको देखिए कि indifference curve always slop downwards from left to right in other words indifference curve are negatively sloped left to right downwards from negative sloped कहते हैं every indifference curve is based on the assumption that the various combination of two communities give equal satisfaction to a consumer in order to remain at the same level of satisfaction the consumer will have to reduce विदे क्या है आपका modals use कर लिया we'll have to reduce मतलब उसको कम करना ही पड़ेगा दूसरे community consumption को अगर वो एक को बड़ा हाएगा तो क्यों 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 साथिस्वेक्शन लबबल सेम रखना है have to reduce the consumption of one community if if he wants to increase the consumption of another community in the example given earlier if the consumer adds the second unit of x he will have to give up some unit of y if he adds second unit of x without giving up the sum unit of y he will have more satisfaction level which is the inconsistent with the assumption of indifference curve क्या कहा रहा है अगर आपने एक का गेन कर लिया और दूसरे का आपने शेक्रिफाइज नहीं किया तो आपके पास में पहले से ज्यादा गोड़्स हो जाएंगे एक्स तो पहले ज्यादा है वाई उतना ही है मेरी बास समझे जब आप प्रोपटी लिख रहे हो तो डाग्राम भी बनाओ कि समझे क्लियर है पेपर में अगर आपके स्पेस का उपर नीचे फरक पड़ता है तो भाईया मैं आप मिल गया और इस रफ आपने यह बनाया और दूसरे पेश पर डाग्राम चला गया तो इतना वह दूड़नेंगे तरह से नहीं वह मार्क्स को दे देंगे विदाउट डाग्राम के और आगराम मिल भी गया तो इतना आलस आएक पिछे जागर के मार्क्स को चेंज करना नहीं चाहेंगे कि यह द्यानकलना कि समझें मेरे बात चुछोड़ों चीज़ों को आपको ध्यानकलना यह अगर आ जाए तो खासका सोल के अंदर अगला यह पर चेक भी नहीं करते उनको फेली देना कि यह पूरा आपको एंड तक लटका के रखते हैं को में हर बार बच्चा गया फिर बैक फिर बैक फिर बैक कुछ ऐसा ऐसा कुछ प्रोसेस रहता है इसलिए इको में गलती सी बैक नहीं चीए फिर यह बैक साब को पेचा छोड़ता ही नहीं को वाला हां जी तो अब पॉइंट नंबर टू हाइर इंडिफरेंस कर्व और प्रफेर्ट तो लोर वन मतलब कि हर कोई जो है न उचे वाले इंडिफरेंस करको प्रफेर करता है लोर के कंपेडेबली क्यों करता है जरब हो देखो समझेंगे भी या इसको भी हम आठो है मैं यहाँ पर वेक इंडिफरेंस कर बना रहा हूं जी ऑ है यह औरीजन है है मॉय एकस से ग्राफका पॉस्टीव एकस ऐकस से यहाँ बजू वहफिए रहा हूं ए वह उपर और नीचे जो में इसले रहा हूं ए कि वह गुर्स एक्स लिए रहा हूं कि चीक है जी क्लियर है तो एक क्या हो गया गुर्स वाई और एक क्या हो गया गुर्स एक्स हो गया अब अगर अब आप यहाँ पर बात करते हैं मिश्टा करें सर आप ड्रा रहे हो जी ड्राने वाली बात निया सच्चा है यह बात में तभी तो टाइम पर लेकर काना पड़ा कोट को समझे नियुक्त था जी देखेगा वाई ओ और हमारे पास में क्या है एक्स अगर हम बात करें यहां पर कि कि एए यह आईसी वन आपको पटाए कि एक इंडिफेरेंस करफ़र आप कहीं भी चले चाहूँ किसी भी पॉइंट्टबर सेम रहे आप लोगे ऐसे कैसे नीचे फिर एकस की तो ज्यादा है अगर वाई कम हो गया तो अगर उपर अगर आप जा रहे हैं तो एकस का में तो वाई ज्यादा है और जिस अकोरडिंग आप गें कर रहे हैं उसी एकोडिया पर सक्रिफाइज बोसा चला जाएगा एक इंडिफरेंस कर बना दू इससे एक हायर बना दू इंडिफरेंस कर चलिए यह मैं बना रहा हूं आपका दखना कियों बनता है कि यह अरो यह कि आपके पास में आइसी टू अब देखे आइसी वर आ। एक पल के लिए इस compared को समझे ना कि यह मैं यह नहीं और मैं यह तो मेरे पास में मैं कुछ भी नाम रख़ा रहा हूं यह पी नाम रखाँ है मैं इसका नाम में Q रख रहा हूं और मैं इस पॉइंट का नाम A रख रहा हूं तो A point पर at the point of A मैं Y community कितनी unit consumption कर रहा हूं ? OP और मैं X community कितनी unit consumption कर रहा हूं ? O Q किस पर ? A point पर छीके जी ? clear है ? आगे बढ़ते हैं अगर मैं यहां पर बात करूं इंडिफरेंस कर पर एक बी पॉइंट ले लेते हैं यहां पर कि क्या कि अजी अब बी पॉइंट पर मैं एक्स के वाई कमड्स इया कुट में कितना कर रहा है । ओ और X के तक हीनिशे कर रहा हूँ? अब बताओ क्या E point पर जो मेरे बंडल वाईका और जो B point पर मेरे पास دक्ष बंडल हसे य का वो सेमी है या फिर दिफरिट है तो ज्यादा किसके पास में है? बे के पास पर क्योंकि X-A Kmpad棋 ज़ादा है तो ज़्यादा कमडेटि कि कि हाई इंडिफरेंस कर पर आपके पास में एक्सर वाई का ज्यादा रहेगा तो अनादिवान वक्री जितना दूर हो और इजन से जितना ऊंचा हो आप कह सकते हो जितना हाइर हो वह उतना ही ज्यादा सट्ट्रेक्शन लेबल को रिपरसंट करता है तो आजा कंज्यूमर आपने सट्ट्रेक्शन लबल को मैक्सिममम तक लेगर के जाना उसका सब्सक्राइब जितना मैक्सिमम हो सकता है वो तन्य मैक्सिमम पर जाने कोशिशिश करेगा इसलिए प्रोपरडी नमर्ट टू क्या है कि कंज्यूमर जो है हाई इंडिफरेंस कर्ब को प्रफेर करता है कंपेड़ कंपेड़िवली लोवर बात समझें क्लियर है अब आपको पता लागे हाई इंडिफरेंस कर्व क्यों हाई लेवल अशर्ट परशीन लबल देता है क्यों देता है कि उसके पास अब कम्रेटी ज्यादा है प्रोक पुल जी आगे आए गाई यह आपका जॉप कोशन बूछ रहे हैं चीके जी चलिए हां जी देखिएगा यह साज में आपको आगया आगे बढ़ते हैं इंडिफरेंस कर और कॉन्वेक्स टूदा अब देखें क्या कह रहा है इंडिफरेंस कर फॉन्वेक्स टूदा ओर इस वाद तो भी समझते हैं अब आपके क्लास में समय का पता ही लगता है बड़ी जल्दी समय निकलता है कि य वाई एक्स देखें इंडिफरेंस कर यह आपके पास यह और यह आपके पास में क्या है गुट्स एक्स है ठीक है और यह आपका इंडिफरेंस करव है आई से तो यह और इजन के तरफ अकर आप देखोगे तो क्या है यह उबरा हुआ है तो इसको बोलते हैं कॉन्वेक्स टूदा ओरिजन मेरा सवाल एक कॉन्वेक्स टूदा ओरिजन क्यों होता है अगर बात तरफ यहीं तक है कि भाईया सेटिफरेक्शन लबल सेम रखना है तो एक को अगर आप गेन करोगे एक को अगर आप ग बात है नेगेटिव रिलेशन तक ही कि अगर हम एक का कंजंप्शन इंक्रीज करेंगे तो सब्सक्शन डबल को अगर हम इस पहले इतना ही रखना है तो फिर दूसरे का हम डिक्रीज कर देते हैं अगर यह सोच है आपकी तो उसके कोडिंग तो यह भी बात बन जाएगी आपक अगरा वाई इतना और एकसे तना अगर आप एक गेंडरें कर रहे हो तो दूसरा सपस्टेटिफायर जोड़ पासे कर दो दूसरा आपक्तग डेर्टेंगर आपकर सप्रॉल होड़ डेक्रेंगे की तो मेरा सवाल है कि अगर बात नेगेटिव रिलेशन की ही है तो उसको तो ये भी रिपर्जेंट कर सकता है हाँ लेकिन आप देखेंगे कि जहां पर आप देखेंगे कि जितना सक्रिफाइज हुआ अगली बार भी उतना ही हुआ अगली बार भी उतना ही हुआ अगली बार भी उतना ही हुआ तो यह कॉंस् मैं सकंहीं सक्रिफास अप योग्र बता धे मैं सा क्यों नहीं हो पाता है governance कि अगर आप एक के वड़ले में पाथ सक्रिफास कर रहेंने तो नेक्स्टबियंद आप एक केרך इस्प्रेक्ट में five sacrifice क्यों नहीं कर रहे हो, four क्यों कर रहे हो? क्योंकि law of diminishing margin utility की वज़े से, क्योंकि हमें इतना पता है satisfactionable सेम रखना है, तो जितना आया है, उतना ही जाएगा, तभी सेम रहेगा, तो अगले से satisfactionable पहले से कम आता है, law of diminishing margin utility की वज़े से, sacrifice की पहले से कम करना पड़ेगा, यह आप मानते हैं सीच को, और यहाँ पर sacrificing क्या हर बार, constant है, तो यह जो हमारे indifference करब के एक बात को तो बता रहा है कि left to right downward, पड़ें दूसरी बात को नहीं बता पा रहा है कि diminishing, sacrificing rate, इसमें ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन indifference करब ऐसा होता है, ऐसा भी होता है, अब वो लोग उसर किस case में ऐसा होता है, means constant MRS, बतलब constant sacrificing rate, किस case में ऐसा होता है, अगली कक्षा में तो वही हमारा topic रहेगा, मैं example भी लोगा, goods का नाम भी लोगा, उसका picture भी दिखाऊँगा बना करके, कि कब ऐसा होता है, कि हर अगले को पाने के लिए उतना ही सक्रिफाइस करा जितना पहले वाला सक्रिफाइस क्या था, हर अगले को पाने के लिए उतना ही सक्रिफाइस करा जितना पहले वाला करा था, अब सोच रहें यहां कहां किया लूट भी मिश्रम आजये उडियर डी आ कहां यहां यहां पर अगली क्लास का इंतजार करना पढ़ेगा सब्सक्राइब समझे निंए समझे अब क्लेए तो अभी तो फिलाल आप कॉंवेक्स सुझारी नो एक क्लीरेन तो पॉन्वेक्स टूद और इसन बिल्कुल सही कह रहे हैं तो यहां पर यह इंडिफरेंस कर फान्वेक्स टूदा ओरीजन होता है वह क्यों होता है because of diminishing MRS क्या बोलोगे because of diminishing MRS और diminishing MRS क्यों होता है because of law of diminishing margin utility तो बताएं convex क्यों होता है इंडिफरेंस कर्प्टू दा रिजन कि diminishing sacrificing rate आप sacrificing rate को आप MRS बोल सकते हो तो diminishing MRS और diminishing MRS क्यों होता है because of law of diminishing margin utility यह बताएं आए पढ़ते हैं कि भीया आपके theory में कौन सा ग्यान बाड़ा जा रहा है एक अच्छा एक्जामपल लिया है यहां पर फिर भी देखिए इंडिफरेंस कर में अगले क्लास में आपको अपने टीम से मुलाकात करवाने वाला हूँ टीम में कौन है जो आपको सपोर्ट करता है या आप भी जाना चाह रहे होंगे देखिएगा हां जी देखिएगा इंडिफरेंस कर्व आर कॉन्वेक्स चीक है इसका क्या मतलब है आपका मौस्ट केशिस इंडिफरेंस कर्व आर बाव इन वर्ट इस हैस तो डू विद दा मार्जिन रेट ऑप सब्सक्रिशन एक किस विए से कॉन्वेक्स चुदा और रिजन होता है मौस्ट के यसे विए नो दा मार्जिनल यूटिलिटी आफ कंजूमिंग अगुड डिक्रिजिंग एज इड्स सप्लाइए इंक्रिजिंग जैसे ऐसे किसी गुड्स का सप्लाइए हम बढ़ाते चले जाएंगे इसे गुड्स से का अज्यम्शन बढ़ाते चले जाएंगे उससे मिलनेवाला हमारा सदसेक्शन लेबल है हर नेक्श से मेलने वाला सदसेक्शन लेबल है जो माजिन यूटिलिटी है वो क्या है उता चले जाएगा वो दियुमंड्स आज का कोश्यद अभी ले रहा ह। यह सुपां मेप प्वोशन ठीक है किया है एनद फो है खाङ है हाई यह ना कॉन्वेक्स को है हम बोलते हैं इसको बार्ड इनवर्ड जो घुमा हुआ होता है in वर्स अंदर की तरफ घुमा हुआ है कि कन कॉन्वेक्स को अल्टरियोड वर्ड में ऐसे भी यह इसका सिनोने में है, कॉन्वेक्स का. We know that the margin utility of consuming are goods decreasing as its supply increases. Therefore, consumer are willing to give up more of this good in order to get another good of which they have little. The graph shows that if the consumer has a lot of good Y, the MRS is 3 unit of good Y per unit of good X. If he, she has more of good X, the MRS is 0.5 units of good Y per unit of good X. In other words, if he, she has a lot of good Y, they are more willing to trade some of it in order to get an additional unit of good X. Simple सी बात है, इसके आंसर में इसका और भी एक हमारे पास में अच्छा simple answer है. उसको थोड़ा सा मैं चेटने देशका आंसर लिखवा हूँगा, जिसमें कि diminishing MRS. नहीं लिखा आपने, तो महाँ पर आपके marks जाएंगे, clear है? तो इसमें थोड़ा सा एक अपडेट करेंगे इस आंसर के अंदर, और एक अच्छा सा आंसर आपके सामने में इसका रखोंगा. फिलाल आप देखिए, समझेगा थियोरी को क्या है, देखिए कैजरा, पहले क्या हो रहा है आपका, यहाँ पर, हम बात करें, तो आपके पास में ये Y है, और ये आपके पास में X और ये Y है, जैसे आप X की 10 तुने बढ़ाते हैं, तो Y आपने कितना sacrifice कर दिया? T sacrifice कर दिया, clear है, और इसी तरीके से आप आगे बढ़ा रहे हो, तो पहले जहाँ Y कितना sacrifice हो रहा है, अब Y आपका 20 sacrifice हो रहा है, यह देख रहे हो आप, clear है जो sacrifice आप कर रहे हो, समझे? तो आपका Y पहले से कम sacrifice हो रहे हो रहे हैं तो ये जो dimnishing MRS है, इसी के वहीज़ा ही क्य अगला पॉंट कर दो इंडिफरेंस कर नाट इंटरसेक्ट इच अधर चलिए इस बात को भी समझते हैं कि इसी में मैं आपको समझा देता हूं है ना जो दुआर इस पर तो मुझे लेकर आने पड़ेगा क्या कर रहा है इंडिफरेंस कर नेवर इंटरसेक्ट तो इच अधर क क्या मतलब है इश का इग विए इंडिफरेंस कर कर रेवी दूसरे कोpha इंटरसीक्ट नहीं कर सकते हैं बता सिजों के लिए नहीं होता होगा शों के नहीं होता है चलिए वो तो अगली कॉश्यना है अगली कलास ने पढ़ेंगी अभी इसको भड़े लिते प्रम कि इंडिफरेंट कर्ष कैन नॉट इंटर्साइक्ट इसका मतलब क्या है की deter Leone कि क ansch data आध कर लेगा कटने क्या यूए करके देखे लेते एंग भारा ना रहें अगरे फिर मैं इस ग्राफ पर भी आ जाओं पर समझेगा अब यह ना साथ पूरा ग्राफ एकसाब बना हुआ है तो साथ देखने में कन्फीज हो जाएंगे मैं बनाई देता हूं देखें और इसन वाई एकस गोड़ भाई गोड़ एकस ठीक है अब ध्यान देंगे क्या है ये इंडिफरेंस कर देंगे तो चलिए इंटरसेक्ट करके देख लेते हैं बजया कर देंगे तो आसा क्या हो जाएगा देखेगा तो यह आपके पास में आई सी वन है ठीक है एक दूसरा बनाते एक अलग फिलर में एक आई सी टू है मेरे बात समझे और आप इस बात को अच्छे साभी तक समझ चुके हैं कि एक इंडिफरेंस कर पर कहीं भी चले जाओ सटिफेक्शिन डबल क्या रहता है और दो अलग अलग इंडिफरेंस कर पर सटीफेक्शिन डबल क्या रहेगा अलग रहेगा हाईर पर higher रहेगा لوगर पर लोगर रहेगा यह दो बात आफ आप समझ चुके हैं तक इसलिए हम बात कर लेते हैं कुछ अग्जामपल लेते हैं मैं बात कर लिता हूं न कि आप भी क्योंबिभी सताथ है ज़िरूरी यह यह जिब फाइब रिफक्व फ्रस्टी हपने साइफ मिलेगा कि आ भर आपको पूरे आईसी बंपर वही मेंटेंड आएगा प्रहाइं जो आपको यह पर मिलेगा पूरे ic पर आंपको वह मेंतने रहेगा मैं म sustainability आपको स्टार मिल रहा है तो पूरे ic on पर स्टार को रहे हैं कि पूरे ऐसी वन पर क्या रहेगा आपको साथ रहेगा समझे कि आपका एक इंडिफरेंस करपा से रहता है अब मैं बात करता हूं यहाँ पर एक बी पॉइंट ले लेता हूं अब देखें जड़ें बी पर एक्स होता नहीं है लेकिन वाई क्या है ज्यादा है या नहीं ज्यादा है वी पॉइंट पर एक्स होता नहीं है वाई ज्यादा है तो जो बंडल से ए पर बी पर एक्वल बंडल से या बी के पास ज्यादा बंडल है तो यहां पर तो आप कह सकत कि star is greater than sorry hashtag is greater than star यह बात समझ में आई नहीं आपको clear है इस बात पो समझते हैं तो अब आप देखेगा तो पूरे के पूरे आपके पास में पिंक वाला अब पूरे के पूरे आपके पास में क्या रहने वाला है न ठीक हे एविए क्या रहेगा थे स्टेक इस प्ट का नाम मैं देता हूंग इस पाइंट का नाम और घ्रब मैं वाग कई तो अब हम इन डिफ्रेंस कर पे कोशे नमबर ठीप आच चुके हैं और कोशे नमबर त्रीआप अपने स्क्रीन पर देख रहे do you understand by marginal rate of substitution of a community x for community y draw an indifference curve in each of the following cases marginal rate of substitution is zero marginal rate of substitution is increasing so सवाल क्या है कि MRS marginal rate of substitution से आप क्या समझते हैं और जब MRS zero होगा तब indifference curve किस तरीके का बनेगा और दूसरा यह आपसे कह रहा है कि जब आपका MRS increasing होगा तब आपका इंडिफरेंस कर्व किस तरीके से बनेगा कि अगर कि चैट में कोई शो नहीं हो रहे हैं भी कि चलिए कि हां जी तो सबसे पहले समझते हम कि कि MRS क्या होता है किसे कहते हैं इंडिफरेंस करके और प्रोपर्टी में भी हमने MRS पर बहुत डिसकर्शन भी किया है यह फिर से एक बाद समझते कि MRS क्या होता है डियागराम की है देखिए सबसे पहले मैं बात करता हूँ मैं कॉंबिनेशन की आप कोई भी एक टेबल अपने माइंड में आप सेट कर लें सारे काम उससे हो जाएंगे सारे कुशन का अंसर मिल जाएगा चलिए कॉंबिनेशन की बात करते हैं और यहां पर कॉमोडिटी एक्स की बात करते हैं कॉमोडिटी एक्स और एक हम बात करते हैं कॉमोडिटी वाई की कि कॉमोडिटी वाई तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कॉम्बिनेशन एक की एक कॉम्बिनेशन पे मान लिजे मेरे पास में कॉम्डिटी एक्स की टैन यूनिट है और कॉम्डिटी वाई की पच्चीस यूनिट है आव आपको पता है कि हमें इंडिफरेंस कर में क्या करना है अपने सटिस्क्षिवन लेबल को सेम रखना है हमारा मोटी यह है और अपने कॉम्बिनेशन हमें चेंजिस करने हैं तो जाहिर सी बात है एक का का मचिंशन बढ़ाएंगे से अपने 2017 कॉ क्या करना पड़ेगा कम करना पड़ेगा जैसा आप देख की पा रहें इस पर बहुत इटेल में डिसकुर्शन हो चुका है तो हम सरफ बात अभी MRS की ही करेंगे combination B अगर आप committee X को gain करते हो तो total satisfaction अब तो आपका बढ़ जाएगा जबकि हमें क्या करना है को सेम रखना है तो उसको कम करना पड़ेगा तो यहां पर आप यह मत सोचिए कि एक हमने गेन करा तो एक ही sacrifice होगा sacrifice एक से ज्यादा होगा तो मालेग यह 5 sacrifice होगा तो अब आपके पास में 20 रह जाएगा इस सवाल का क्या करना पड़ेगा दूसरी युड़ा कंजम्शन हमें यहां पर करना पड़ेगा और यहां पर दूसरी बात यह भी है वह सेम रखना है लेकिन कई बार माइंड में सवाल बच्चों के आही जाता है कि अगर हम एक यूनिट एक का गेन कर रहे हैं तो य का भी एक यूटिलिटी ज्यादा होती है और जो चीज ज्यादा होती है उसकी मार्जिन यूटिलिटी कम होती है तो यहां पर एक्स की मार्जिन यूटिलिटी मला एक से मिलने वाद सर्डिस्फेक्शन लबल ज्यादा है कब डेबली वाई से इसलिए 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 आपको सर्डि मिलता है competitively x इसी तरीके से combination में c क्यों पर आता हूं तो combination c पर आप देखते हैं कि फिर से आप एक gain करेंगे तो इस बार फिर sacrifice करेंगे तो आप पांच नहीं sacrifice करेंगे पहले से कम करेंगे चार करेंगे तो आपका सोला हो जाएगा क्यों भाई पहले एक के लिए पांच sacrifice करेंगे अब आप एक के लिए चार क्यों कर रहे हैं sacrifice क्योंकि आपको जो है आप next किसी भी commodity का continuously अगर आप consumption करते हैं तो next unit से मिलने वाला जो satisfaction है वह आपका compatibility last unit के comparatively कम हो जाता है because of law of diminishing margin utility तो यहां पर आपके पास में next से कम मिलेगा न तो आपको satisfaction level को सेम रखने के लिए जितना आया है उतना ही sacrifice करना पड़ेगा तो पहले से कम satisfied हो रहे हैं तो पहले जितना आप सब्सक्राइब करेंगे पहले से कम करेंगे इसलिए पांच नहीं करते हैं अब बात करते combination D की तो combination D में फिर से आप एक गेन करते हैं तो because of law of diminishing margin utility आपको तो next unit से जो है अभी आपने गेन करा उससे उतना satisfied नहीं मिलेगा जिए जितना पहले हुए है तो पहले से कम तो आप चार तो हम यहां पर तीन और इसी तरीके से आप बात कर लेते हैं एक combination की तो एक combination पर आपने एक और गेन करा और यहां पर आपके पास में तीन सक्रिफाइस करा तब दो सक्रिफाइस करेंगे तो आपके पास में क्या एगा 11 और अगर मैं बात करूं यहां पर F combination की तो F combination में अगर आपने एक और गेन करा तो अब आप सक्रिफाइस कितना करेंगे एक करेंगे तो यह मतलब की क्या हो आपका 10 तो यह आप इस बात को तो हम अलड़ी पिछली क्लासिस में समझ चुके हैं बार-बार इस चीच में फोकस कर भी चुका हूँ ठीक है जी अब बात करते हैं यहां पर किसी चीच की अब हम यहां पर बात करते हैं MRS क्योंकि मेरा कोशिन क्या है कि MRS किसे कहते हैं कोशिन क्या हमारा MRS किसे कहते हैं Marginal Rate of Substitution तो आप यह के लिए Y की कितने unit आप sacrifice करेंगे तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि X का आप कितना gain कर रहे हैं एक और Y कितना sacrifice कर रहे हैं पांच तो इसको gain करने के लिए Y को कितना sacrifice करेंगे एक्स को gain करने के लिए Y कितना sacrifice करेंगे इसे हम क्या बोलते हैं इसे हम MRS X Y कितरह लिखते हैं MRS और X Y ठीक है जी तो सबसे पहले तो यह कैसे इसका formula क्या बनेगा कि change in Y Y में कितना change आया बिस रिस्पेक्ट टो change in X में change करने के रिस्पेक्ट में ठीक है चेंज को डेल्टा बोलते हैं तो आप यहां तो change इनिशली तो आप change को अब्जर्ब में करोगे next step से ही आप changes को अब्जर्ब कर सकते हैं तो यहां पर आप देखेंगे change कितना है Y में 5 आया और divided by change X में कितन चार और refers to यहां पर 3 और EX में और यहा पर दो और इसमें एक और यहा पर एक और यहा और इसमें एक तो आप यह देख रहें जो आlan Reference आप जो देख पा रहे हैं और जिस रेट से उसको कम करते हो या फिर जितने भी आमाउंट आप सक्रिफाइस करते हैं जो भी आप कम करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं MRS बोलते हैं Marginal Rate of Substitution बोलते हैं यह समझ में आपको आया सबसे पहले कि MRS किसे कहते हैं अब कहेंगे सर MRS को दाइग्राम के चुरू बताएए कि कैसा दिखता है डाइग्राम में तो चलिए डाइग्राम समझने की कोशिश करते हैं कि MRS कैसा होगा कि सबसे पहले डाइग्राम में हम दो एक्सिस लेंगे कि एक वाई एक्सिस कि एक वाई एक्सिस है और जुक्य हमारा हूं और यह ओरीजन हो गया वाई एक्सिस एक्स एक्सिस और दो कमडिटी है तो इसको में एक को कहता हूं कमडिटी कमडिटी वाई और एक हमारा हो गया commodity X दो commodity है हमारी ठीक है अब बात करते हैं यहां पर हम आपके पास में MRS किसी करते हैं जनरली पहले indifference कर आप ड्रो करेंगे तो कैसे ड्रो करेंगे इंडिफरेंस कर तो आप कुछ इस तरीके से ड्रो कर देंगे इसको हम आइसी वो लेंगे ठीक है जिए इंडिफरेंस कर वो गया अब यहां पर अगर आप मैं अगर बात करें हम कि सबसे पहले X community की एक unit कि और वाई हमारे पास में यह है मैं एक्स और गेन कर रहा हूं एक यूनिट कि मैं एक्स को और गेन कर रहा हूं कि तो देख रहे हैं आप मैंने एक्स को गेन कर रहा तो वाई क्या हूँआ था सक्रिफाइज हुआ है जिस समझे एक्स गेन कर रहा तो वाई क्या हूँआ सक्रिफाइज हुआ कितना सक्रिफाइज हुआ यह आप देख पा रहे हैं यह इतना सक्रिफाइज होगे आपका यह जो सक्रिफाइज हुआ इसी को हम क्या बोलते हैं जो सक्रिफाइज होता है उसी को हम मर्स बोलते हैं समझे आप तो डाइगराम में अगर आपको मर्स दि यह हमारे पास में X की एक और यूनित है तो फिर से आपने क्या करा एक और गेन करा तो फिर आपने क्या क्रा सक्रिफाइस करा इसको हम क्या बोलेंगे balancing को इसको हम बोलेंगे MRS मेरी बात समझें तो आप इंडीफरेंस करबो सकते हैं बिंतली मर्स क्या हौता है जो आप सकरीफाइस करते हैं एक को गेन करने के लिए उसी बिंतली का तो कि था तो यहां पर आपको समझे आगेए ऐंडीफरेंस कषब के बारे में और मर इस gedlusa का इसा होता है ये जर्नल केस में उसका diminished nature होता है बर कुछ specific case होता है जिसमें जरूरी नहीं क्या हमेशा MRS diminishing हो ऐसा जरूरी भी नहीं है एक example के लिए थे कि low of demand तो आप लोगों का पढ़ा है मैं नहीं पढ़ा तो मैं पढ़ाऊंगा basically low of demand क्या कहता है क्यामड़िटी की प्राइज इंक्रीज होगी तो डिमांड डिकरीज और प्राइस डिकरी दोग दिमांड इंक्रीज इसा है बर कुछ सीचुवेशन में यह भी अप्लाइज नहीं होता है कुछ स्पेसिफिक केस में एक्जामपल के कुछ एसके सिंबॉ 뉴스 जो जिसे स्टेटिस केस ऐसे आजाते हैं जहां पर MRS का हो ज़रूरी नहीं है वो क्या स्प्रिसिफिक केस आपके दिवाब में चल रहा है लास्ट क्लास से उसको मैं आचर्चा करूंगा यह समझ मैं आपको जो जो है जो है कह चुका है आपके सवाल में कि MRS के बारे में ही मैं इसी एक ही पेज़ कि सबको समझाना चाहूँँगा तक आप कंपैर करता हो चीजों के बीच में है कि अज़ित तो जी रहाइस का डागरम आपके सामें रखता हूँ पर दिख पाएगा आपको यह दो अट एक है ज़िए गराम हो गया अब क्या कह रहे है कि जब MRS क्या हो एक कमड़िटीगा जीरो हो कुशन देखिए आप अपना है Marginal rate of substitution is 0 इसका क्या मतलब है कोई बच्छी बताईगा Marginal rate of substitution is zero इसका मतलब यह है कि एक को पा रहा है तो अगले को कुछ सक्रिफाइब कर ही नहीं रहा है मार्जनल रेट आफ सब्सिटुशन की वैलू दिये हुई जीरो और MRS होता क्या है कितना सक्रिफाइज कर रहे हैं उस अमाउंट को हम MRS बोलते हैं और जब MRS जीरो हो जाए तो मतलब कुछ सक्रिफाइज कर ही नहीं रहे हैं यह तो मतलब हुआ मैं समझाना चाहूँगा आपको चलिए MRS इस जीरो का क्या मतलब है जब देखिए आप MRS इक्वल सु जीरो मतलब सक्रिफाइज रेट क्या है जीरो आईए मैं समझाता हूँ दो गुर्स लेते हैं एक X और एक Y ठीक है जीर यह एक है और Y जो है मान लेते हैं मेरे पास में एक है या कुछ भी मान ली छेलिए एक है मान लेते है इसको बढ़ाया मैंने इसको मैंने कुछ भी सक्रिफाइज नहीं करा Y मेरे पास में अभी भी क्या है एक है समझे मैंने एक और गेन करा तो Y को सक्रिफाइज नहीं करा, मैंने, ये मेरे पास में क्या है, ये भी मेरे पास में एक ही है, तो बताईए सक्रिफाइज क्या कर रहा हूँ, बताओ जरा, यहां क्या सक्रिफाइज कर रहा हूँ, जीरो, यह बास मैं आपको आई या नहीं, तो सक्रिफाइज क्या कर रहा ह ही नहीं से किरिफाइजिंग रेट जीरो पड़ आपके मन में एक सवाल होगा सर आप भूल गए अपने गेम को आपने का एक कंडिशन पहले दिन ही हमारे सामने कंडिशन रख दी थी कि सवाल है या ना लेकिन यहां तो आप एक को तो बढ़ा रहे हो और दूसरा आप कि बात को जानना कि बताइए यह सवाल था या नहीं था आपका क्यों सब्सक्राइब करेगा एक गेन करने के बदले में लेकिन सब्सक्राइबल भी तो बढ़ जाएगा और आप पढ़ा रहे हो हमें इंडिफरेंस कर उसमें सब्सक्राइबल तो सेम रहना चाहिए पुलजीत ने तो बहिए आपने खुलजीत कल सब्सक्राइब बढ़ करके आए हैं तो यह बात सुन्झ में आपको आई यह नहीं बताई जारा अब आप कहरें गों सर यह से कैसे पोसिपल मैं कहा रहा हूं बहुत आप सो कह रहा हूं तो पेम लेवल है सब्सक्राइब का च टीके बिलकुल सेम ही है सर कौन कहा रहा है बढ़ गया आपका भर्र में बढ़ गया क्योंकि मैं boug Certific की बात कर रहा हूं कि सुच्विशन की परफेक्ट कांप्लीमेंटरी गुड़ परफेक्ट कॉम्प्लिमेंटरी गुड्स क्या होता है वो दो गुड्स होते हैं अगर उसमें से एक नहीं है तो दूसरा का कोई यूज ही नहीं है दूसरा यूज लेस हो जाता है उसे क्या बोलते हैं परफेक्ट कॉम्प्लिमेंटरी गुड्स कि वेवविब एक मिट फोट अता है एक तो पहर मीं सका यूज involveda साथ मिं उस accumulative इसमेंगें कलियरे तो यहां पर आपके मतल्य ओताएं तो आएगर ने तो दूसरे निया यह पोछेगा भी ने । एक्जामपल के लिए जा समझेंगा किसे परफट कॉम्पिलमेंटरी कहते हैं कि देखिये जी में राइट तॉो आप्ट बता या पर्फट कॉम्पिलमेंटरी में लेफ्ट बढ़ा राइट सू täll ऐरा एक राइट दू है। कुछ स्तिफ़ेक्षिण मिल रहा है बताओ जरह इस से किसिफ़ेख स्कोन मिल रहा है अब मैं क्या घरा हूँ को बढ़ा रहा हूं राइट कि दर्लाए औतना ही रख रहा हूं कोई चेंज आएगा एक ही पेर आप यूज कर सकते हैं और यह बाकि दो जो आप लेकर किया है और अग्ष्रा उसका तो कोई भी यूज नहीं है है मेरी बात समझे या नहीं समझे तो क्या आपके सेड़िट वक्षिन अबल में चेंज आएगा बताओ आएगा चेंज नहीं आएगा तो यहां पर आपका MRS क्या है भाईया सेक्रिफाइस क्या कर रहे हो आप जीरो तो पता लगा कि MRS किस केस में होता है यह पता लगा है नगा बताइए जाए थरा किस केस में 65 होता आपका कि कहां पर है masa से رवकिस्ट केस्ट में होता है जब हम परבק कॉंपलिमेंटनी मिमंट्री गूंपर काम कर रहे हैं जब दोनों goods क्या हो बहुत goods are perfect complimentary goods उस cases में आगर आप एक को gain कर रहे हैं और दुसरा sacrifice नहीं भी करेंगे तब भी satisfaction level में change नहीं होगा और आपका MRS को situation में क्या होगा आपका zero होगा मेरी बात समझे या नहीं समझे बताइए जरा ठीक है अगर मैं चलिए यह बात सुझ में आपको आई या नहीं क्लेर है तो यहां पर इसको हम कहते हैं MRS का zero होना डाइग्राम कैसे बनेगा सवाल आप आपका यह है कि एक बच्चे कह रहे हैं किडिणी किड़नी में देखियेगा एक किडनी अगर खराब हो जाती है तो लोग दूसर्णा ऐसले यहमामिक्क डिएगाता में और गॉस्री हो पर छोट्वाद दूसरी को ही निकाल के प्षेक़ आपकी ख्राब होगा अभाग हो जाते हैं बाहर कहीं जा रहे हैं आप गुमने फिर ने दूसरा जूता आप लेकर घर आओगे उसको आप फिक दोगे कोई उसका यूज है नहीं इसको बोलते है परफेट कंप्लिमेंटरी सब्सक्राइब क्लियर है कि समझें हाँ जी डाइग्राम कैसा बनेगा परफेट कंप्लिमेंटरी का अब यह है रोमांच भरा सवाल है नहीं एक्जामपल ले लेकर समझेंगे एक्जामपल ले लेकर पढ़ेंगे तो क्यों नहीं सौंझ में आएगा आपको यह बताओ मुझे लेकिन पता है क्या आपना याद कर सरद्क्र फोरत ने के चर्कतर मत रहीएगा कि याद कर्क्र याद कर बहुत के मुझे और नहीं कि याद कर रहे गा क्या इसका है कि आप रीडिंग करें के रीड़िंग करना होता है जैसे क्य süट्य आप मैगजिररें करतेया तो इतना होता है कि आप कोई कहानी पढ़ते हैं नोबल्स पढ़ते हैं सब तो करते ही है ना कोई स्टोरी तो रीड करते ही है ना तो इतना होता है रीड करने के बाद मैं यह नहीं क्या सकता कि आप बिल्कुस सीक्वेंस में आप उसी ओर्डर में डायलोग वाजी करते हुए किसी को बता सकते नहीं लेकिन आप उसके कहानी उसका कंकुलूजन उसका स्टार्टिंग बीच का सीन बड़े रोमांच बाले सीन आपने दोस्तों को साथ शेर कर सकते हो इस सिचेशन में पहुंच जाते हो तो जब आपने कोई नॉलेज लिए न तो इसको रीडिंग करो रीडिंग के बाद आप खुद लिख करके देखो आप अपने नोट बुक को अपना दोस्त समझो उसको बताओ कि आपने इससे क्या-क्या सीखा उसको लिखो अगर आपने लिख दिया पेज आपके भर कर तो भ बताओ कि भया आपने क्या-क्या इस कहानी में पड़ा है समझे चलिए तो एमर इसकी लिखे एक पार रीडिंग कर रहा है एक दो बदो वाद तीमा रीडिंग कर लो आप समझ मा जाएगा तो यहां पर हम बात करते हैं क्लियर जी तो यह आपके पास वाई है आपके पास वह है और आपके पास में क्या यह एक्स है बात करते हैं यहां पर हम इसके डाइगराम की तो डियर इसका जो डाइगराम बनेगा ना वो बिल्कुल नहीं इसका डाइगराम मनेगा इसका डाइगराम मनेगा एलशेप का इंडिफरेंस कर अब एलशेप का क्यूं बनेगा वह भी समझ लेजिए भाया सारी कहानी बताए जाएगी आपको अब घबरा क्यूं रहे हो सब को बताएंगे आपको आईसी इंडिफरेंस कर बन एलशेप का क्यूं बनेगा बात इसकी करते हम देखेगा पहले मैं इस जो वर्टिकल लाइन मैं इसकी बात कर लेता हूं यह X कोमिडिटी है यह Y है ठीक है कंज़ा है और एक्स यह है आपके पास में पास क्लिर है कंबिनेशन अगर मैं Y बढ़ादा गूं और एक्स उतना ही तो क्या मेरा सेड़िफरिक्षिंगन बनल में कोई चेंज आएगा दो मेंसे एक बढाता है दूसरा तरह औहीं रखता हूं, नहीं आएगा, तो चलिए, ये मेरे B Poynt हो गया, तो A और B से Certificationable क्या मिल रहा है, से मिल रहा है, से मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, समझे, चलिए, अगर मैं बात करता हूं, X बढाता उं, देखेगा, X बढाव ये मै इस पॉइंट पर हो में पी पॉइंट पर ठीक है वाइतना है अगर मैं एक्स और बढ़ा दूँ इसको पॉइंट करोगे तो क्या बना आपका L-shape का बना आपका मेरी बास समझें अगर आप X को बढ़ा भी रहे हो और एक community में जीरो MRS का मत्ता होगा है दूसरे को आप sacrifice करी नहीं रहे हो एक को बढ़ा रहे हो दूसरे आप sacrifice करी नहीं रहे हो तो वाई तो उतना ही रहेगा वो कम जादा क्यों होगा तो इसलिए आपके पास पीवी और क्यू में सेम सेटिफेशनेबल मिलेगा क्योंकि अगर आप दो पेर में सेगर आप एक पेर का सूज अगर आप बढ़ा रहे हो राइट सूज बढ़ा दिया आपने नंबर उसके और लेट को तने रखा तो आपको इससे कोई सेटिफेशनेबल में जाफा नहीं होगा इसलिए कैसा बनता है अपका यह आपका ऐल शेफ का बनता है मेरे बाद समझे या नहीं समझे क्लियर है मैं फिर सम्धाना चाहूंगा भाईया बेरी आत्मा को संतुष्य नहीं मिलते जब तक आप खुश नहीं होंगे यह जानक ना देखिएगा वाई और एक्स क्लियर है अब आप यहां पर इस चीश को जड़ा समझेगा देखिएगा तो यह मेरे पास पर क्या है वाई है और रिजन है एक्स है इसको भी हटाई देते हैं फिर हम लिजे आप देखिए जी मैं बात करता हूं पहले एक और एक की तो एक और एक पे मान लिजे वन तू वन तू त्री त्री फोर फोर वन और वन दिस वन पॉन और वन ठीक है जी आप मैं क्या कर रहा हूं आगे टू और वन तो टू एंड वन यह रहा है समझे समझे क्लियर रहे जी कॉम्बिनेशन भी सेट्रेश्टिय लबल में चेंज आएगा यह नहीं आएगा नहीं आएगा क्यों क्यों क्योंकि आपके पास में दोनों यहीं तो बोल सकते हैं कि इसलमें आगे आपको और आप एक यह बात भी आप यहां पर कर सकते हैं कि यहीं एक रखते हैं और वाई ही तीन कर देते हैं यह एक और वाई तो पर जो भी बताया है उसे समझ लो आप जिससे पहले समझायता हूं वो बहतर है आपके लिए कि सिंपले आप इसका इंडिफरेंस कर आपका L शेप का होगा यह आपका i.c. 1 है चुकि अगर आपका यहां पर यहां पर कह रहे हैं यह आपके पास में क्या है x है अगर आपने y गेन करा तो आपने x में कोई चेंज नहीं करा मतलब माजने रेट अब सब्सक्राइशन क्या है आपका 0 है और आपको जो सटिस्फेक्शन लेबल मिल रहा है वो आपको सेम मिल रहा है अगर यहां पर आपका और य यहां रहा फिर आप0 पास में 0 रहे गा कुछ सेक्रिफाइज आप नहीं रहे हो तो यह किस हैनल आपका झाल शेप और एक सवाल और आपसे पूछ पूछ चुका है क्या माजन रेट आप सब्सक्राइब हमने कर लिया है कि इंक्रीजिंग का केस क्या होता है कि और रिजन चलिए इंक्रीजिंग वाला भी डिटेल में प्याद से समझेंगे न उसको भी यह समझ में आपको आया पहले बताईएजी आगर अगर अब नेक्स्क पॉइंट पर चलते हैं कि MRS इंक्रीजिंग जब हो तो क्या होगा आधा जी जब आपका MRS इंक्रीजिंग के केस में इंडिफरेंस कर पका कैसा बनेगा यह आप से पूछ रहा है और इसने वाई है और एक आपका यह आपका एक्सक्सिस ए बढ़े जल्दी समय निकलता आपकी क्लास को देखेगा बात करते हैं यहां पर हम इंडिफरेंस करके तो जब आपका MRS आपका इंक्रीजिंग हो MRS इंक्रीजिंग का क्या मसलब होता है मैं पहले आपको समझाता हूं कि एक X कोमडिटी है नहां समझते हैं एक X community एक Y community एक combination A है ठीक है यह आपके पास में एक है और यह आपके पास में पच्चीस है चलिए दस ही ले लेते हैं वही एक ग्जमपल भी यह एक बढ़ाया आपने और sacrifice आपने क्या करा आपने मली दो किया तो अब आप 4 sacrifice कर रहे हो तो आप कितना हो गया आपका 22 हो गया तो जो आप देख रहे हैं MRS जो sacrificing rate है वो आपका 1 के लिए कितना sacrifice करा आपने दो और 1 के लिए कितना करा तीन और 1 के लिए कितना करा चार एक बात बताओ मुझे इस case में कि यहां पर क्या कभी ऐसा हो सकता है कि satisfaction level को आपको स्थीम रखना है और आप एक को गेंच तो दूसरे आपको से करना होता है और यह कर भी रही इसमें तो कोई गलती नहीं है अगर एंक कर रहा है इसकłe यथा कर रहा है लेकिन दूस्रा sacrificing increasing rates कर रहा है मतलब कि पहले से जादा sacrifice कर रहा है कि अब मुझे एक बार बताओ कि सबसे पहले को बताइए कि सबसे पहले को सेम रखने के लिए कि यहां पर हुआ है उसमें तो कोई गलती नहीं है लेकिन क्या का को सेम णाइं तो एक को गीड करने से जितना हमें सबसे मिल सकता है अक्से सेंडे नाएं है यहां पर अगर मैंने एक का कंजूप्शिय्प्शन कर दिया है सब्सक्सिम ने पर शार्जिक दो ने da कि और कजंपिशन कर रहा तो क्या मुझे उतना ही सब्सक्राइब मिलेगा यह उससे ज्यादा यह मिला तो पहले से कम कर दिया पहले से जादा तो कहने का मत्तला नुफसान होगा यह नहीं होगा आया पांच उपट और शूट देए तो भैज़ा बैद तो पहले से चेंज बनाना भी डियाग्राम है तो आप इस तरह की डियाग्राम आप बना सकते हो कॉनकेव टू और इजन क्यों क्यों कि शेप पूछ लेगा तो शेप बनाना पड़ेगा बड़ पॉसिबल नहीं है कि देखिए एक एक्स गेन कर रहा हूं वाई देखो सक्रिफाइज कि इतना हुआ एक और एक्स गेन कर रहा हूं अब देखिए सक्रिफाइजिंग रिट क्या है पहले इतना था फिर इतना हुआ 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 फिर इतना में आपको convex sorry concave to the origin मनता है यह बास्पर में आपको आए नहीं है बताएए ख्लियर है तो अब यह जो चीज है जो मैंने आपको समझा दिया already यह discussion का part है जिसको आप अपने आराम से पढ़िएगा समझेगा कि the measurement of mrs x y is illustrated in above table where a b c d and a represent different combination of community x and y इस सब चीजे पढ़के तो आप खुद भी लिख सकते हैं on the same indifference curve as can be seen when the consumer moves from combination a to b on the same indifference curve he prepared for five minutes of y forgive कितना चोड़ रहा है इसको पांच वाई का चोड़ रहा है for an addition unit of x similarly when he moves from combination b to c he substitute for unit of y पर पांच सक्रिफाइस कर रहा फिर चार फिर तीन फिर दो यह सक्रिफाइस कर रहा है इसी को था MRS बोलते हैं चीक है कि माज़े रीट आप सब्सक्राइब जीरो मतलब एक के आए एक आया दूसरा हमने सक्रिफाइस कर रहा ही नहीं फिर पर इसमें की आयल शेप का होता है अगर एक इंडिफरेंस कर पर सेम रहता है बट डिफरेंट डिफरेंट इंडिफरेंस कर पर सब्सक्राइब अब तो देखिएगा यह हमारे पास में है यह बास में आपको आया नहीं है तो यह हमारे पास में क्या है कि यह एक इंडिफरेंस कर पर कहीं भी चल जाए यह सेम रहेगा लेकिन दो डिफरेंट इंडिफरेंस कर पर सब्सक्राइब क्या रहेगा हमारे पास में डिफरेंट रहे तो यह पहले 1-1 के कंपेड़ी तो ज्यादा सटिफेक्शन मिलेगा ना तो फाइर इंडिफरेंस कर शो हाई लेवल ऑफ सटिफेक्शन लेवल ठीक है जी यह आपके पास पर हो गया है ठीक है अब अगला कोस्चिन यहां पर है आपके सामने ड्रो दा इंडिफरेंस कर वेंट तो इसको हम पढ़ेंगे अगली कक्षा में ठीक है जी कोई डाउट है तो फिलाल अभी आप पूछ लीजिए कोई डाउट जी जल्दी से पूछ लीजिए किसका इसका MRS 1 आएगा देखते हैं अगली कक्षा में पता लगीगा आपको अगल को अगल को चीक है फिर मिलते ने सक्वार्प थैंक यू बच्छो थैंक यू सो मच हाँ यहां जी वैरे वैरे गुडिवनिंग तो हम इंडीफरेंस कर्व पे आज की जो टॉपिक है यहमारा आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है कि आपको यहां पर डो दा इंडिफ्रेंस कर यहां पर आपको इंडिफ्रेंस कर दो करने के कहेगा और स्विचूशन आपके सामने अलगलग रखे जाएंगे तो हर स्विच्विशिण में सिर्फ तरीक सर सबसिटूट का मतलब तो हमें मालूम है क्या होता है सबसिटूट का मतलब होता है जब आप एक गुड्स को आप यूज करते हैं एक गुड्स का आप कंजम्शन करते हैं जब वो एबिलेबल नहीं है तो उसके प्लेस पर आप दूसरे गुड्स को जब अपने यूज में ल तो आप इस ball pen की जिगह पर gel pen लाकर के उसे आप अपने विपर लिखने लग जाएंगे, तो यहां पर gel pen substitute हो गया आपके ball pen का, आपने ball pen का substitute इसको तो हम substitute कहते हैं एक बहुत पराणा एक्जामपल जो चलता आ रहा है जो आप सुनते आ रहे हैं टी एंड कॉफी तो टी एंड कॉफी में भी जैसे कि आप टी के कंज्यूमर है तो जनरली कहीं पर आपको टी नहीं मिला तो वहां पर आप क्या कर रहे हैं कॉफी से ही कि क्लियर जी कोई डाउट तो यहां पर आप देखें कि इस तरीके से आपके सामने substitute goods क्या होता है यह तो आपको पता चली गया है लेकिन perfect substitute goods किसे कहते हैं देखिए substitute goods में अभी तक तो यह था कि आप अगर ball pen लिखने के habitual है और जब आप gel pen से लिखेंगे तो आपका काम तो चल जाएगा लेकिन कहीं ने कहीं आपको कुछ ने कुछ sacrifice करना पड़ रहा है अपना satisfaction level वह exact आपको utility नहीं मिल रही है exactly satisfaction आपको gel pen से नहीं मिलेगे अगर आप ball pen के consumer है तो अगर आप ball pen के user है तो इसी तरीके से अगर आप tea के consumer है तो चल यह tea नहीं है तो आपने coffee से काम चला लिया लेकिन coffee आपको exactly same satisfaction level नहीं देगा जो कि आपको tea से मिलता था तो जब हम एक goods की जगह पर दूसरे goods को substitute कर लेते हैं बट कहीं न कहीं अपने utility को अपने satisfaction level को sacrifice करना पड़ता है तो वो तो आपका substitute हो गया लेकिन कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि आपने एक goods की जगह पर दूसरे goods को substitute कर लिया और आपको कोई फर्क बिल्कुल भी नही प्रेक्ट नहीं पड़ा आप जैसे जितना पहले satisfied हो रहे थे अब भी आप उतना ही satisfied हो रहे हैं आपका कुछ भी आपको sacrifice करने की आपको need नहीं पड़ी कैसे for example देखेगा आप आपने सामने यहां पर आपके पास में दो पानी की bottle है एक बिसलरी है ठीक है और यहां पर और पानी की bottle है तो water bottle दो है तो यहां पर अगर आप एक को अगर आप drink करते हैं अगर आप यह available नहीं है तो अगर आप इसको आप drink करेंगे तो आपके satisfaction level पर कोई खास changes देखने को नहीं मिलेगा आपको यहां पर कोई compromise करने को नहीं मिलेगा आपको पहले जितना ही लबह लबक satisfaction level मिलेगा तो इस तरीके की goods को हम क्या बोलते हैं इस तरीके की goods को हम बोलते हैं perfect substitute goods बोलते हैं तो इसी को हम बोलेंगे perfect substitute goods मेरी बात समझें कि perfect substitute goods किसे कहते हैं clear है clear है जी कोई doubt अब आप यहां देखेंगे यह तो आपको clear है अब यहां पर इसका डाइग्राम कैसे बनेगा क्योंकि हमारा question क्या है question तो यह energy किसका shape कैसे बनेगा कि कुश्चन तो यह कि इसका shape कैसा बनेगा इंडिफरेंस कर पता है तो चलिए यहां पर मैं एक पहले टेबल से समझा देता हूं आपको फिर आप डाइग्राम को भी अच्छे समझ पाएंगे combination है combination ए और यहां पर दो पानी की बोटल है एक बिसलरी है और एक प्योर की पानी की बोटल है ठीक है जी clear है और दो कमटे कंजम्शन कर रहे हो तो यह अगर आप एक कर रहे हो तो मान लीजिए यहां पर आपके पास में यह 15 है next कर रहे हो आप तो आपने यहां पर एक gain करा बिसलरी और यहां पर आपने sacrifice करा छीक हे जी यहां पर आपने sacrifice कर रहा अब सवाल ये है कि sister एक gain हो रहा है अगर one plus हो रहा है तो यहां one ही क्यो sacrifice हो रहा है इससे पहले in difference car में आपने पढ़ाया था कि एक को गेन करने के लिए हमें दूसरी commodity की ज़्यादा unit को sacrifice करना पड़ता है क्योंकि जो हमारे पास में कम available है उस से हमें ज़्यादा satisfaction level मिलता है जो ज़्यादा available है उसके एक unit से कम satisfaction level मिलता है तो कम वाला अगर हम gain कर रहे हैं तो हमें ज़्यादा satisfaction या इताराisstां प्रणके कारियों सेमें ये या तक हमने यहां पुर Hai कि यहां पर तो आपको यहाँ पर 13 कि ही वोई इट ब्रेक हो रही है श्रेश मिश्रा भी कह रहे हैं ये बात और का तिक स्रिवास्तप भी कह रहे हैं और कितने बच्चों के साथ में वोई का सब्सकूर समझें का वह समझाने का भी चेक जी चलिये आगे बढ़ते हैं तो यहां पर आप मुझे एक बाप बताएं कि यहां पर मैंने एक गेन करा तो फिर मुझे एक ही सक्रिफाइस करा मैंने यहां पर क्यों कि दोनों के-दोनों क्या है परफेक्ट substitute है, बिलकुल एक जैसे ही चीज लग बलब बलब बिलकुल exactly same चीज है, तो इस से जितना मुझे मिलेगा एक unit से, उसके एक unit से भी मेरे को उतना ही मिलेगा तो यहाँ पर एक case से जितना मिल रहा है वहाँ पर भी मुझे एक से उतना ही मिल रहा था तो मिझे ठीक उतने ही unit का sacrifice करना पड़ेगा यह दोनों community क्या exactly same ही तो है मेरे पास में क्योंकि मैं बात यहां पर perfect substitute goods की बात कर रहा हूँ तो इसी तरीके से सी में अगर मैंने एक gain करा तो मैं एक ही sacrifice करूँगा डी में मैंने एक gain करा तो मैं एक ही sacrifice करूँगा और यहां पर हर बार जो आप देख रहे हैं sacrifice rate पहले कितना sacrifice करना पड़ा आपको पहले एक अब भी वी एक और अभी भी एक तो आप देख रहे है sacrifice rate क्या है आपका sacrifice rate आपका constant है या नहीं है बताइए जराद sacrifice rate constant है या नहीं है तेरी बात समझें तो हमेशे धान एक जब भी कभी आपका sacrifice परफेक सब्सिटूट गुड्स की बात हो जाए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जो sacrificing rate है वो क्या मिलेगा आपको आपको constant देखने को मिलेगा क्यों क्यों क्यूंकि आप दोनों गुड्स exactly same है तो जितना आपको एक से gain हो रहा है दूसरे से आपको उतना ही sacrifice आपको करना पड़ेगा बरी बात समझें आप clear है क्योंकि दोनों गुड्स क्या है perfect substitute है बलब exactly same है तो एक आपको जितना section level दे रहा है तो दोनों same ही है लबब लबग तो दूसरा अगर जाएगा तो वो भी उतना ही satisfaction level sacrifice कर देगा क्योंकि दोनों same है तो इसलिए एक unit के लिए एक ही sacrifice करना पड़ा next time दुवारा आपने ए कहते है concentrate से sacrifice होता है और यहाँ पर आपके पास में य गूट से और एक आपके पास में एक्स गूट से है जब यह कभी concentrate से sacrifice हो तो IC कर आपका कैसे बनेगा एक state line बनेगा आपका IC कर कुछ इस तरीके से यह O Y है यह आपका O X है अगर आप एक X और गेन करते हैं तो आपको Y sacrifice क करना पड़ेगा क्लेर यह वाय सी अग्रीफा इवाय था।र एक से आपको गेन करना पठेगा क्लेरे जी मेरी बात अब को आया रहे है तो आप तो यहां पर आप देख पा रहे हैं तो यहां पर आप देख पा रहे हैं वैंट टू गूड्स और प्रफेक्ट सब्सिच्टूड इंडिफरेंस कर विदा स्टेट लाइन है यह आपके सामने इसको मैं अलड़ी बता चुका हूं आपको जी तू गोट्स आपकोंपलिमेंट लाइड़ी हो चुका है कि जब दोगूड़ कंपलिमिंटर होता है तो वहाँ पर हमारा पर हमारा इंडिकरन करत कायसा होता है जी कैसा बूड़ का होता है एजे लूड़ न सेक न्यूंट गये हो उना फैसन जी रहा है जीरो जूटिलिटी एक गुड्स जू है वो जीरो दे रहा है मान लेजिए कोई स्प्रिच्वल पर्सन है एक स्पूरिच्वल है इनके लिए नोन वेज चाहे वो कैसा भी हो चाहे उसमें कैसा भी टेस्ट हो कितना भी प्रोटीन देता हो लेकिन इनके लिए जो हमारे संत हैं जो इनको नहीं करते हैं उनके लिए इसका मतलब हो गया जीरो सड्स्ट्शन लेबल जीरो यूटिलिटी क्ईशन करेंगे ही नहीं और यह उनके लिए इस चीज़ का कोई भी महत्व नहीं है जीरो महत्यम नहीं है निका सब्लब गरेकी किसी क कजीवन ले कर लिए अपना जीवन नहीं बचाना है तो आखरी संद आखरी समय भी है कोई अनाज भी अगर नहीं रहा तब भी यह इन चीजों का कंजमशन नहीं करेंगे तो यहां पर आप देखेंगे कि यह अगर आप देखें तो इनके लिए जीरो यूटिलिटी है इन चीजों का यह जीरो यूटिलिटी है यह जो ध्यान होता है यह ध्यान में और जो यह अल के लिए क्या है जीरो यूटिलिटी है समझे क्लियर है एक्स और वाई एक्सिस तच कर सकते हैं एल शेप बिल्कुल टच नहीं कर सकते क्योंकि आपके लिए कंवसरी कंडिशन है कि आप दो कॉम्डिटी का कंजम्शन करेंगे तो सर इसका डाग्राम कैसे बनेगा आजिए वह भी देख लेते हैं दो कॉम्डिटी का आपका कंजम्शन करना ही पड़ेगा ये एक्स और वाई जो है ये यूटिलिटी को रिपेसंट नहीं कर रहा है ये कॉंटिटी को रिपेसंट कर रहा है समझेगा इस चीज को ये क्या ह हमारा गुड्स वाई है ठीक है गुड्स वाई वो है जो कि इनको सेटिफ़क्शन लेबल देता है और एक गुड्स एक्स है माल लीजिए जिससे की इनको जीरो यूटिलिटी मिलती है जीरो जीरो यूटिलिटी मिलती है चीके जी क्लियरें है क्लियरें है अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि इसका डागराम कैसे बनेंगा इसका डागराम इना इसका आइसी करो कुछ इस तरीकी का बनेगा कि इन्डिफरेंस कर रहे हो और यहाँ पर मान लेजिए आप ओ एक्स कर रहे हो तो इस इन्डिफरेंस कर पर एक पॉइंट पर आपको एक सटिस्पेक्शन लेबल मिल रहा है अगर आप यहाँ पर एक्स क्योंकि आपको जीरो सटिस्पेक्शन लेबल देता है तो अगर आप एक्स की एक एक्स्टा उनिट का भी कंजम्शन कर लेंगे तो आपके टोल सटिस्पेक्शन लेबल में कोई चेंजेस नहीं आएगा क्योंकि X तो आपका satisfaction level 0 दे रहा है X तो आपको कोई satisfaction level दे ही नहीं रहा है तो X अगर आप एक extra भी consume कर लेंगे तो क्या फर्क पड़ता है आपके satisfaction level पर satisfaction level तो वही बना रहेगा तो X अगर आप कम कर देंगी तब भी वही बना रहेगा X अगर आप ज़्यादा कर देंगे तब भी आपका certification level बें कोई फर्टनी पड़ेगा क्योंकि X से जो certification level मिल रहा है आपको X से जो certification level आपको मिल रहा है वो क्या मिल रहा है आपको वो आपको zero मिल रहा है clear है? हाँ यह अलग बात है कि अगर आप इसको उपर की तरफ लेके जाएंगे तो आपका certification level बढ़ जाएगा क्योंकि Y तो आपको certification level दे रहा है न तो अब आपके पास में Y का conjunction पहले से ज़्यादा रहेगा तो यह बात समझें clear है जी? यह बात समझें आपको चलिए आगे बढ़ें फिर देखेगा कुछ इस तरीगे का आपके पास में यहाँ पर आपको X से क्या मिल रहा है? X से आपको जिगरो यूटिलिटी मिल रहा है तो यह IC1 है इस पर आप कहीं पर भी किसी भी point पर चले जाएं satisfaction level सेम रहेगा क्योंकि Y की तो quantity उतनी ही है अगर आपका X बढ़ भी रहा तो उससे कुछ आपको गेन तो होगा ने ठीक है जी? चलिए आगे बढ़ते हैं अब वन आप दा गूर्स इस एपसलूट necessary देखेगा ऐसी गूर्स जो बिलकुल आपके लिए necessary है उसका आपका indifference curve किस तरीके से आपको देखने को मिलेगा जो बिलकुल आपके लिए necessary है जो बिलकुल necessary है इसका मतलब क्या हुआ? कि उसका तो आप consumption करेंगे ही करेंगे यह आपके पास में X हो गया ठीक है? तो एक आपके पास में क्या हुआ? goods X और यह हो गया आपके पास में goods Y वो indifference curve थोड़ा सा कुछ vertically ही होता है like this वो IC curve आपका कुछ इस तरीके का बनता है जो बिलकुल necessary चीज होती है तो जो necessary चीज का मतलब ही हो गया कि अगर आप उसका एक extra unit का भी consumption कर लेंगे तो उससे आपको कोई satisfaction level आपका increase नहीं होगा अगर आप उसका एक extra unit कर्णेंशन अगर आप करते हैं तो क्योंकि like medicine अगर आप medicine दो डाबलेट कर तीन डाबलेट खालेंगे तो ऐससे आपका कौन satisfaction बढ़ जाएगा तो यह कुछ इस तरगे का आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर चिरे जी clear है तो एक goods इसमें आप क्या मान लीजिए एक goods आप इसमें necessary आप इसमें मान करके चल सकते हैं clear है जी कोई doubt तो इसका आपको कुछ इस तरगे का बनेगा जैसे आप देख पा रहे हैं quantity of required goods x absolute necessary goods आपके सामने यह रहाँ आपके पास पर यह quantity है और इस पर आप x का इतना consumption कर रहे हैं ठीक है तो same quantity पर आपके पास पर यह है तो लबल लबक क्या रहता है यह आपका वर्टिकल रहता है ठीक है वह एक अलग है कि higher indifference curve represents higher level of satisfaction तो जो नेसेस्टी है आपके लिए उसका आपको डियागराम कैसे बनेगा थोड़ा सा आपका वर्टिकल ही आपको बनाना है उसका डियागराम ठीक है जी कोई डाउट चलिए फिर आगे बढ़ते हैं X is visitable and Y is a meat and a consumer is a strict vegetarian देखेगा यहां पर दो तरके गुट से हैं जर बात करें कुछ इस तरके का बनेगा आपका क्यों एक consumer है मैं ही पर दिखाता हूं आपको origin, Y axis, X axis और यहां पर goods X है आपके पास में goods X जो की good है जिसको आप चाहते हैं good है एक good है आपके पास में और एक bad है एक goods Y goods Y जो की क्या है bad है आप pure strict vegetarian है तो नोनवेज आपके लिए क्या हो गया आपके लिए bad हो गया तो यहां पर आप देखेंगे यह कुछ इस तरीके का बनेगा आपका क्यों क्यूंकि आप यहां पर अगर X की एक extra unit of consumption करेंगे यह आपका a combination है और अगर आप X का एक extra consumption करेंगे bad वाला आपको उतना ही minus कर देगा तो इससे आपका certification level क्या हो जाएगा zero clear है आप एक और X का consumption करते हैं तो आपका certification level तो बढ़ेगा यह good है यह अच्छी good है पर इसाथ साथ क्या हुआ आपके bad का भी consumption अगर बढ़ता है तो फिर क्या हो जाएगा कि यहां से जितना आप plus हु राइट वर जाएगा तो इसका मतलब क्या है आपके पास में goods X की quantity आपके पास में एक्स पहले से ज्यादा है और वाई आपके bad उतना ही है तो आपके पास good goods की quantity ज्यादा है comparatively bad goods तो यहां पर आपके पास की satisfaction ज्यादा मिलेगा इस लिए IC1 यह है और IC2 यह है clear है जी कि नोट्स विशाल किस चीज का इसका नोट्स या इससे पहला नोट्स मिल चुका अभी तक का आपको एक्स्प्लेइन कंजूमर एक क्लिवरें युजिंग में इंडिफरेंस कर पहले मुझा आद एक डिस्टी डिस्क्रस करने थी आप लोगों से आप सभी से पहले हां तक समझ में चीज़ा आ गई है देखेगा मुझे टाइमिंग सभी बच्चे लाइव हैं ठीक है सबसे डिस्क्रस कर लेता हूं क्लास क्यूंकि इसके बाद दूसरी क्लासिस होती है अनुसर की भी क्लासिस होती है तो वन आवर के प्रपर क्लास डिलिवर नहीं हो पाती है सिलिवस को टाइम पर भी हमें अच्छे से कवर करना है जल्दवाजी में नहीं शांती से आराम से बर टाइम से पहले भी कवर करना है तो आपके जो टाइमिंग है मैं प्लान कर रहा हूं कि मौर्निंग में 930 तू लबब लबग मेरे पास में 11 एम तक का टाइम रहे बड़ तो इसमें मिनिममन वन आवर की टाइस तो आपकी हो और डेड़ गंटे क्लास हो जाती तो ये बहुत अच्छी बात है तो यह अम लिकलास इस में कि टी टी एस में मैं प्लान करना हूं कि यह क्लासिस आपके पास में डिलिबर हो तो आप बताइए जड़ा अब सबस्ट आए पहले आप कमेंट करके बताएं कि ओडियों में हर बच्छे का अलग लग दाएगा कमेंट करके बताएं निहा का नौट पॉसिबल और अक्षे आई अग्री विद इस सिचुएशन एकता नो इशू आई अग्री विद इस सिचुएशन मानें इस नट पॉसिबल स्रेश मिशरा है नौ सर नहागर नो हीना नो इशू अच्छान इश्यू है है आई अग्री विद इस सुच्एशन मेरी मानिंग में कम्पूटर क्लास होती है सर कितने बच अच्छ अपकी जॉब है सर मांसी गोयल मानिंग में नहीं सुप्टी सुप्टी बसंद जा रहा है जी तो मामला कि नाइन थर्टी एलेवन टू वन पी एम सर एविनिंग में शिक्स पी एम कर लो शिक्स पी एम नहीं हो पाती है कि इससे पर दूसरी क्लासिस रहती है कि मौनिंग पॉल्म में बच्चे को साथ में चलिए एक बार देखेंगे आपके कमेंट पर भी ध्यान रख रहा हूं पचास परसेंट के आसपास बच्चे मौनिंग और 50 परसेंट लबह लबह आदा आदा बच्चे जा रहे हैं मौनिंग और एविनिंग पे आफ्टरून या तो 9.30 टू 11 होगा या तो फिर शाम को एग घंटे का सेशन हो पाएगा 5.30 टू सुरी 6.30 टू 7.30 है यह पर में अब वह कोश्चेंट आएंगे जो कि आपके पर में आते हैं यह भी आते हैं आपके तीन-चार नम्मरें कोश्चें आयाते हैं लास्च कोश्चेंट यसका रहता है कि इंड्टर बनाओ चलिए भी अब जिस साफ से आ रहा है उसाफ से फिर डिस्कस करेंगे आप उसमें टीम से फिर देखेंगे क्या करते हैं चीकिए स्टिक्ट विजिटेरियन के लिए आप जीरो यूटिलिटी इस ये कहसे हैं कि उसके लिए नोन वेज जो है ना बैड गुड्स हो गया बैड गुड्स चीके जी एप में वोटिंग डाल दूँगा उसमें आप वोटिंग कर लिजेगा जैसा जो रहेगा मोस्ट जो चाहेंगे वैसे ही होगा हां जी अब हमारा कोश्चिन क्या है एक्स्प्लेइन दा कंज्यूमर एक्किलिवरियम यूजिन दे इंडिफरेंस कर डिसकस्ट अफ प्राइस एंड इंकम चेंज ऑफ दा एक्किलिवरियम तो प्राइस इफेक्ट सब्स्टूशन इफेक्ट आप यह सब कुछ हमें डिसक् ले पाऊंगा कि यह देखिएगा और नेस्ट प्राइस प्राइट करके पढ़ेंगे अगले क्लास कल तो है नी क्लास अब टिस्टे को कब होगी खंडे आपको फानली इंफर्म कर दिया जाएगा लास्ट वाला एक्स्प्रेंड कर दूंग देखेगा अगर देखेगे एक गुड़ एक गुड़ एक है एक गुड़ बैड बैड मतलब यहां वेजिटेरियन नहीं लेना चाहिए हमें बैसे बैसे दिखाए तो खर्ड़ एक्जामपर ठीक है बट अल्कोहल ले लेते हैं ठीक है ना क्लियर है तो यहां पर एक ड्राइफूट ल ले लो और एक आपका यहां पर अल्कोहल ले लो तो गुड़ का मतलब वो हो गया जो हेल्थ के लिए बुड़ है अच्छा है और बैड मतलब हो गया बैड गुड़ ऊघर लों गया यह बेस इक्जामपल है ठीक है तो अगर आप एक गुड़ गड़का एक अगर आप ड्र तो अगर आप good commodity consume करते हैं और साथ-साथ as well as आप bad commodity का भी conjunction करते हैं और दोनों अगर आपका increase होता है तो तोटल satisfaction लबल बे कोई change नहीं होगा क्योंकि एक से अगर आप gain कर रहे हैं तो दूसरा आपका satisfaction लबल को harm भी कर रहा है तो वहां से आपको satisfaction लबल आपका decline होगा कोई doubt है तो पूछो हां जी जो सैंट है जो संत बने मनाया है वो एक ही गुत सा कंजिप्शन करेंगे दूसरे का consumption करेंगे ही नहीं तो इस लिए उनकी लिए दूसरे गुर्सा है अदे जीरो यूटिलिटी दे रहा है जसा कंजिप्शनों करेंगे नहीं किसी कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए कि नेस क्लास से पूरे बनावरी क्लासिस तो होगी ही और अगर मॉर्निंग में अगर आ जाते हैं आप लोग तो डिड़ गंटे क्लास हो जाएगी बाकि आप जो है एक बार बोटिंग में करवा दूंगा आप देखें लिए लिए हालो हां जी तो अब हम इंडिफरेंस कर्व पर आ चुके हैं और अभी तक हमने जो इंडिफरेंस कर्व में समझा सबसे पहले हमने समझा कॉंसेप्ट आफ इंडिफरेंस कर्व सबसे पहले हमने समझा कॉंसेप्ट आफ इंडिफरेंस कर्व और उसके बाद हमने समझा प्रोपटी आफ इंडिफरेंस कर्व और हमने अलग-अलग सिचुविशन में इंडिफरेंस कर्व किस तरगे से ड्रो होता है उस जो को भी हमने लास क्लास में डिसक्स किया था अब हमारा question है explain the consumer equilibrium with the help of indifference curve मतलब कि उपभोगता संतूलन के बारे में बताना है हमें indifference curve के थो सबसे पहले आपका question ही आजाता है कि सर ये indifference curve से consumer equilibrium किस तरीके से होगा तो इस चीज को समझने के लिए आपको सबसे पहले budget line को समझना होगा देखिए consumer equilibrium के अगर बात कर रहे हैं तो consumer equilibrium किसे कहते हैं एक वो situation जब consumer अपने limited income को different kinds of goods and services पर इस तरीकी से expense करता है कि उसको maximum satisfaction level मिलता है एक छोड़े से example से आप ज़रा समझिएगा माल लेजिए आपके पास में 500 उपीज है और आपने plan किया कि इससे आप एक टी-शेट लेगर के आएंगे तो आप randomly कोई भी टी-शेट आप आँख बंद करके select नहीं करोगे जहर सी बात है पहले आप अपने budget के according देखोगे कि best market कौन सी है फिर आप उस मार्केट में जाएंगे तरह उस मार्केट में भी आप ऐसे कोई टी-शेट नहीं उठा लेंगे आप दो चार दुकानों पर जाएंगे और आप options को देखेंगे जब finally आप यह realize कर लेंगे कि मेरे इस फाइव हंडेड़ पीस में इससे best मुझे नहीं मिलेगा अगर आपको फिर भी लगे और आपके कान में कोई आकर फिर भी बोल ले यार पांसों में वहाँ पर तो इससी भी अच्छा मिल रहा है तो आप उसी टाइम छोड़के भाग जाओ कि भाईया अब इससे best आपको नहीं मिल सकता आप में सब को ढूंड लिया सारे option को compare कर लिए जो आपको realize हो गया कि अब इससे best आपको और कुछ भी नहीं मिल सकता है तो उस situation में आप फिर उसको buy करने का decision लेते हैं और जब भी आप किसी चीज को buy करने का decision लेते हैं वो situation ही consumer equilibrium होता है और उसमें किसी भी तरीके की changes को आप accept नहीं करेंगे ठीक है जी? clear है? तो सबसे पहले आप बताएए यहाँ पर कि consumer equilibrium का मतलब सुझ में आया है नहीं आया तो यह एक चीज आपके सामने है यह लिख रहाए आपका consumer equilibrium के बारे में when the consumer spends his income on different goods in such a way that he gets the maximum satisfaction he is said have to reach the equilibrium position consider a consumer who is trying to maximum maximize his utility ठीक है जी? clear है? तो consumer equilibrium का पहले आपको meaning सौझ में आ गया? तो आप पूरे दिन भर में जितनी बार भी कोई भी चीज खरीदने का आप decision लेते हैं वो सारी situation आपके लिए as a consumer equilibrium होता है even अगर आप कोई सामान खरीदने गए और आपके एक रुपए आपका change बचर है उनके उपर उन्होंने का जी एक toffee निकाल लो तो आप उसे एक toffee को भी randomly नहीं निकाल लोगे कोई सी भी देतो नहीं उसमें भी आप एक second के लिए आप confuse जरूर हो जाएंगे कि भाया कौन सी निकाले आपको फिर आपको realize होगा और यह ज़्यादा मुझे satisfied खरेगा तो आप उसको भी draw करोगे तो consumer का nature ही ऐसा होता है कि वो अपने limited income को different kinds of goods and services पर expense करते time पर हर बार इस चीज़ को देखता है कि उसको उससे maximum certificationable मिल रहा है या नहीं मिल रहा है उस given income में और उसको maximum certificationable मिलता है तो वो buy करने का decision लेता है और वही decision उस समय उसका consumer equilibrium की situation create करता है clear है अब इस सुवे सुभे आप उठे और बहार शौप से जो भी सामाना आप लेकर के आयो वह आपका consumer equilibrium की situation थी clear है तो first of all आपको इस चीज़ समझ में आगी कि consumer equilibrium किसे कहते हैं देखिए बारा बच्चे इस समय है और अगर आपको कोई doubt है clear है नहीं है आप chat के थिरो आप बोलते रहेंगे clear है audio के थिरो भी आप अपने doubt पूछ सकते हैं topic से हट करके कोई बात है आपके तो classes के बाद मैं आपके 5 minute आपको मैं दूँगा 5-10 minute पंदा minute जितना भी आप चाते हैं वो लीजिएगा पर classes को off करने के बाद हम दूसरी चीजों पर discussion करेंगे ठीक है लेकिन अभी class के दौरान सिरफ to the point topic oriented ही कोई doubt है तो आप जो है hand raise कर सकते हैं आप पूछ सकते हैं आप comment करके clear हैं बूल सकते हैं ठीक है जी आपका participate होना participation आपके जब तक नहीं होगा तब तक class पर मज़ा नही है पहले consumer equilibrium किसे कहते हैं अब चलिए आगे बढ़ते हैं हम यहां पर अब consumer equilibrium के लिए तो भया आपको maximum satisfaction चाहिए अब satisfaction तो देख करके आँखों से नहीं मिल जाता है आँखों से संतुष्टी तो नहीं मिलती न उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है consumption करना पड़ता है maximum satisfaction level की बात है और maximum satisfaction level की बात भी बाद में आती है उससे पहले बात आती है आपके budget के उपर यह आपका budget है भी या नहीं है उस चीच को लेने के लिए तो इसलिए सबसे पहले आप जो है concept समझेंगे budget का तो मैं इसको आगे continue करूँगा उससे पहले आप budget के बारे में समझ ली करते हैं और इस combination को दो जगे पर खर्च कर रहे हैं एक goods x है आप कह सकते हो जी apple है और एक y है आप कह सकते हैं इसको बनाना है तो दो तरीके के आपके पास में goods है तो और आपकी income भी मैं मैं बता जीता हूँ consumer की जो income है जो budget है यह income चलिए मैं आपकी रख रहा हूँ यहाँ पर 10 रुपे consumer की income कितनी है 10 रुपे है और अगर apple है तो इसका price भी होगा यह two rupees का एक apple है और यह एक रुपे का एक बनाना है बात करते है combination की तो सबसे पहले पहले combination आप बताएए कि अगर आप अपने 10 रुपे को apple पे खर्च कर देते हो मतलब पांच apple अगर आप ले लेते हैं ठीक है जा फिर चलिए अगर आप यहाँ पर कोई भी apple नहीं लेते हैं सारे पैसा आप बनाना पे खर्च कर देते हैं तो कितने बनाना ला पाओगे आप आपका बजट कितना हुआ बजट देखते हैं जरा आप बजट आपका सासा देखते चलेंगे बजट तो सबसे पहले हम बात करते हैं बजट के लिए आपके पास में apple कितना है apple की zero quantity है और एक apple दो रुपे का है प्लस दस quantity बनाना की बनाना आपका एक रुपे का है तो बजट में कितना आपका आया या आपका दस रुपे का आपका बजट आ गया बजट कितना आया जी आपका दस रुपे का बजट आ गया ठीक है अब हम यहाँ पर बात करते हैं अब हम यहाँ पर बात करते हैं B possibilities के उपर कि B possibilities हैं मान लो आप जो है एक apple ले लेते हैं तो आपके जो हैं दो रुपे वो apple पर चले गए अब आपके पास में remaining income बची कितनी remaining income आपके पास में 8 रुपे बची हुई है तो अब आप यहाँ पर आठ रुपे इस पर खर्च करेंगे तो एक एक रुपे का है तो आपके पास में 8 quantity आ जाएगी आईए बात कर लेते है बजट के उपर आपके तो बजट के उपर क्या हुआ आपके साथ में कि आपने एक लिया apple जो की 2 रुपे का है और प्लस आपने लिया 8 बनाना जो की आपका 1 रुपे का है तो ठोडल आपका बजट कितना हुआ बजट आपका 10 रुपे हुआ है तो बजट आपका 10 रुपे आपके यहां चले गए हैं तो आपके 10 रुपे की income मेंसे जो remaining income बचिए 6 रुपे तो आप दूसरी goods पर आप इसे खर्च करेंगे एक एक रुपे का है तो 6 रुपे खर्च करेंगे तो 6 आएगा यहां पर भी अगर मैं आपके बजट की बात करूँ तो यहां पर आपने 2 unit of apple आपके लिए इस उनिट 2 रुपे का तो चार रुपे यहां पर और 6 unit एक निट एक कर तो यहां पर भी आपका बजट कितना हुआ हुआ दस रुपे ही आफका बजट हुआ है ठीक है जी चलिए अगर आप यहां पर तीन एपल ले ले लेते हैं तो एक एपल दो रुपे का है और तीन एपल में मतलब आपके च्छार रुपे चले जाने है और बचेंगे चार रुपे तो यहां कितना हैगा? चार इस तरही है नगा ऑफका यहां पर भी दस रुपे जाएगा तो आठ रुपय खराँ चोगे दो रुपय में तो आपको दो ही मिलना है। तो आप यहां पर चार और एच आपका दो आट रुपय और दो एक, एक रुपय का तो यहां पर भी24ी आपका बजट हुआ है। अब आप बात करें, F की तो पांच अगर ले लेंगे तो भाया सारे पैसे तो एपल पे चले गए इसके लिए जीरो बचेगा आपके जब कुछ खर्ची ने कर पागो तो यहां पर अगर मैं बात करूं कि अगर आपने पांच यह ले लिया तो पूरी इंकम खर्च होगी और जीरो और एक के साथ से त स्पेसिफिक गुड्स पर पूरा बजट खर्च नहीं करते हो इसको डिफरेंट काइंड अब गुड्स पर खर्च करते हो जहां पर हमने दो तरीके गुड्स लेकर किसको समझने कोशिश की दूसरी बात आपने यह भी समझा कि एक पर अगर खर्चा बढ़ेगा तो जारी स इकनोमिक्स में खर मैं तो नहीं कहांगा बढ़ लगता है सबसे कॉम्प्लिकेटिर जो चेप्टर है पूरी माइक्रो इकनोमिक्स में इससे मुश्किल कुछ भी नहीं होगा एक स्टूडेंन के पंट भी से वह है आपका इंडिफरेंस कर्व लेकिन पूरी कौशिश है कि बैतरिन तरीके से समझा पाऊं आपको और आप अच्छे से सटिस्फाइड हो और अच्छे से अपना आंसर भी आप कर पाएं। लेकिन अभी तो बहुत कुछ स्टार्ट होगा बट फिराल ऐसे नहीं कि सब कुछ एकदम से एकदम से हमें नहीं करना चलिए यह आपका यहां रख देते हैं। ठीक है जी यह समझने के टाइम पर थोड़ा बड़ा ठीक था अब आपको समझने आ चुका है। तोड़ा समय दीजिए इसको मैं ठाद ठीक कर लूँ। ठीक है। अब बात करते हैं बजट लाइन की बात कर रहे हैं। तो यहां पर देखेंगे आप। एक पहले हम ग्राफ बराते हैं। क्यों करना पड़ा है हमें यह सब क्योंकि आप एक कंजूमर एक्किलिब्रियम की बात कर रहे हो। और जब आप कंजूमर एकिलिब्रियम की बात कर रहे हो तो बीना कंजूमर का साडिस्वक्शन देखे तो आप इकलिब्रियम पर जाई नहीं सकते हो। जब तक आपको consumer का maximum satisfaction नज़र ना आ जाए तो आप कैसे कह दो के consumer equilibrium में है और satisfaction लेते समय में consumer तो भई आपने budget के according खर्च भी करेगा और satisfaction level भी मिलेगा तो दोनों बातों को धानक नहीं satisfaction का भी और उसके budget का भी ठीक है अब जायर सी बात है अब आप इस बात को समझने की कोशि कोशिश करते हैं देखिएगा जिरा आप इस बात को समझने की आप कोशिश करो क्या कि ये इनसान कहता है कि मुझे maximum satisfaction लेबल फरारी कार पर मिलता है फरारी कार पर मुझे मैं equilibrium में आऊंगा तो आप तो इसकी बात को मजाट में ले लेंगे आप क्यूंकि आप देख पा रहे हैं इसको कि इसकी city नहीं है इस फरारी को ड्राइब करने की चलाने की तो जब कोई चीज ये use ही नहीं किया इसने तो इसको कैसे maximum satisfaction लेबल मिल गया और कैसे ये equilibrium में आ गया तो कोई इस परकार का व्यक्ति बोलता है मैं फरारी कार पर मेरा equilibrium होता है maximum satisfaction मिलता है उसके लिए उसको यूज करना भी तो जरूरी है और आप तो इसको यकीनी नहीं करो क्योंकि बजट तो आपको नजर आ नहीं रहे है इस situation में तो आप जो है इसक इसकी बजट से कहां चला गया इसकी बजट से बाहर साफ साफ नजर आ रहा है आपको तो इसलिए बजट को देख करके ही तो हमें पता लगेगा कि बज़या इसका maximum satisfaction हो भी रहा है या नहीं हो रहा है इसलिए बजट लाइन आपके लिए बड़ा जरूरी है ठीक है पर पास समझें नहीं समझें रहे तो खेर उस्चीश को यहां पर explain करते ज्यादे बेटर होता है यह पर पास समझें तो बजट के बारे में मैं पहले आपको समझा रहा हूं तो आप आए यह देखिये गया अब सबसे पहले आप इस चीश को जरा आप समझें कि एक मैं यहां पर और इसन है y-axis है x-axis है और goods x हो गया और यहां पर goods y हो गया ठीक है clear है और अगर आप देखेंगे budget line तो mark करते हैं point पहले हम x को एक दो तीन चार पांच एक दो ती चार और यह पांच और y-axis में हम दो से इसको count कर लेते हैं अगर हम इसको solve करते हैं first of all क्या है यह पे क्या है जीरो और दस तो जीरो और दस है तो जीरो एक्स का और यह दस तो आपका यह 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 पॉइंट है आपका इस पर मैं यह लिसकता हूं आपका यह जीरो इनिट अफ एक्स युनिट अफ एक्स प्लस अनिट आफ वाई कॉम्मुनिटी इक्वल्स टू 10 रुपे का बज़ेट वह बात में इस पर यह आपे लिख सकता हूं ठीक है ए हो गया यह पॉइंट हो गया आप मैं बात करता हूँ B-point की तो B-point पर क्या है आपका 1 और 8 है तो B-point पर क्या है एक पर X-1 है और ये 8 है तो ये B-point है जहाँ पर आपको पता लग पा रहा है कि X की 1 यूनिट है और 8 यूनिट आपके Y की है और 10 रुप्य का बजट है इसी तरीके से आपके पास में 2 पर आपका 6 है तो यहाँ पर C-point है 2 पर 6 C-point है और ये आपका क्या है दो इनिट है और एक 2 का है और प्लस 6 और एक 1 का है तो 10 रुप्य और इसी तरीके से आपके पास में 3 पर आपका 4 है तो तीन पर चार ये आपका डी हो गया जहां पर तीन है और चार आपका ये है तो दस आपका हो गया और ई पर आपके पास में चार पर आपका दो है तो ई पर चार उनिट पर दो आपका ये हो गया तो ये आपका E हो गया चार यूनिट और दो यूनिट आपका ये है और इस तरह के से दस रुपए आपका हो गया और F पर क्या है आपके पास में आपके पास में F पर 5 उनिट ये है एक 2 का और 0 उनिट आपका ये है तो 10 रुपे आपका ये हो अब आप क्या करें इस लाइनों को आप जो है एक पर connect कर दें इस लाइन को आप जो है connect कर देजिए आप यह जो green line देख रहे हैं यह आपकी budget line है यह budget line क्या बता रहा है यह आपके different combinations के बारे में बता रहा है यह different combination के बारे में बता रहा है जिस combination को एक consumer अपने given income से buy कर सकता है, can afford एक consumer इसको afford कर सकता है तो इस budget line पर अगर consumer किसी भी बंडल का अगर consumption करता है budget line के उपपर तो इसमें उसकी पूरी income का utilization होगा उसकी पूरी income खच हो रही है income दस रुबए रखाता न मैंने पूरा दस रुबए खच हो रहा है तो budget line, line क्या बताता है ये budget line, मैं बात कर रहा हूँ बजट लाइन की यह बजट लाइन जो ग्रीन कलर में है जो यह बजट लाइन क्या बताता है यह बताता है कि एक consumer different kinds of goods and services के different combinations को afford कर सकता है और यहाँ पर उसकी पूरी income का fully utilization होगा समझें दूसरी बात क्या मैं इस बजट से क्या मैं इस बजट के अंदर अगर मैं किसी point of के बत करूं तो यहाँ पर मेरे पासbank चार यहां रही है तो मतलब कि आपके पास में 8 रुपए और वाइ एकश की हाँ एक उनिटे ऐसकी मतलब 2 रुपए और यह आपका 4 तो चाहरा जार है यहां पर है यहां पर उसका रुपर खर्च हो रहा है हो रहा है यह नहीं हो दो मतलब यह कंध्य कंध्य के अंदर sapeप और कि खोक्रीच को किशी कम्यों कर सकता है इसकों ए eng сотруд और कोई भी पॉइंटस को फोड कर सकता है तो बजट बतलब कंजूमर की रेंज कंजूमर कहां तक पहुंचे सकता है इसको हम क्या कहते हैं इसको हम कहते हैं इसको हम कहते हैं तो कंजूमर आप देखेंगे यहां पर आपके यहां तक उसकी रीच है यहां तक कंजूमर पहुंच पाए ही खर्च हुए हैं तो कंजुमर इसको भी आफोर्ड कर सकता है तो कंजुमर क्या क्या कर सकता है एक बजट लाइन के किसी भी कॉमेडिटी को बंडल को बाई कर सकता है लेकिन इस बजट लाइन के बाहर किसी बंडल को बाई वो नहीं कर पाएगा उसकी चमता नहीं है पानलो यहां पर आप देखेगा कि X की कितनी unit है, red की मैं बात कर रहा हूं, यहां समझायता हूं, तो आपके पास मैं देखेगा, X की कितनी unit है, चार, तो चार unit है और एक दो रुपे का है, आट रुपे खर्चा तो यह हो गया, और Y की कितनी unit है, Y की 6 unit है, तो एक unit एक रुपे का है तो आपका 6 रुपे खर्च यहां आ गया तो 14 रुपे कहां से खर्च कर सकता है जबकि उसकी इंकम कितनी है 10 रुपे तो बजट लाइन के बाहर किसी भी पॉइंट को कंजुमर कैननाट भी अफोर्ड कंजुमर उसको अफोर्ड नहीं कर सकता है यह बात आपको सुझ में आपको आया नहीं बताएज़ा मुझे कुछ डाउट किसी बच्चे को डाउट है तो भी आप पूछिए जरा क्लियर हैं तो बजट लाइन के बारे में आप समझ पाएं बजट लाइन के बारे में और भी बहुत सारी बाते हैं समझने के लिए पहले आपको यह समझ में आ गया और आपको कुछ बाते हैं जिसकों समझते हैं सबसे पहले मैं बजट की बात करूँ तो आपने बजट लाइन में यह समझा यह आपका ओरिजन है यह आपका य एक्सिस है यह आपका X-Axis है, यह आपका budget line है, ठीक है जी, और इस पर different combination है, दूसरी बात budget line के उपर आप यह भी बात समझ सकते हैं, यह situation को बता रहा है, यह situation को बता रहा है, यह situation को explain कर पा रहा है, जनरली budget line को हम A-B line से represent करते हैं, यह बता रहा है कि वह यह consumer जिसका अपने budget से बाहर वो चीजों को देख पा रहा है, बस वो उसके budget में नहीं आता है, यह जो है इसके लिए यह budget time के बाहर वाले point को बता रहा है, यह situation देखें, एक अमीर आदभी पैसा ही पैसा है, इस पर किसी चीज़की कोई कमी नहीं है, इसका budget अच्छा है, बहुत अच्छा budget है इसका, y or reason for x-axis, ठीक है जी, तो यहाँ पर आपके पास पर इसका यह budget है, तो काफी अच्छे budget को यहाँ पर यह represent कर रहा है, अगर आप solve करते हैं, यह a-b budget है, यह आपका y-goods है, यह आपका x-goods है, तो यह क्या बता रहा है, यह अंदर किसी एक point को बता रहा है, कि भईया income इसकी यहाँ तक की है, बट वो कहाँ पर consumption कर रहा है, consumption उससे below कर रहा है वो, तो यह इस बात को represent करता है, जनरली मेरा मानना है कि अज़ा rational consumer, एक maximum satisfaction level के लिए, तो आपको भईया अपने पूरे budget का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तभी maximum satisfaction level मिलेगा, clear है? तो यहाँ पर दूसरी बात यह है, कि आपको यहाँ पर इसके बहार जाने सकते, इससे अंदर आप रहोगे, तो इससे better options आपके given income में है, आपके income में इससे बहतर आप जा सकते हो, क्यों आप कैसे पैसे बच रहे हैं, इसलिए consumer अपने budget line पे रह करके equilibrium में आता है, इस बात पर क्या फरक पड़ता है, यह एक अलग चर्चा है, इसको हम अगली class में लेकर के आएंगे, लेकिन अभी मैं पहले आपके जो सवाल स्टार्ट किया है, उस सवाल को मैं आपको अंते तक पहले पहुचा दूँ, किसमज में आगे आपको, तो चलिया, आप बात कर लेते हैं भीया, consumer equilibrium की, हाँ, यह रहा, consumer equilibrium, जला समझते हैं यहाँ पर क्या होगा, तो सर, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं हम यहाँ पर, एक consumer equilibrium की, जिसमें की भीया, consumer के budget का देखना बहुत जरूरी है, बिना उसके budget को देखे, आप नहीं बता सकते हो कि, वो equilibrium में हैं, तो यहाँ पर एक y-axis है, जो positive है, और एक आपका x-axis है, ठीक है, और उसके income को represent करने के लिए, आपको एक budget line लेना होगा, यहाँ पर आपके पास पर नीचे goods x है, और y-axis पर मैंने यहाँ पर रखा हुआ है, आपका goods y, ठीक है, और यह तो होगया, उसके budget को दाता है, consumer इससे बाहर नहीं जा सकता है, और budget line को always हम, जो generally जो represent करता है, आप किसी भी नाम से रहते हैं, कोई से दिक्कत नहीं है, a-b, budget line है, अब बात करते हैं, consumer के satisfaction की, तो consumer की जो satisfaction है जी, वो एक indifference curve represent करता है, consumer का satisfaction level को represent करता है, consumer का satisfaction level एक indifference curve represent करेगा, तो एक indifference curve की अगर मैं बात करूँ, तो यह आपके पास में एक IC curve है, IC1, पर consumer का satisfaction level, different, different satisfaction level को represent करने के लिए, क्या चीए, different, different हमें IC चीए, क्योंकि different IC curve, different satisfaction level को represent करता है, ठीक है जी, एक हमारे पास में, यह एक IC curve है, IC curve 2, और भी different satisfaction level को हमारे पास में represent करता है, यह IC3 है, और आप indifference curve के बारे में अच्छे से जानते हैं, और समझते हैं, क्या, higher indifference curve represents higher level of satisfaction, उच्छा ना दिमान वक्र, उच्छा ना वक्र, उच्छा ना वक्र, उच्छे संतुष्ची के स्तर को बतलाता है, बताता है, वेक्ट करता है, अब बात करते हैं, यहाँ पर हम, पुड़ा color बनाते हैं, कुछ अलग color लेते हैं, जाले जए, अब देखेगा, indifference curve में तो यह a point है, जाले यह b point है, यह मैं रख देता हूँ, इसका नाम में रख देता हूँ, e point, इसका नाम में रख देता हूँ, D point और इसका नाम मेरा देता हूँ F point और इसका नाम मेरा देता हूँ D point ठीक है जी यह कुछ मैंने points बताए हैं तो सबसे पहले बताए क्या consumer G point पर equilibrium में आ सकता है क्या consumer G point क्योंकि देखो consumer को equilibrium में आने के लिए जरूरी यह है कि उसको maximum satisfaction level मिले और maximum satisfaction level आपको higher indifference का represent करता है यह बात हम समझ चुके हैं आप बताए जरा क्या वो G point पर consumer equilibrium में होगा अक्षे कह रहे हैं जी नहीं होगा सब बजट लाइन स्टेट लाइन ही होगी हमेशा हाँ बजट लाइन के अच्छा यहाँ पर मेरे से मिश्रा जी ने बजट लाइन के शेप के उपर बात कर रही है मैं भी इस point से फिर बजट लाइन की शेप के उपर दुबार आऊंगा और आपकी questions को लूँगा हाँ जी तो यहाँ पर आप बताएं जड़ा नहीं नहीं सब बच्छे नहीं कह रहे हैं आप क्यों नहीं होगा जी point पर consumer equilibrium में क्योंकि यह तो यह higher indifference कर वह है और जब यह higher indifference कर वह है तो यह higher level of satisfaction level को भी represent कर रहा है तो consumer क्यों नहीं होगा एक ट्लिवर में जड़ा ही बताएं जी हाँ जी बताएं जड़ा क्यों नहीं हो क्योंकि जी के लिए income नहीं है ठीक है क्योंकि वो इसके बजट से बाहार है यह तो वही वाली बात होगी फ्रारी कार वाली है ना तो कभी भी जी point पर consumer क्लिवर में नहीं हो सकता है अब बताओ क्या consumer d point afford कर सकता है d को afford कर सकता है yes इसके budget के under में आ रहा है वो d को afford कर सकता है क्या वो c को afford कर सकता है यह बलकुल वो उसके budget में आ रहा है वो budget कर सकता है तो बताए कि इनमें से फिर वो किस पर स्टिस्टिक्शन होगा। मलब किस पर मैक्सिम साथिपक्शन होग, किस पर एकलिब्रियम होगा। सबसे पहले आपको यहां पर जानना भी है और आपको यह चीजें समझे नहीं भी हैं. क्या मैं आपको बताता हूं ज़रे के एक्जामपल से समझेगा 500 रुपे का आप एक लोकल मार्केट में टीशेट लेने गए समझे ज़रा आप पूरे 500 रुपे खर्च करकर के आपको एक टीशेट मिल रही है और आपको लग रहा है कि इससे बेटर आपको कुछ मिल नी सकता ह लेकिन थोड़ी दिर बाद आपका दोस्त आपको कॉल करता है उसी समय जब आप ले रहे थे कि रहे यार वो शोरू में ब्रेंडिट शोरू में है एडास रिबॉक के कंटेबल के उस शोरू में पांस रुपे के लगी है सेल ओफर है आप पॉरन क्या करोगे उसको छोड़ जो दोगे जो लोकल आप चीज़ ले रहे थे और आप उस मार्केट में आप पहुंचोगे जहां पर ब्रेंडिट है उसी बजट में आपको जब उससे ज्यादा साडिस्फेक्शन लेबल मिल रहा है तो कंस्यूमर का मोटिव तो यह होता है मैक्सिम साडिस्फेक्शन पर है आपको पूरा ते अरित पर चीज़ हो हिए ऑनके आपके एफ पर भी पूरी इंकम खर्च औरियर्त सबसे पहले आपको सी तो आप देखेगा, यहाँ पर पूरा बजट खर्च हो रहा है और आप IC1 पर हो, यहाँ पर भी पूरा बजट खर्च हो रहा है आपका, लेकिन आप IC2 पर हो, तो सेम बजट में आपको IC1 से ज्यादा सर्टिफेक्शन लेएं लेकर स्यादा Ci पर मिलेगा, तो कंजुमर उसी इंकम में जब उसको IC1 भी मिल रहा है और सेम इंकम में IC2 भी मिल रहा है तो वो IC1 पर क्यों रहेगा, उसका तो परपस है maximum satisfaction लेना, तो maximum satisfaction लेने के लिए वो E पर आएगा, इसलिए ये equilibrium point हो गया consumer का, बेरी बात समझे या नहीं समझे clear है जी, कोई doubt clear है जी संज मैं आगए आपको ये अच्छे से कोई doubt, तो ये तो आपका पूरा का पूरा क्या हो गया है ये आपका पूरा का पूरा consumer equilibrium की पूरी theory हो गई है clear है, कोई doubt किसी को, अब एक student बजट के वारे में कहा रहा था थोड़ी सी बात तो चर्चा करेंगे, भीजा बिल्कुल करेंगे चर्चा बजट के उपर, बच्चे ने पूछा देखिए, जैसे मैंने एक gain करा, कितना sacrifice हुआ, तो 8 से 6 आगे, फिर एक gain करा, कितना sacrifice हुआ, छे से 4 आगे दो, फिर एक gain करा, फिर कितना sacrifice हुआ, तो तो मतलब sacrificing rate हर बार क्या है सक्रिफाइदिंग रेट हर बार क्या है constant rate से sacrifice हो रहा है और जब भी कोछीज constant rate से changes आते हैं वो always straight line draw करता है तरी बात समझे clear है इस चीज़ को न मैं ऐसे भी कर सकता था कैसे देखिएगा आप बताएं जरा price of x क्या है price of x क्या है 2 रुपए और price of y humility क्या है एक रुपए अब मैं एक काम कर रहा हू Samuel price of x commodity divided by price of y commodity मतलब कि 2 रुपए बटे में 1 रुपए क्या है आपकर 2 और 2 क्या है sacrificing rate है और sacrificing rate को हम क्या बोलते हैं हम इसको slope बोलते हैं क्या बोलते हैं it means slope of budget line slope of budget line equals to px upon price of y commodity इस बात को आप समझ में आपको आया या नहीं आया ठीक है? तो अभी तक आपको दो बाते समझ में आनी चाहे है जहाँ पर सबसे पहला आपको यह समझ माना चाहे है कि slope of budget line क्या होता है slope of budget line slope of budget line आपका होता है price of x upon price of y ठीक है अब slope of indifference curve क्या होता है मत्तब sacrificing rate को इस slope कहते है slope of आपका ic क्या होता है आपका क्या बोलते है MRS यही तो होता है हमारा ठीक है तो जब यह tangent है इस point पर जब यह tangent है तो यह जो जितना हमारे पास है y है उतना ही x है तो tangent का मतलब क्या होँआ दोनों का slope यहाँ पर क्या हो गया same level पर आ गया है यहाँ पर slope अलग अलग है अगर budget line का slope आप यहाँ पर है और इंडिफरेंस करब के लिए आपको ज़्यादा y ज़्यादा x चाहिए ठीक है तो यहाँ पर slope आपका दोनों का क्या हो गया दोनों का slope equal हो गया इसलिए आप यह बात कह सकते हो यह बात लिख सकते हो आप पूरे हगदार हो कि equilibrium point कहां होता है equilibrium point वहां होता है जहां आपका px upon py equals to आपका mrs margin rate of substitution of xy जब आपका यह रहता है तो consumer किस में आ जाएगा consumer equilibrium आ जाएगा तो condition of यह consumer equilibrium है इस बात को आप समझ पाएं कि consumer equilibrium condition क्या है px upon py equals to mrs xy तर इस chapter का important question बता दो जो exam में आता है वो learn कर लेंगे नहीं learn तो आप कुछ ही नहीं कर पाऊगे वो समझाना ही पड़ेगा समझना पड़ेगा और दूसरी बात exam तो अभी time है ना आपके exam में अभी the soul के अभी admission स्टार्ट हुए हर चप्टर के बाद मैं important दो तीन सवाल लिखवा दूंगा लेकिन ना आपको जैसे कि अगला question ना हमारा जैसे आप यह समझेगा अगर हम इसको नहीं समझेंगा ना तो इंपोर्टन question खेर यह भी important भी यह आ जाता है वेपर में और कि इसे आप कि इन चीजों को फिर नहीं समझ पाओगे आप कि जो आई सी सी है इस आप इस पार्ट को अपने समझ पाएंगे consumer consumption कर तो आप इस चीज को आप को समझने के लिए पहले आपको इन चीजों को समझना होगा तो आपको समझा जा रहा है और यह भी important है आपके paper के लिए कंडिशन बच्चे ने का कि जी कंडिशन बताइए सर क्या कंडिशन इंडिफरेंस करें कंडिशन क्या है सबसे पहले आप देखेगा मैं और भी इंडिफरेंस कर यहां पर ड्रो कर सकता हूं कि यह diagram खराब हो जागा जब आपको पास में फाइल जागे तो बिका दाएगा मैं एक्जामपल ले लेता हूं एक अलग पेच पर देखेजिए और इजन वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस यह क्या आपका गूट्स वाई और यह क्या आपके पास में गूट्स एक क्या आपका सजेट लाइन हो गया और मैं बहुत सारे इंडिफरेंस कर ड्रो कर रहा हूं यहां पर देखे बहुत सारे इंडिफरेंस कर ड्रो कर रहा हूं मैंने ठीके अले चपन नाम देए अब बताओ कंजुमर का एकलिब्रियम कहां पर होगा आपको पता है एकलियरियम के सिंबल कंडिशन का गिवर इंकम में मैक्सम साडिफेशन वटाइज को में इसको अपका इसी बन पर यह आए सब्सक्राइब है इसके अंदर आया तो यह इस उपर वाला जब बैदर दे रहा है तो कहां पर सडिस्फाइब होगा जहां इंडिफरेंस कर्ब क्या है बजट लाइन पर क्या है टेंजेंट है जहां पर यह इस पर्ष करता है टेंजेंट तो टेंजेंट का मतलब होता है इक्वल स्लोप क्लियर है तो इक्वल स्लोप का मतलब क्या होता है भी मैंने आपको बताया कि दोनों का स्लोप इक्वल होने का मतलब आपके पास में यह है कि आपका एक budget line का slope होता है px upon py और आपका indifference curve slope होता है आपका mrs x y दूसरा condition क्या है कि indifference curve convex to the origin होना चाहिए यह बात तो आपको पता ही है कि indifference curve क्या होना चाहिए convex to the origin अब आए थियोरी में क्या है ज़रा उसको ज़रा समझ लेते हैं एक बार 10 years basically मैं आपका 10 year जो होता है उसको सासात में लेकर के चल रहा हूँ इस सारे question 10 year हर चीजों से लेकर के बना रहा हूँ आपके में आप 10 year में देखेंगे इस सारे question मेरे मिल जाएंगे आपको explain consumer equilibrium using the indifference curve discuss the effect of the price and income change on the equilibrium यह तो अभी समझेंगे price effect का equilibrium पर क्या फर्क पड़ेगा ठीक है फिलाल अभी आप इस वात को समझेंगे आप इस वात को समझेंगे आप समझेंगे आप समझेंगे आप आप समझेंगे वी कैन फाइंड आउट आप दा कंज्यूमर तो दा प्राइज लाइन एबी बेस्ट ऑन दा कंज्यूमर लिमिटेड अगर आप में बात कर देता हूं इतना कुछ है यहां पर इसने इंकम कितनी बताईए पीस चलिए यहां पर एक बात यह और कहा रहा है सासाथ अविदार को हिए आपका क्लिएव एक इक अ को प्यस्य इक सिश न बा है यह ओको आपको क्य पॉइंट complete One two right 2012 और यहां सिफाइब ऊऔर लाइन बात करेंगा सपोर्ष इंदप प्रोसेसly और भ्र稍व और अζा धा कंजूमर स्लक्तीड डा D point, माल लो consumer D point select करता है, this one, D point on the price line which also lies on the, on indifference curve IC2, ये D point कहां पर, एक price line budget line पर है और IC2 पर है, having the selected D is find that by the moving to point E on price line, he could be better off because E line on the indifference curve IC3, he will therefore reject point D in favor of E, but at E is again find that the point of P, clear है न, वो सोचेगा कि यार D पर मैं हूँ, इसी budget में मैं E पर भी जा सकता हूँ, तो इससे better option है, पर E पर सोचेगा यार, उसी budget में मुझे तो यहाँ पर है, आपके पास में P भी मिल रहा है, जो IC4 पर है, तो सबसे अच्छा क्या है, P, उससे बहार तो जाएने सकता कि उसके budget से बहार है, IC4 is also open to him, therefore he is rejects to E in favor of P, now having the reached P, he feels as he is at the top of a hill from the where any movement in the either direction leads him only to lower level, the consumer will, curve IC4 is tangent and does not cut it, he is the maximized satisfaction, now we are in the position to state the condition in which the consumer maximize satisfaction within the limits, तो आपको यह बात सवाज में आई, clear है, उन्हें बातों को यह क्या कर रहा है, उन्हें बातों को यह explain करता हुआ, जदर आ रहा है, फिर इस बात को समझ में आया है यह निया है, पता यह ज़े रहा, कोई doubt किसी बच्चे को, तो कोई doubt किसी बच्चे को तो जरूर आप पूछें, अब सवाल यह है कि price effect है, तो उससे consumer equilibrium में कैसे आएगा, अब सवाल यह क्या है, कि भाया मारा question क्या है, price effect से consumer equilibrium में किस तरीके से पहुचेगा, price effect क्या होता है, substitution effect क्या होता है, income effect क्या होता है, और यह normal good cases में क्या होते है, inferior good cases में क्या होते है, income consumption curve क्या होता है, और इसका consumer equilibrium पे क्या फर्क पड़ता है, इसको पढ़ने के लिए आपको अगली कक्षा का इंतिजार करना है और अगली कक्षा में आगे हम फिर से इसको continue करेंगे Thank you, Thank you so much Good morning, पुलजीत, very very good morning चले स्टार्ट करें, good morning हीना जी कार्टिक, good morning, good morning to all of you, चले स्टार्ट करते हैं आज का सेशन हाँ जी, तो अभी तक हम जहां पर आ चुके थे और जिस कोश्चन पर अभी तक हम आ गए है हाँ जी, देखिएगा, तो हमारा टॉपिक चल रहा है और सबसे लेंथी चैप्टर आपके सिलिबस में, माइक्रो एकनॉमिक्स में, प्रिंस्पल अफ माइक्रो एकनॉमिक्स में इंडिफरेंस कर्व है और उसमें अब जो अभी तक हम आ चुके हैं यहाँ पर आपके साहब ने, हाँ जी, तो कुशिर नंबर फाइव, एक्स्पलेइन दा कंजूमर एक्किलिब्रियम बिद्धा हैल्प आफ इंडिफरेंस कर्व और कॉम्डिटे के प्राइस में चेंज आने से, या कंजूमर की इनकम में चेंज आने से, उसके इक्किलिब्रियम पर क्या इंपक्ट पड़ेगा, आपको यहाँ पर वो भी आपका एक्स्प्लेइन करना है, तो फुल फ्लेस्ट कोश्चन है एक्स्प्लेइन दा कंजूमर एक्लिवरियम यूजिंग दा इंडिफरेंस कर डिस्कस्ट दा इफेक्ट आफ प्राइज एंड इंकम चेंज अन दा इक्लिवरियम तो सबसे पहले हम एक कुश्चन का अंसर यहाँ पर ले चुके हैं अलड़ी हम यह पढ़ चुके हैं कि एक्स्प्लेइन दा कंजूमर एक्लिवरियम यूजिंग दा इंडिफरेंस कर यह अलड़ी हमारा जो है पीशे पीशे आला जो पार्ट है आप उस पार्ट में जाकर देख सकते हैं और अब आज की क्लासिस्ट में डिस्कस करेंगे डिस्कस दा इ निश्चर के बारे मी आप समझे है एक जो गूट्स है वह नॉर्मल गूट्स होता है आद सक एल्सके निश्चर के बारे में समझेंगे Article कर अप सबको समझके आपको आजाएगा एक आपका नॉर्मल गुट्स हो गया है और एक आपका inferior goods होता है inferior goods रहेगा एक आपका दो ताइप की आपके goods होता है normal goods जिसको हम क्या बोलते हैं समानने वस्तों इसको हम क्या बोलेंगे समानने वस्तों नॉर्मल गुड्स को समानने वस्तों और inferior goods को हिंदी में कहते हैं घटिया वस्तों inferior को हम बोलते हैं घटिया वस्तों इन दोनों गुड्स के बारे आप समझेगा तालिक क्या होता है नॉर्मल गुड्स तो वह goods होते हैं जिसकी चाहा कस्टूमर को रहती है हर कस्टूमर चाहता है कि भाईया इस टाइप के इस इस वाल्टी के गुड्स वह करे मतलब कहने का मतलब इसक वाल्टी अच्छी होती उसे अम नॉर्मल गुड्स के रहते हैं जो कि हर कंजूमर की एक तरीके से विश होते हैं इच्छा होती है कि वह इस तरीके का गुट्स को कंजूम करें एक्जामपल के लिए जो ब्रैंडिड होती हैं जो कंपनी की होती हैं उसको आप नॉर्मल गुट्स की काटिगरी में आप रख सकते हैं और हर कंजूमर यह इच्छा रहती कि यह यहां बड़ा सीधा था हिसाब है नयुँकर घर मैं औरन बात करूं यहां पर price and demand तो normal goods को generally क्या देखने को मिलता है कि अगर price increase हो गया तो demand इसके आप देखेंगे कि demand आपका इसका decrease हो गया है और यहाँ पर आप क्योंकि normal goods की जब price बढ़ती है तो consumer उसको afford नहीं कर सकता है तो consumer उसके demand को क्या करेगा generally sum करेगा और जब price low होगी एडिडास के जूटे सोड़े सस्ते मिल जाए रिबोक के सूज आपको सस्ते मिलने लग जाए price down हो तो देखिए आप इस शोरूम में फड़ा फड़ भाग करके जाएंगे उसको ले लेंगे तो demand का हो जाएगी आपकी बढ़ जाएगी तो यहाँ पर तो low of demand applicable है यहाँ जो है low of demand कहता ही है क्या कि अगर commodity का price increase हो रहा है तो उसकी demand जो है decrease हो जाती है और price अगर decrease हो तो demand increase हो जाती है commodity की price और उसकी demand में जब inverse relation होता है और generally आपको अपने आसपास और generally हर चीज में लबब लबब आपको यह देखने को मिलता है कि price of commodity और उसके demand की बीच में जो relation होता है वो relation आपका वो inverse relation आपका रहता है ठीक है जी? clear है? तो यह आपका normal goods के अंदर तो low of demand applicable रहता और generally आप अपने आसपास जो goods देखेंगे उसमें आपको चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे अब हम यहाँ पर बात करते हैं घटिया वस्तू अब घटिया वस्तू क्या होता है कि अब आप बोलोगे सर कोई भला घटिया वस्तू वो consume करेगा जी बिलकुल करते हैं घटिया वस्तू मलब inferior goods का consumption घटिया फिर आप इसको इब जीया जाना जा जाता है तो मैं बात करना है किते हैं है सब क्या दो नोगे महा घटिया वास अ महां घडियावस्तु आपको इतना घडियापन में इतना महान है अगर ये वस्तु तो फिर टूर्शक नहीं करेगा जो जो गिआण गूड्स होती है नहीं जिनलिक कंजूमर अपने इच्छा सब का कंजंज करता है वह कंजूमर के कही नहीं मजबूरी होती है इसका मतलब इस के consumers होते हैं, वो काफे low level of income के होते हैं, या फिर below the poverty line होते हैं, जो बिलकूल गरीबी रेखा से भी नीचे है, जो अपने लिए basic चीजों के जो है, अपना basic requirement भी fulfill नहीं कर पा रहे हैं, उन वो लोगों को इस पर depend होना पड़ जाता है, given goods के उपर, जिनके आयका इस्तर बहुत कम है, जो किसी तरीके से दो वक्त का खाना जुटा पाने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं, उनको finally किस पर depend होना पड़ जाता है, given goods तो हो जाना पड़ता है, तो कहीं न कहीं normal goods तो भया, यह आपकी तो इच्छा होती है, यह आपकी मजबूरी होती है, यह तो आपके consumer हो, तो कहीं न कहीं आपके अपनी है, कि मजबूर यह इसका पंजम्शन कर रहे हो, इसके बारे में भी आपको पहले थोड़ा समझना होगा, हर चीज कर रहे हैं, समझते हो आगे बढ़ेंगे, तो clarity आएगी, patience के साथ में बच्चे कई बार YouTube पर नहीं भी पड़ पाते हैं एप का फाइदा होता है, कि एप में हर बच्चा patience के साथ में चीजों को screen कट रही है, इस screen तो अभी तो पूरा पूरा शो हो रहा है, जो मैं देख पा रहा हूं सामने, चलिए, वो साथ हाँ, पीछे वाले में कट रहा होगा, तो उसको मैं ठीक कर लूँगा, तो generally YouTube पे दे तो महा घटिया वस्तू, अब generally तो मजबूरी है, तो महा घटिया वस्तू का consumption वो लोग कर रहे हैं, जिनकी income का level क्या है, काफी जादा low है, अब ऐसे लोगों को साथ में देखने को ये मिलता है, कि price अगर बढ़ गया, price और मैं demand की बात कर रहा हूं, तो demand भी बढ़ जाता ह है, ठीक है, और price जैसे ही कम हुआ, तो demand भी कम हो जाता है, तो यहाँ price और demand की बीच में positive relation पाय जाता है, clear है, यहाँ पर low of demand applicable नहीं है, यह exception हो गया, low of demand का given goods, क्योंकि इसकी price increase होने से demand consumer बढ़ाता है, price कम होने से demand कम होता है, अब सवाल यह है, कि sir, ऐसा कैसे possible है, एक तो आवस्त, एक तो महा गठी आवस्तू, उसके बाद आप कहरे हो, कीमत बढ़ेगे तो लोग उसको उल्टा ज्यादा खरीदेंगे, ऐसे कैसे मुम्किन, ऐसे कैसे possible हो सकता है, चलिए, मैं इसको आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, देखिएगा, एक example से समझते हैं, मान आपके पास में सरफ 20 रुपए है, और आज आप अपने पूरे दिन का आप बेसिकली खाने का खर्चा इससे आफोड करोगे, तो आप जो है गेहूं की रोटी, या फिर आप बास्मती चावल तो आप कंस्यूम नहीं कर सकते हो, तो आप बाजरे की रोटी से अपना आज का 20 रुपए किलो है, तो आपने सोचा कि सबजी तो आनी सकती है, या फिर बाजरा 15 रुपए किलो रख लीजी, आप कोई दिक्कत नहीं, क्यूंकि मुझे पता है, आप बोलो के सरफ सरफ रोटी रोटी तो खाएगा नहीं, तो आप 20 रुपए के इंकम में बास्मती चावल लिए आएगा तो बताओ फिर वो खाएगा किसमें, गहूं लिए आएगा तो फिर किसमें खाएगा, तो उस बिचारी के मजबूर ये इंकम इतना कम है उसका, तभी तो उसको गिफन पे जाना पड़ेगा, अब वो बिचारा क्या करेगा, कि वो 20 रुपए इंकम में से वो को चपाती को वेजिटेबल के साथ में कंजियूम किया जाए, लेकिन जैसे ही इसकी बाजरे की प्राइज 15 रुपए से बढ़ करकर के, बाजरे की प्राइज अगर उसके पास पे 20 रुपए हो गई, इसकी कीमत बढ़ गई, अब एक बात बताओ आओ आप मुझे, बाजरे की प्राइज जो है 15 से 18 रुपए हो गई, अठार रुपए पर केजी हो गया, प्राइज इसका बढ़ गया, अब एकबा बताएज कि प्राइज बढ़ जाने की वज़े से, कंस्यूमर ये बोल सकता है, जो इतनी कम इनकम है, बाजरे कीमत बढ़ रही है, मैं वीट बाई कर लूँगा, अगर वो उसको कर सकता था तो उसको पहले कर लेता, वो बाजरे कर सकता था वीट, तो वो तो इनिशली कर लेता, पहले ही कर लेता, वो बाजरे के प्राइज के बढ़ जाने से इतना कम जिसकी इनकम है, वो दूसरे तरफ सब्सिटूट मार ही नहीं सक करना तो लास्ट मजबूरी होती है सां करना कंजूमर सबसे पहले प्राइस बढ़ जाने से कहीं वाफिल नहीं गांपिस इनकम आप परिवार का ले भी आएगा उससे वह वह सिर्क नहीं हो सकता यह तो अब वह लेकिन उसको 1 kg चीटो नीड रहते हैं अपने परिवार का पालन पोश्चिन करने के लिए तो वह क्या करेगा वह तीन रुपए जो पांच रुपए था ना वेजी टेवल वेजी टेवल के ऊपर क्या करेगा सोचेगा या वेजी टेवल रहने देते हैं नमक के साथ ही रोटी खा ले weegeटेवल से 3 रुपए इसमें डाल देगा और उसके पास में 18 रुपए हो गया लेकिन वेजी टेवल के लिए इसके总ने मचे दो रुपए अब जब गरेक कि लिए दो रुपह blinking बचेतbench के लिए-जब वेजी टेबल में कमी आएगी, तो कहीं न कहीं, वो जो है परिवार का पाल्म पोशन जिस हिसाब से वो कल कर पा रहा था, वो आज नहीं कर पाए, क्योंकि इस पर सब्जी नहीं है, तो उसकी रिकवरी के लिए क्या करेगा, इस दो रुबे को भी कुछ तो आना नहीं, तो चलो भीय मार्केट से ले आएगा, इसलिए कहते हैं कि गिफन गुस के केसिस में, अगर कम्मिडिटी की प्राइस बढ़ जाती है, तो कंजुमर सब्स्टिट्यूट की तरफ शिफ्ट नहीं हो सकता है, कंजुमर को उतने कौंडिटी तो बाई करने ही पड़ेगी, लेकिन पैसा जब गुस के केसिस में, इस चीश को जराब समझेगा, ठीक है, और दूसरी बात, आप इस बात को समझेगा, कि प्राइस अगर इसके डिकरीज होगी, प्राइस अगर इसके कम होगी, चलिए जी, अब एक्जामपल लेते हैं, प्राइस को कम करके दिखाता हूँ मैं आपको यहा अगर आप देखें, 20 रुपे की इंकम में, अभी तक आप यही प्लान कर रहे थे, 15 रुपे का आपका 15 रुपे पर केजी आपका बाजरा था, और 5 रुपे का आप वेजी टेबल ले रहे थे, अब बाजरा की प्राइस क्या होई, फॉल हो गई, अब यह 10 रुपे हो गया, तो जाहिएर से बात है, कि आपको ए 1केजी कहां से मिल जाएगा? 10 रुपे में मिल जाएगा, आपको पहले 1केजी ले थे ना, भी 1केजी ले थे, तो आपको तसे मिल रुपे बाजरा थे, तो कितने रुपे बचए आपके? आपके पास तस mosquitoes बहे बच़ए जिको आप इसने कॉनिडे लेने की नेड़ आपको नहीं है इसलिए आप बन केजी ना लेकर करके कुछ 800-700 ग्राम लोग तो क्या समय में आया कि प्राइस जैसे ही इसका क्या हुआ प्राइस जैसे ही इसका फॉल वा तो इसकी डिमांड क्या कर दे आपने कम कर दी वहाँ एक्जाम्प्ल आपको गिसफन गूट्स का एक्जामप्ल की बड़ा कठिन बच्चक ली समझेना हो जाता है कि यूlungs की प्राइस इंक्रीज होती जो इसकी डिमांड क्यों बढ़ जाती है और गिसम गूट्स की प्राइस और इतनी जल्दी से आपका करना वो थोड़ा सा जो है वो मुश्किल है कि आप इस तरीके से कोर्स को तो चलो ठीक है आप इस बात को भी समझे है कोर्स को तो अगर मैं पिछले लास्ट वन वीक में भी तेजी से अगर मैं कवर करवा दूँ तो कोर्स तो खर कहने की बात है कोर्स पूरा हो जाएगा लेकिन आप खुर बताइए कि आप उसको क्या याद कर पाओगे उसको मैंनेज कर पाओगे नहीं कर पाओगे इसलिए कोर्स की स्पीड एक एक जैसी रह है एंड तक तो उससे क्या होता है बच्चा सही तरीकिस इसको सीक्वेंस में पड़ पाता है तो कोशिश करेंगे कि आपकी जो बैचिस को वो इस वीक नहीं तो नेक्स्ट वीक से रेगुलर फिर ले आए जिससे कि आपके कोर्स को जल्दी से और ताइम से पहले कवर कर लि पर मॉर्णिंग में मेरा स्क्राट फ्री रहता है तो मैं इसमें आपको जो है रागुलर बेस्ट पर क्लासिस दे सकता हूँ पर केजी आपका बाजरा है 20 रुपए आपकी इंकम है जिसको आप जो है बाजरा बाई करेंगे तो पंदरा रुपए और पांच रुपए आप अधर गूर्ट वजीटेबल ले रहे हैं लेकिन जैसी बाजरा सस्ता हो जाएगा 10 रुपए हो जाएगा तो आपको तो एक ख तो बचे का दूसरी तरफ आप लेकर जाओगे, फटाफट भागोगे, अच्छी चीज खाने का बड़े जिन से बन कर रहा था, सबजी उपजी, आप महाँ पर जाओगे, जब जाओगे तो आपकी जो calories है, आपकी जो need है, वो दूसरी तरफ से fulfill हो रही है, और as a restaurant consumer आप तो चीजों से अपनी अवस्ताव पूरा का निगोशिश करेंगे, तो वहाँ से हो रही है, तो यहाँ पर इतनी need नहीं रहे जाएगे, तो यहाँ से आप demand क्या करोगे, और कम करोगे, थोड़ा पैसा और बचे का उसको वहाँ पर आप ले जाओगे, तो इसकी demand आप क्या कर द करेंगेगा, यहाँ पर law of demand applicable होता है, और यह acceptance है, law of demand का यहाँ पर law of demand applicable नहीं होता है, मेरी बात समझे, तो आपका normal goods, एक आपका different goods हो गया, अब बात करते हैं हम budget line की फिर से, budget line को already हम last class अच्छे से समझ चुके, sequence में पढ़ते जाए, अगर कोई बच्चा बीच में classes जिन आप cover करके आए, क्योंकि अगले class आपके पिछले class पर dependent रहेगी, 100% depend रहेगा, यह धानक नाप, भाइदर समझने के लिए, पीछे के class देखना पड़ेगा, budget line हो लिए में आपका समझा चुका हूँ, अब मैं उसके आगे की बात करूँगा, देखेगा, एक बजेट लाइन बना रहा हूँ, यह origin है, y-axis है, x-axis है, और यह इसका price हो गया, और दो type की goods लेते हैं यहाँ पर, एक goods y हो गया, और एक goods x हो गया, ठीक है, बहुत goods are normal goods, मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर आपको तक ही बता रहें, बहुत goods are normal goods, ठीक है जी, दोनों goods normal है, तो दोनों में किसी की भी price बढ़ेगी, तो उसकी demand कम हो जाएगी, प्राइस कम हो गया, तो उसकी demand बढ़ जाएगी, एक बनाते है, budget line, यह जी, budget line, red color select कर रहा है, क्योंकि यह boundary है, यह बताता है कि इससे बाहर आप नहीं जा सकते हो, इसके उपर रह सकते हो, इसके अंदर काम कर सकते हो, जनरली budget line को मैं represent कर रहा हूँ, A, B से, एक बाहर बताओ आप, कि X commodity की price अगर fall होगी, X goods की price, goods किसकी बात कर रहा हूँ मैं, X की, अगर इसकी price, चले मैं, consumer की income की ही बात कर लेते हैं, दोनों की बात कर रहे हैं, one by one कर रहे, income, मेरी income जो है, अगर वो बढ़ जाए, तो आप बताए, मैं किस की demand जादा करूँगा, X की demand जादा करूँगा, या goods, Y की demand जादा करूँगा, या मेरी I बढ़ने से मैं दोनों चीज़ों की demand जादा कर सकता हूँ, यह बताए, तो मेरी income बढ़ेगी, तो मैं दोनों ही goods की demand क्या करूँगा, जादा कर सकता हूँ, तो दोनों की डिमांड जब भी income में चेंज आता है ना इसको money income कहते हैं क्या जैसे मेरी income पहले जहां माल example की समझाने के लिए परपसी बोल रहा हूँ जो income पहले मेरी 20 रुपए थी अब मेरी income वहां से कितनी हो रही है अब मेरी income वहां से 25 रुपए हो रही है इस तरीके के income को हम क्या कहते हैं इस तरीके की income को हम money income कहते हैं दो चीजे होती है एक money income होती है और एक real income होती है आपको पहले समझना होगा कि money income किसे कहते हैं ठीके अब आपको ये भी समझना होगा कि real income क्या होता है real income किसे कहते हैं तो real income में क्या होता है जैसे माल लो कोई चीज मेरे पास में एक एपल है 50 रुपीज पर केजी है ये एपल ठीक है जी 50 रुपए का एक किलो आपका सेब है और आप इस पर 50 रुपए खर्च करते हो तो आप इससे कितनी quantity ला पाओगे आप इससे 1 kg की quantity ला पाओगे लेकिन जैसे ही ये एपल का प्राइस जो है वो फॉल हो जाए ये एपल 25 रुपए पर केजी हो जाए तो अब आप उतने ही पैसे में कितनी quantity ला पाओगे अब आप उतने ही पैसे में 2 kg ला पाओगे तो जो आपकी खरीदने की ताकत बढ़ गई पर्चेसिंग पावर बढ़ गई ये जो पर्चेसिंग पावर आपकी बढ़ी है ये पर्चेसिंग पावर जो आपके प्लस हुई है इसको हम बोलते है real income या purchasing power बात एक ही ओती है clear है तो एक जब आपकी salary in cash के फ़र में बढ़ती है तो उसको हम money income कहेंगे और चीजें सस्ती होने के विए से आपकी खरीदने की समता बढ़ती है उसको हम real income कहेंगे तो आपको money income और real income के बीच में difference इलकुल clear और साफ होना चाहिए चलिए अब मैं बात कर रहा हूं क्या मैं कह रहा हूं कि मेरी income बढ़ गई है मैं बात अभी समय इसकी कर रहा हूं ठीक है जी तो मेरी income अगर बढ़ जाएगी मेरी money income बढ़ गई तो जाएड सी बात है मेरा budget line इसमें क्या होगा राइट वर्ड सिफ्ट हो जाएगा यह धानतना बजट लाइन क्या होगा राइट वर्ड पैलल सिफ्ट कर देना आप है तो पहले पहले क्या कोडिंग के गर में बात करूं तो पहले आपका जो है पहले आप consumer पहले आप कहा थे consumer equilibrium में पहले आप माले जा आप यहां consumer equilibrium में थे यह point आपका equilibrium कहा होता है मैं और बता चुका हूँ जहां पर budget line difference कर्ण टेंजेंट होता है तो पहले आप यहां पर equilibrium में थे लेकिन जैसे ही जैसे ही आपकी income बढ़ जाएगी तो आपकी budget line राइट पर सिक्ट हो जाती है यह इस चीज की तरफ इशारा करता है कि आपका सरफ एक ही गुर्ष को खईदने की शक्ती शम्ता नहीं बढ़ रही है दोनों की शम्ता बढ़ रही है तो आप नए budget line पर नया difference करवा आपका आएगा जो थोड़ा सा उपर की तरफ होगा जो बताएगा कि आपका x का भी आप जो है x की भी demand आप जादा कर सकते हो आप x की भी demand जादा कर सकते हो और आप y की भी demand जादा कर सकते हो तो जहां पहले आप x और y की demand कर रहेते जहां पहले आप y यह आपका y ह और ये आपका यहाँ पर X है अब वहाँ पर आपके पास में income बढ़ने से Y1 और आप X1 पर आगे दोनों का आप दिवान बढ़ाओगे इवन आपकी income फिर से और बढ़ जाए income फिर से अगर आपकी और बढ़ जाए मान लिजी तो यहाँ पर फिर से आप जो है आप इस तरीके से अब नया आपका equilibrium पॉइंट आएगा वो नया equilibrium पॉइंट आपका यह आजाएगा जो कि आपका यह तो E था यह E1 है चलिए यह E2 है और यह E3 है क्योंकि budget line और इन डिफरेंस का जब tangent होता है उसी situation में क्या होता है consumer equilibrium में आता है तो यहाँ अगर income में change आएगा तो इस तरीके से equilibrium में भी change आता चला जाएगा ठीक है और इन पॉइंटों को अगर आप आपस में connect कर दें इन पॉइंटों को अगर आप आपस में जोड़ दें तो यह आपका क्या बना देगा यह आपका बना देगा इन पॉइंटों को आपस में जोड़ दें उच्छी क्लियर है तो यह आपका income consumption कर बन गया यह क्या हो गया आपका यह आपका हो गया income consumption गार्व चीक है पता लगा पहले आपका income consumption कर किसे कहते हैं income का consumption आप कर रहे हो नै income बढ़ रहा सा consumption कर रहे हैं तो यह क्या हो गया इस curve को जो यह आपका orange color में गया है इसको income consumption curve करते हैं तो इस तरीके से अगर consumer की income में change आएगा तो उसके equilibrium में इस तरीके change देखने को आपको मिलेंगे ठीक है जी clear है अब सवाल यह आता है कि अगर consumer के price में अगर देखने को अगर चेंज देखने को मिला अगर आपका consumer का price की बात करते हैं चलिए इस नहां पर आप देखेगा हां जी तो यह एक मैं कर बना रहा हूं मैं बता रहा हूं कि price में chain आने से क्या chain देखने को मिलेगा यह origin है x axis है और यह मेरे पास में क्या है y axis है और यह अगर आप देखें तो यह आपके पास में goods y है और आपका जो है goods x यह हो गया बहुत goods are normal goods है ठीक है मैं लेग देता हूं फिर भी यहां पर both goods are normal goods ठीक है और एक इसके अपने बजट लाइन भी होगी दोनों goods को purchase करने के consumer की अपनी चमता है अपनी ताकत है ठीक है जी अब आप यहां पर देखेंगे कि यह लाइन है तो इसका नाम a b है अब एक बताओ अगर प्राइस जो है अगर प्राइस की मैं बात करूं वह एक्स की प्राइस अगर फॉल हो जाए तो डिमांड किसकी बढ़ेगी बताइए वाई की डिमांड तो नहीं बढ़ जाएगी ना अगर एक्स की कीमत गिरेगी तो जहर सी बात है आप एक्स की डिमांड ज्यादा करोगे तो आप एक्स की ही डिमांड ज्यादा करोगे त आप दोनों good侍 कि demand को आप बढ़ा रहे हो जबकि X की price कम होई है तो तुरफ X की demand बढ़े गी न, Y की demand में तो कोई फरक पड़ेगा नहीं, तो इसलिए यहाँ पर पहला line नहीं होता है, ये, A to X तो उत्र ही रहेगा, आप बस इसको, कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर कर सकत है ठीक है जी और आपके पास में एक नया बजट लाइन क्योंकि वो तो दिमांड इतनी रहेगी आपके पास में वाई की लेकिन एक्स क्या आपके बढ़ जाएगी तो अब आप एक्स की खरीदने की शंता एक्स को आप जाधा बाई कर सकते हो किसकी विए से disorders कुलिन के लिए निकमय Batt auf लाव अब ठ्विथा निक्गों का होता है कि अगर एक्स की प्रइस कम होगी तो भाइ करने की चम्ता खरिदने की capacity आपकी क्या हो जाएगी increase हो जाएगी तो यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर आप किस तरीके से इसको ड्रोग करेंगे तो सबसे पहले बजट लाइन एबी पर अगर आप देखें तो कंजूमर एक लिए में होगा यहां टैंजेंट है यह एवन चीक है और यहां पर अगर आप देखते हैं अगर नॉर्मल गूट्स है तो इसकी प्राइस फॉल होगी तो कंजूमर इसकी डिमांड को बढ़ाएगा तो इसकी बज जाएगे इस तरीके से आप जो है इसकी डिमांड आप इस तरीके से इसकी डिमांड जो है वो पहले से जाद हो जाएगी जहां पर आप इतनी डिमांड कर पा रहे थे अब इसकी डिमांड आप उससे जादा कर पाओगे और यहां पर इस लाइन को अगर आप एड़ करोगे ये line आपने draw करा है इस line को हम क्या बोलते हैं इसको हम बोलते हैं price consumption price कम हुआ ना उसको consumption कर रहे हैं consumption कर जिसको pcc बोलते हैं ठीक है ना तो income i income consumption कर क्या होता है पता लगा आपको icc अब price प्राइज करता है यह आपका प्राइज कर्व होता है क्लियर जी कोई डाउट सब्सक्राइब को आया कोई डाउट है तो पूछिए अब चलिए यह तो नॉमल गुट्स केस्ता अगर अमाली जी गिफन गुट्स होता तो क्या होता आपको एक्जाम में न क्या है कि अगर आपने डाइग्राम करेक्ट बना दिया अच्छे से बना दिया बहुत अच्छे तक से प्रजेंटेशन दे दे और उसी डाइग्राम को आपने बस एक्स्प्लेइन कर दिया कि आपने बजट लाइन आपका एबी से एबी बन कैसे हुआ आपका एक graph है जिसमें आप horizon यह horizon हो गया यह x axis हो गया यह y axis हो गया और y axis पर हम जो है goods y को represent कर रहे हैं और x axis पर हम जो है goods x को represent कर रहे हैं ठीक है और a b एक budget line है यह बी एक budget line है यह सारी बात आप लिखेंगे और goods x आपके पास में इस पर गिफन गूर्स है एक्स क्या है इस पर गिफन गूर्स है आपका ठीक है तो x की price increase होने से x की जो price है वो बढ़ने से गिफन गूर्स में तो positive relation होता है तो जो x की demand है एक्स की जो demand है वो क्या होगी वो बढ़ेगी clear है समझे यह नहीं समझे अगर x की price बढ़ती है क्यों गिफन गूर्स है भाई वो तो आपका inferior में होता ना क्या कि price कम होई थी तो यह आपका budget line आपका आगे से प्रुजाया उ ठीके लेकिन यहां पर अगर आप देखेंगे प्राइस बढ़ेगा तो उसकी जो है इसको x को एक्स को तो वह buy कम कर सकता है तो budget line इस बार आगे नहीं जाएगा इस बार budget line क्या होगा यह पीछी आ जाएगा budget line इस बात को समझे जराब budget line क्या होगा आपका budget line आपका AB से AB 1 हो जाएगा क्योंकि जो चीज पहले 20 रुपे की थी अगर वो आप 40 रुपेगा हो जाएगा तो जो आपकी रियल इंकम है वो आपकी आप कम हो जाएगी आप उसको आदा किलो लापाऊगे ज्यादा ही लापाऊगे तो budget line आप आगे जाने का मतलब क्या होता है अब मैं अपने उसी income मे इसको जादा खरीद सकता हूँ लेकिन जब price वो तो जब होगा जब price कम होगा अज्य जब price बढ़ जाए तो इसका मतलब यह होता है कि अब मैं उतने income में इसको 1947 कम खरीद सकता हूँ की तरक करेंगा तो पहले वाले की बात करें आप पहले अगर एक्लिप्रियम यह कर रहे थे यह आपका एप फॉइंट था तो बताईइ मृड़ु से डिमांड क्या पर होगे मृप प्राइद अगर गिफन गुट्स की बढ़ गई तो डिमांड क्या करोगे आप डिमांड तो आप इसका एक्स का आप बढ़ाओगी चीक है न क्या है मारे पास में गिफन गुट्स है यह बास तो में आपको आई नहीं है क्लियर जी कोई डाउट है तो पूछे कोई डाउट है तो देख लो समझ लो क्लियर जी चलिए गिफन गुट्स केस अभी एक सिकिंड के लिए इसको होड़ करें ठीक है ना ताले जो कोशिन है सो हम क्लिक कम्प्लीट कर लेते हैं कोशिन कहता है कि डिफन गुट्स का अभी होड़ करें पहले स्कॉशिंग को कम्प्लीट करते हैं फिर गिफन गुट्स पर दवारा हूं अभी कोशिंग कहता हमारा एक्स्प्लीन दा कंजूमर से लिए यूजिंग इंडिफरेंस का डिसकर अफ्ट अफ्राइज अफ्राइ है कि लिए इंकम से क्या होगा बज़र लाइन आगे बढ़ेगा इंकम इंक्रीज होने से और यह क्या है प्राइज इफेक्ट है इन केस आप नामल गुद्स दोनों बहुत पूर्ट सार्वें नामल गुद्स क्लियर जी चलिए अभी उसको लेकर आएंगे चलिए देखिएगा बच्चे डाउट कूछ रहें इसको पर कौन सा इस पर हां जी अब मैं कौन सा केस्ट डिस्कस कर रहा हूं उसी बात को चलिए मैं एक्सप्लेइन करी देता हूं कुई आप पर लगातार उसमें कौरी आ रही है तो उस बात को मैं एक्सप्लेइन कर देता हूं फिर आगे बढ़ेंगे है ना यह तो आपके मन में उस सवाल रहेगा देखिएगा एक ग्राफ बनाते हैं यह मेरा ओरिजन है एक एक्स एक्सी से जो कि गुट्स एक्स को रिपर्जेंट कर रहा है और एक वाई एक्सी से जो कि गुट्स वाई को रिपर्जेंट कर रहा है और यह वाई हो गया और यह एक्स हो गया अब यहाँ पर मेरा एक अपना बजेट लाइन है जो बजट लाइन का है मेरे पास में A B है चीक है जी A B बजट लाइन है अगर प्राइज इसकी फॉल होगी X की तो वो एक अलग बात है मैं क्या कर सकता हूँ और एक अलग बात है मैं क्या करूँगा दोनों चीज़ें अलग अलग है तो सबसे पहले X की प्राइज अगर फॉल हो गई तो यहां पर गुड्स X है X की प्राइज फॉल होगी तो मैं X को पहले से ज़्यादा अपनी गिवन इंकम से अफोर्ड कर सकता हूँ मेरे बजट लाइन मताता है मैं क्या कर सकता हूँ वो मेरा बजले मताता है तो मैं पहले से ज़्यादा एक्स को बाई कर सकता हूँ इस बात को पहले आप समझेए तल यह चीज क्लियर होई बजट लाइन आगे क्यों गया पहले यहां पर क्लियर टी दीजिये आप पहले का कुटिंग तो हमारे पास में यह हो गया कंजूमर एक क्लियर है और इनल सिचुएशन इवल हाँ बताईए जैसी एक्स की प्राइस फॉल होगी तो मैं एक्स को अपने गिवन इंकम में पहले से ज़्यादा बाई कर सकता हूँ तो यहां पर इसलिए बचेट लाइन मेरा आगे चला जाएगा यह बताएगा कि उसी इंकम में यह ताले से ज़्यादा एक्स ले सकता है लेकिन अगर गिफन गूर्स है और मेरी प्राइस फॉल हुई तो डिमांड क्या होगी डिमांड बढ़ेगी या डिमांड गटेगी रिमांड दो यहां पर कम होगी फॉज़िट दिमांड कम होगी तो इसलिए आप यहां यहां नहीं आप्ट ढोपर गिफण गूर्स है अगर आपके उसको खरी सकते होगे नहीं इसको डिमांड क्या करता हो जबाग कि इस्को डिमांड कर दोगे कम तो इमान कम करने के लिए पीछे जाओंगे तरी तो इमान कम होती ह yellow ऐना तो डिमान आप कि क्या हो जाएगी अब यहां पर इसके देमान पहले पिछे से कम हो जाएगी और वाइ बढ़ जाएगा मैंने आपको आप कि जब गीफन गुर्स की प्राइस कम होती है तो आप दूसरी गुर्स की डिमांड करने लग जाते हो इसकी डिमांड कज़स्चार मियूस ओर वो यहां पर जो इंकम आपके कंज्मशन कर आगर माननी यह चलिए और इसकी इंकम को मैं कम कर और प्राइस कम कर देता हूं तो ख़िदने की कैपिसिटी आपकी पहले से और ज्यादा हो जाएगी तो लेकिन आप क्या करोगे इसकी डिमांड को पहले से कम करोगे तो यह आपका पीछे चला जाए चतो पुझ इस तरीके से कर बनता है आपका यह पॉइंट यह पॉइंट इन्ती सवल प्राइस पूररे का जाता है विए पॉइस Annual 금 करना यह तो आपको यह ड्रो करना होगा कि क्लियरे जी कोई डाउट अब बताइए अब आपको समझ में आया यह जिफन गुट्स वाला फिर अपने सवाल पर लॉट करके चलूंगा पीछे वापस कि अब तो अब आपको बहुत कुछ पता लग गए हैं अब में चप्टर कंप्लीट करने में बस एक क्लास का टाइम लगेगा नेक्स क्लास और यह चप्टर मारा मेंड़ अप हो जाएगा लेकिन अभी जो कोशिण अब आप बताए जड़ा क्या कोशिण दा मेरा एक्स्प्लें कंजूमर एक्लिविरियम यूजिंग दा इंडिफरेंस का यह बात लास प्रसमें आगी थे आपको कि क्यो इंडिफरेंस कर प्यों बजेट लाइन पर बनाया जा रहा है बार बार बा प्राम में सुच्वेशन मेंशन नहीं हो तो आप नॉर्मल गूट वाला बस एक सिंगर में आपके आ सकते हो चीक है कि आप जो है उसमें आपका जो है बज़ेट लाइन किस ते किसा आपका सिफ्ट होगा तो आंसर देखी क्या कह रहा है यह ओल्यडी हमने लास्ट प्लास पे हमने इस बज़ेट लाइन समझाता बज़ेट लाइन समझने के बाद हमने यह पहला कोश्न गंप्रिट वा ता इसी में दूसरा कोश्न अटैच्छ है वो यह रहा आपका यहां पर देखेगा प्राइज में छीज़ आने से क्या फरक पड़ता है जैसे ह clear है तो आपका कुछ इस तरीके से income consumption करव आपका बन जाता है और दूसरी बात जब आपके income में चेंज आता है तो आपका पैले सिप्ट होता बजेट लाइन और इस तरगे से दोनों का ही आपका क्या करोगे आप दोनों की डिमांड को आप बढ़ाओगे और इस तरगे से आपके पास में income consumption कर बनता है तेरे बास समझे नॉर्मल गुर्स के केस में तो क्या होता जब प्राइस कम होगा तो नॉर्मल गुर्स की डिमांड बढ़ाओगे इबन दूसरी गुर्स की तरफ पैसे भी चाहोगे इसमें लगा दो अगर अभी इस एडिरास के जूता हजार बे में आ जाए तो भली आपके लिए बड़े इसे जादा करोगी करोगी जहां पर पहले आप इतना ले रहे थे आब किया करोगी आप अब इतना लोगे बर दूसरे का आप क्या कर दोगे कम कर दोगे इस वैह नॉर्मल का था यह इंकम करता तो इन्हीब आटों को आपको बताना है और यहीए पर आपका क्या कBy चान अ है नहीं पर आपका टॉपिक ये बुरा फिरिश हो जाता है बताए पहले यहां तक समझ माया अब लास्ट टाइम हाँ जी अब आप मुझे बताएंगे जो डाउट है आपके यहां से डाउनलोड नहीं हो रहा है यह तो आपने काजल को एक बार कांटेक्ट कर लीजिए क्योंकि नोट जो भी मैं पढ़ा रहा हूं उस साथ साथ लगाती जा रही है और आपकाजल को आपको काणटेक्ट कर लीजिएगा ठीक है मैं आप्शण डे दूँगा ताकि वह डाउनलोड आप खर पाऊ कि किसी बच्छे कोई डाउट तरह एकजाम में कैसे रिपरेजेंट करेंगे ताफी एक्ट देखेगा एक्जाम कैसे रिपर्जन करें गे एकटा जैसे यह स्वालुशन है फेन टोय सिस्षिप के यह विए एक्जाम और आपको ये कंटेंट आपको ये सिर्फ यह आला काम करना है यह वही चीज़ें जो मैंने बताई है उसी को यह रिपीट कर रहा है तो वह आपको यहां पर बताता तो आपको सौंज में यहां बता सभी तरी के दिखाया थाकि आपको भी बनाना आज आज़ाए डायग्राम काइदल जो कि एप इंस्टॉल करने के बाद आपको कॉल करती है आपके नंबर होगा ना कॉंटेंट नंबर जब आपने कोर्स बाइक करा होगा तो सबस्ते पहले उनका कॉल बैक आया होगा और और पूछी भाई कोई डाउट कोई कोई कोईरी जी जी का मत्ता होता है गटिया वस्तू गटिया वलब की जिफन गूर्स यह गिफन गूर्स होता है सच्चिन अरूड़ा यहां पर रिक्वेश्मेंस शो होनी रहा आपका है हेंट्रेश हाँ सच्चिन बोलिए हलो सेर मेरा ही डाउट था कि सिर्फ हम नॉर्मल गूर्स का ही देरे आंसर में गिफन का नहीं बनाएंगे नहीं अगर वो गिफन का मैंने समझा इसलिए दिया कई बार क्या होता है स्पेसिफिक मेंशन कर देता है अलग से कोशन कि अगर गिफन गूर्स के प्राइज में चेंज आता है तो इंकम कंजम्शन कर पर उसको ड्रो करो तो बता दिया मैंने के अलग से आपको लेकिन आपको अगर मैंस कुछ कुछ भी मैंशन नहीं तो सिर्फ आप नॉर्म गुर्फवाला बना गए छोड़ दो ठीक है सर थेंक यू अग्यू अग्यू कि यहां तो बिल्कुल क्लियर है आपको माइक्रो एकनॉमिक्स आपका कंपल्सरी सब्जेक्ट है यह ऑप्शनल नहीं है इस चीज का ध्यान रखना है आपको और आपको अपने क्लास मेट्स को भी बताना है और फीड़बैक ज़रा आप दें कि क्लासिस कैसी लग रही है क्या कोई पॉलम आ रही है कहां पर क्या इ सब्सक्राइब फीड़बैक दें ताकि मैं ठीक कुछ कर्रेक्शन कर पाऊं कुछ खामियां तो बताएं तो बताइए मैं कोशिश कर रहा है छोड़ी बाते भी बताके चलू मैं कोशिश कर रहा हूं कि अगर आपने पीछे बैग्राउंड में पीछे आपने 11 में या फिर 12 में अपने एकनॉमिक्स नहीं भी पड़ी है आपने तब भी उसा कोई इंपक्त देखने को नहीं मिले आपके पर दोपने आए रिपीट लास्ट लाइट लास्ट लाइट कौन से स्लाइट थी जी इस लाइट की बात कर रहे हैं इसमें देखेगा एक मेरा एक गिफन कुर्स है घटिया महां घटिया बस तो अगर इसकी प्राइस कम होती है तो मेरी बजट तो यह सो ज्था खैदने की हो गई है इसको ज्यादा बाइक कर सकता हूं तो बचे लाइन कर सकता है आप क्या करोगे वह इंडिफरेंस इसको पहूं कर रएब आप कर देखे इंपन प्राइस टेंटिंटिंटीं कर बन गया ठीक है जी ए फिर मिलते हैं नेस्ट क्लास में थैंक यू जी थैंक यू सो मच हां जी, very, very good morning dear students, तो आज का कुश्चिन हमारा है, indifference curve में कि हमें यहां पर demand curve का dese ले कूर डेममल गता आख यू ए इन अपर नार्मल गूर्वर, और इन अपर केस लूप जिफन गूर्व, तो जीस कक्शिन आप अपने साहसे स्क्रीन पर देख पा रहे हों, derive the demand curve of a consumer from the price consumption curve. तो price consumption curve से आपको क्या करना है? demand curve का derivation देना है. बड़ा important सवाल है आपका. तो generally in difference curve में आप सबसे पहले आपको कुछ समझनी होगी. उसके बाद मैं वापस theory पर आउँगा, पढ़ूगा और दिखाऊँगा आंसर क्या है? मैं already budget line के बारे में बहुत explain कर चुका हूँ. budget line के बारे में detail में आपको बता चुका हूँ कि budget line होता क्या है? फिर भी एक बार और मैं आपको budget line थोड़ा सा, एक बार और मैं हलका सा आपका repeat कर देता हूँ कि basically budget line किसे कहते हैं? और in difference curve क्या रहता है? देखेगा. उत्तर डिटेल तो discuss नहीं करेंगा, वो आपके पास में वीडियो पड़ी हुए, आप लोग उसको देख लीजिए, बैक अप में जा करके, उसके बाद कोई doubt आता है, तो आपके पास में काजल का number है, आप appointment ले लीजिए और आपके जो doubt है, वो आपका solve हो जाएगा। जो बच्चे, वो student जो की अभी recent में जिन्हों ने बैचेस को join किया है. और बाकी आप उसके बाद भी doubt अगर clear नहीं हुआ, तो मैं आपके साथ में live तो रहता ही हूँ, आप live आकर करके audio की थोरो भी अपनी बात मुस्तक रख सकते हैं, ठीक है, बहुत सारे options आपके पास पे हैं, हाँ जी, देखीगा, तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, question मेरा क्या है, question यह है कि price consumption curve की help से आप demand curve का derivation दे, इसको हम normal goods के case में भी समझेंगे और different goods के case में भी समझेंगे, तो सबसे पहले आईए, इसको हम एक graph कित्रों समस्ते हैं, एक budget line में सबसे पहले आप यहाँ पे draw करेंगी, एक यह जैसे की income consumption curve की help से करना है न आपको, तो फिर आप पहले आप income consumption curve होता क्या है, जैसे कि हम जनरेली last class में आपने क्या सीखा है, last class में हमने यह सीखा है, में, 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 टाइन होगा, टाइन होगा, और यह आपका सेक्सी से और गुट्स वाई है, बजट जो बजट जो बजट जो बजट एम है, एम है, एम है, एम है, एम है, एबी, बजट लाइन, बजट लाइन को देख करके बहुत सा, बजट लाइन, लेक्ट लाइन को बढ़ ही क्यों बना, बजट एम है, बजट लाइन, एम है, एम है, एम है, कि अज़िए और बिजट लाइन का स्लोप क्या होता है शुडूल टे पूरे एक दिन मैंने डिस्कुस्टन सरफ बजट लाइन का पर भी किया था है ठीक है और बजट लाइन कि कि साथ साथ फिर मैंने आप कि अज़िए अरू कि अज़ एक थाँ एक अज़िए और लाइन है और अधोड़ के बार में आप द्रहां तक की जानते हैं और समझते हैं क्या नॉर्मल्य गुट्स कौन सी गुट्स होती हैं नॉर्मल गुट्स वो गुट्स होती हैं जो ब्रैंडिड होते हैं से क्वालिटी काफी अच्छी होती है तो ऐसी गुड्स की अगर मैं डिमांड और ऐसी गुड्स की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो ऐसे गुड्स की कि सर वीडियो लैग हो रही है चैट कि साउंड प्रॉलम अभी भी हैं बताइए जरा साउंड प्रॉलम है किस स्ट्रेंड के साथ में ठीक है देखें जड़ा हां जी तो यहां पर नॉम्म गुड्स एक वह गुड्स होती है जैसे रोलेक्स की वाठ्च हो गई आई डास रीबोग जो ब्रैंडिड होती है तो यहां पर आपका अफ़द्व करेंगे अगर इनकी प्राइस बढ़ेगी तो इनकी डिमांड कम हो जाएगी और प्राइस कम बढ़ने की वज़े से कार्थिक लेट जोइनिंग हुए क्या शुबम लेट जोइन के आपने हाँ जी कार्थिक हाँ नहीं कुछ पूछ रहे हैं चलिए आगे बढ़ रहा हूँ फिर मैं देखो पहले की वीडियो लेग हो रही थी वीडियो नहीं चल रही थी प्लीज रिपीट कर दीजिए ठीक है मैं रिपीट कर देता हूँ हाँ जी देखीगा मैं कोश्चन क्या है हमारा कोश्चन हमारा रहा है प्राइज कंजम्शन करव के हेल्प से डिमांड करव के derivation देना बड़ा important question है तो किस चीज की demand curve बनाना है हमें तो ये मैं mention कर रहा हूँ normal goods का demand curve बनाना है हमें किस की help से price consumption curve की help से अब सवाल ये है कि price consumption curve क्या होता है इसके जवाब आपको पिछली class से मिल चुका है चलिए ये एक आपके पास में एक graph है जिसमें a b budget line है और indifference curve जो budget line पे tangent होता है वो consumer का equilibrium point है बात normal goods की करें तो normal goods के case वो goods होती है जिनकी quality काफी अच्छी होती है जो branded चीज़े है जैसे कि आपका Reebok, Adidas Rolex ये सारी चीज़े क्या है आपके normal goods है ये हर consumer की इच्छा होती है wish होती है कि वो normal goods का consumption करें, normal goods को भी use में लेकर आएं, तो क्या होता है जब price इसके increase हो जाती है तो consumer के budget से वो चीज़ें बाहर चली जाती है और फिर normal goods की demand क्या होती है normal goods की demand जो है वो क्या होंगी वो उसकी demand कम हो जाती है और जैसे ही normal goods की price अगर कम होती है तो वो लोग जो इसको पहले afford नहीं कर पा रहे थे branded चीज़ों को, अब afford कर पाएंगे तो एकदम से लोग इसकी demand करने लग जाते है इसकी demand बढ़ जाती है, तो यहाँ पर basically low of demand इसके follow होता है price increase, demand decrease, price decrease, demand increase inverse relation होता है price और demand के बीच में, यह तो normal goods होता है तो मैं normal goods के case में demand कर बना रहा हूँ यहाँ पर तो अब क्या कर रहे है, मैं X commodity की जो price है इस price को कम कर रहा हूँ अब आप बताए ज़रा, अगर मैं X की price को कम कर दूँ तो consumer क्या Y को ज़्यादा खरी सकता है या X को अब ज़्यादा खरी सकता है बताए X को ज़्यादा consumer खरी सकता है समझ रहे हैं इस चीज़ को clear है न, आप खुछ समझे कि कोई चीज अगर 10 रुपे का एक दरजन है 10 रुपे का बन डरजन है वही चीज अब उसका जो price है वह 10 से गिर करके कितनी हो जाए 5 रुपे हो जाए तो अब अपने उसी 10 रुपे में अब वह अपने उसी 10 रुपे में कितने ले सकता है वो अब वो दो डरजन खरी सकता है न तो जिसकी price कम होगी consumer उसको ज़्यादा खरी सकता है तो इस example को पहले आप समझने की कोशिश करो कि यह हो क्या रहा है मान लिजिए consumer की जो income है मैं यहाँ बता रहा हूँ 10 रुपे इस income को हम क्या बोलते हैं इसको हम बोलते है money income छीक है जी इसको money income बोलते हैं और पहले एक बनाना जो है 10 रुपीस पर डजन था तो पहले कितनी quantity आप ला पाते पहले आप one dozen quantity ला पाते लेकिन अब price जो है इसका क्या हो गया फाइब रुपीस पर डजन हो गया अब आप उसे income में आप कितनी ला पाऊगे आप दो डजन ला पाऊगे तो आपकी purchasing power बढ़ गई ना बोलेंगे और इसको हम वास्तविक आई बोलेंगे तो money income जो आपको पैसे को पॉर्मने जो आपको तंखा मिलती है वो आपकी money income है, मौदरिका आए और वो जो आपकी खरीदने की सक्ति को बताती है, खरीदने की शंटा, आपके स्टेंथ को बताती है वो आपका real income होता है, वो वास्तविक आए आपकी होती है, तो यहाँ पर X community की price अगर आपकी decrease हो जाएगी, तो आपकी purchasing power X की बढ़ जाएगी, आप X को ज्यादा purchase कर सकते हो, Y को ज्यादा purchase नहीं कर सकते हो, example के लिए अगर मान लेजिए, कोई vegetable सस्ता हो गया, तो आप Ferrari car खरी देख सकती बढ़ेगी, तो budget line क्या बताता है, budget line आप क्या करोगे वो नहीं बताता है, बिल्कुल नहीं बताता है, budget line क्या करोगे वो बिल्कुल भी नहीं बताता है, budget line बताता है आप क्या कर सकते हो, समझे, अब आप क्या कर सकते हैं, वो एक अलग बात है, और आप क्या कर सकते हैं यह तो पॉसिबिटीज आपके साथ में कहां तक आप अपने आपको अपनी बुद्धी को आप ले करके जा सकते हो लेकिन आप एक्च्वल में क्या करोगे यह आपका अपना डिस्जिन रहेगा तो बटेट लाइन पॉसिबिटीज को उताता है आप क्या कर सकते हैं यह नहीं कि आप यही करेंगे ठीक है तो जनली आपके पास में एक बटेट लाइन एक्स कॉमडिटी आपके पास में प्राइस पॉल होई तो एक्स जो पहले आपको खईदने की शक्ति आपकी बढ़ जाएगी एक्स को पहले से जादा आप बाई कर सकते हो और अगर यह न क्लियर है जी तो यहां पर आप देखेंगे यह कुछ इस तरीके से आपका एक और आपका आइसी करवा गया जो आपका इटू हो गया ठीक है तो जहां पर पहले आप क्या कर रहे थे पहले आपका यह था आपका इवन अब आप आगे हों यहां पर यह क्या होगे आपका जी एटू यह आपका आइसी वन और यह आपका आइसी टू इस तरीके से आप और भी कुछ कर सकते हैं आप इन पॉइंट्टों को कनेक्ट कर दो जो यह पॉइंट्स आपने कनेक्ट करें हैं इन डिफरेंस कर पका इसी पॉइंट को हम बोलते हैं प्राइस कंजंप्शन कर समझें कि प्राइस कंजंप्शन कर किसे करते हैं यह क्लिर हुआ आपको इन पॉइंट को कनेक्ट कर दो और भी अगर प्राइस इसकी पॉल होती ह प्राइस पॉल होती है तो आप इसको और ज्यादा बाई कर सकती हो तो आपका जो है इन डिफरेंस कर इस चीज का आपका और आगे जाएगा तो यह जो लाइन सारे जोड़ेगी यह क्या होगी आपके Price Conjunction Curve इसको क्या बोलेंगे Price Conjunction Curve जो और पहले पहले डिटेल न बता चुका हूँ अब आपकर सर Price Conjunction Curve से Demand Curve कैसे बनेगा सबस्वारा यह कि Price Conjunction Curve से Demand Curve कैसे बनेगा वाइक्सिस, ओएक्सिस, डिमांड कर बना रहे हो तो बात उसमें बात किसकी की जाती है, प्राइस की, डिमांड कर में बात किसकी होती है, डिमांड कर में बात क्वांटिटी की होती है, तो अगर आप डिमांड कर बना रहे हो, सबसे पहले आप देखेंगे, कि जब price आपके पास है जो point है इससे एक line नीचे लेकर आओ और एक दूसरा point इससे line नीचे लेकर किया हूँ ठीक है मैं कोई एक price माल ले ठाँ पहले price यह था तो initial price अगर यह था तो demand कितनी थी इतनी थी के clear है उसके बाद price क्या वा follow हुआ कि प्राइस एक्स का क्या हुआ मैं एक्स को मिटिक डिमांड कर बना रहा हूं किसका एक्स का बना रहा हूं तो एक्स की प्राइस कम हुई तो फिर एक्स की डिमांड कितनी हुई इतनी आगे चलिगे निमांड इसके यह दूसरा पॉइंट यह हो गया एक पॉइंट पी दिमांड यह हो गई यह क्या हो गया आपका X Community का दिमांड कर्व हो गया तो आप exam में सबसे पहला काम करें देखेगा आप कितना भी ज्यादा लिख लें उससे आपको extra marks मिल जाएगा बिल्कुल भी ऐसा पर सोचेगा आप बिल्कुल exam में जो है एक तो आप पूरा ज्यादा लिखने के चकर में आप पूरे questions को attempt भी नहीं कर पाओगे पूरा लगातार pen चलता रहेगा तब भी आपके questions attempt नहीं हो पाएंगे इसलिए आपको यहीं पर घर पे ही आपको practice करनी पड़ेगी कि क्या answer में था हटाना है और क्या लगाना है क्योंकि answers में कई बार क्या होता है एक ही चीज़ को चार बार repeat कर रहा होता है आप उसको एक बार लिख दोगे बागे तीन बार लिखने के जुरत उसको नहीं है तो सबसे पहले इसमें तो आप उसको इस तरीके से आप diagram बना करको derivation इतना नहीं पड़ता कोई भी आपको यहीं पर पूरे marks मिल जाएंगे exam के अंदर ठीक है और वैसे भी क्या लिखोगे आप उपर यह लिखोगे आप कि आपका starting में a b एक budget line है और आप x community का demand करको derivation कर रहे हैं तो जैसे ही x community की price decrease होगी तो consumer अपने उसी budget से x को जादा खरी सकता है बट y को जादा नहीं खरीच पाएगा इसलिए a से ही budget line start होगी ले और यहां पर आप यह लिखोगे कि पहले budget line a b पर indifference curve ic1 है जो कि tangent e1 point पर है consumer यहां पर equilibrium है अब consumer नए budget line पर क्लिवरियम होने के लिए जहां पर आपका indifference curve tangent होगा तो आप consumer ic2 पर क्लिवरियम में होगा और point e1 और point a2 को connect कर देंगे तो price consumption curve आपका आगया जो कि यह बताता कि different different price पर कैसे कैसे consumption करोगे ठीक है और उसके बाद नीचे अगर आप देखेंगे तो एक आपने price और quantity लिया और जहां पर आपने यह समझा कि आपके पास में एक point P है जो यह बताता है कि op price पर आप कितनी demand कर रहे हो और जैसी price इसकी x community की fall होगी तो अब आप demand आप क्या कर गया यह हमारे पास में demand करवा गया इन्हीं बातों को लिखना है आपको जो आपने diagram में बनाया है इन्हीं बातों को मातर लिख देने से ही आपके answer अच्छे से site हो रहे है इतनी headache मत नहीं जिए जी आप इस बात को ध्यान रखेगा पर आपके 40-50 दिन दूरी है ठीक है 40-50 दिन की दूरी में आप क्या करने वाले हो दिवाली के जो है festival आपके सामने खड़ा है जो कि छोड़ी दिवाली और बड़ी दिवाली और बड़ी दिवाली के अगले दिन यह तीन दिन तो आपके जो है पढ़ाई लिखाई का जो कईने का डिस्समेंस आपका रहेगा अब आप उसको छोड़ दीजिए आप 30 दिन का प्लान लेकर करके आप चलिए कि आपका 30 दिन में आपको एक्जाम कैसे निकालना है तो जो चीज आप पढ़ रहे हो उसको समझेने के बाद आप क्या करो उसको डाइगराम को प्रैक्टिस करो और उसके आंसर को रीड करो यह बात भी मैं लिखूंगा और खुद और अपना सेल्फ लिखने की आदर डालिए सेल्फ लिखने की प्रैक्टिस करो आप क्लिर डागराम सही हो और सेल्फ लिखे रहे हो तो आपको मार्क्स हंड्र पसंड मिलेगा कोई भी आपको फेल नहीं कर सकता है यह मैं सोचिए कि बिल्कुल आपको जो है लाइन टू लाइन जाना पड़ेगा यह जो मैं कंटेंट आपको दे रहा हूं यहां पर यह कंटें कर बिस तू शोदा प्राइस इफेक्ट इट कैनोट शोदा सैपरेटली दा इंकम इफेक्ट एंड अब इसको इंपरें डिदे एक है अब यह आप सवाल है किसा भी इंकम इफच शुक्शन इफेक्ट क्या होता है ठीक है आखरी सवाल हो तो चैप्टर फिर एंड होगा ठीक है, प्राइस अपर कॉमिएटी, देमांड करव इस इस्टेशिस अडिरेक्ट रिलेक्शिंशिप बिटिबिन दा प्राइस अधा क्वांटिटी दिमांड वाइल पीपीजिए हैं, पॉसिबल तु ड्राइब दा यूस्वल दिमांड करव फॉम दा पीपीजिए monetary income of the consumer, the monetary income is 20 which is the constant monetary income का मतलब मालम पड़ा, money income, monetary income, मौधरिका है, 20 है, when the price of wheat, 1 रुपीज पर केजी, the price line AB, which is the tangent of IC1 at P, therefore P is the consumer equilibrium, जो बात है वो ही बात लिखिए जारही है मतलब की अठार आठ किलो लेपला पाएगा वन दा प्राइज ओवीड फॉल्स पर केजी प्राइज लाइन सिफ्ट एसी विच टेंजेंट और इसी टू अद पीवन बिकम्स दा नियू एक्किलिब्रियम पोजिशन अप दा कंजुमर ना बाइज ओ एम वन अमांट ओव चैनलमि अचनलमिंट प्राइज चा फ्र लॉपन टाघ और प्राइज चौपलियम आपट प्राइज प्स अंचाज करव शुप टा व्रॉफ भारइज जिणे प्राइज शुपकिर लाइज था वरह also feature in the lower portion of the figure in the lower portion of the figure the horizontal axis represents a quantity अब वीट डिमांड एंड वर्टिकल एक्सिस रिपरेंट दा प्राइज ऑफ दा वीट शो देट दा डिमांड वीट ऑफ दो एम एट केजी उन्हीं को कनेक्ट करके क्या बन गया होई बाते जो नीचे वाला है यह आपका यह डिमांड को रिपरेंट कर रहा है यह इनके कि में जानता हूं कि इसावाल चल रहा है पूछ लोक कि राइस एक रुपय था तो आप आठ ही निट ला रहे थे इस प्राइस प्कीस प्राइस होबां तक शोबश्यूमीट ला रहे हैं शोला हुआ है जी दूसरे पर झो खर्चा करने जा रहे थे ना वो भी तो लगा दि तो कहते हैं अम्रूद लेने गए अम्रूद थोड़ा सस्ता नज़र आया अब आप सेपका पैसा अम्रूद पर खर्च करके आगए सस्ता है उठालो भर लो कि जो कई बार क्या होता है कि मार्केट में निकलते हो और आप सेल्स में ऑफर देखते हो भले आपका लेने का मन भी नहीं होता है तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब क्या है डिटेल में समझेंगे ने इसको अगली कक्षा का इंतिजाद कीजिए आप डिमांड को डेरिवेशन बढ़िए यह क्लिए आपको सब्सक्राइब तो उन्हीं चीजों को आपको बस लिखना है शुरू में आपने जो आंसर से लिखना ने मैंने दा बेजिक डिफ्रेंस पिटीबिन दा डिमांड कर्प डोनों बेडिफ्रेंस क्या है डिमांड कर्ब तो पता है कि प्राइज और डिमांड में रिलेशन गों बताता है और अगर normal goods है तो इंवर्स relation को बताएगा लेकिन price consumption curve में क्या होता है कि price consumption curve में यहाँ पर price नहीं है यह दूसरी commodity है उसकी quantity है यह एक commodity है यह उसकी quantity है तो यह basically price and quantity नहीं है दो commodity की quantity को बता रहे और demand कर price और quantity के बीच में relation को बताता है ठीक है तो यह वही बात कहा रहा है सबसे पहले the basic difference between the demand curve and the price consumption is their shape and this is the essentially follows from the fact they have been constructed in different ways the conventional demand curve जो चलता आरा demand curve is drawn with the quantity of a community demanded on the horizontal axis axis पर क्या होता है demand होता है and the price of the community on the vertical axis y axis पर PPC is the lower drone with the commodity of the horizontal axis and the other commodity or monetary income of the vertical axis as a result in case of usual demand curve the price of the community clearly meaning the vertical axis and quantity demanded on the horizontal axis वही कह रहा है एक ही बात कह रहा है कि बहाद कर में तो क्या होता है कि y axis पर आपका जो है price होता है और आपका प्राइस पर एक गुर्स होता है दूसरे दूसरा गुर्स होता है यह बिसकली के बीच में difference है तो यहां पर आप answer में जो है यहां से अपना answer लिख सकते हो यहां से अपना answer आप एक difference बता सकते हो यहां से अपना answer लिख सकते है यह भी मैं समझाओंगा तब आपको इसको समझ पाओगे आप clear है जी अच्छा एक ही कोशिंद डालागा आप चलिए अब next question है पढ़ता है इसमें गिफन गुर्स के case में जो है डिमांड करपर derivation कैसे करेंगे है तो गिफन गुर्स के अगर मैं बात करूँ हाँ एक हाँ डेली कलास होगी कल भी आपकी classes होगी आप डेली कलास लेना ही पड़ेगा जी क्यूंकि आपके पास में समय कम है लेकिन हम पढ़ाए कि हमने अपना समझाने के लिए मैं टाइम बढ़ा सकता हूं लेकिन speed का मतलब यह नहीं है कि हम आदा दूरा पढ़ते पढ़ते आगे बढ़े पढ़ना तो पूरा ही होगा, समझना आराम से ही होगा जिस speed में समझ में आएगा उसी speed में समझाएंगे हाँ, यह उसकता है कि तिन दिन के जगए बीक में छे दिन क्लास हो जाए different goods क्या जानते हैं इसके बारे में कुछ सवाल मेरे आपके साथ है मैं अलड़ी मैंने पढ़ाया आपका different goods का मतलब क्या होता है महा गटिया वस्तो ठीक है, गटिया में जिसको महनता प्राप्तो महा गटिया महा गटिया वस्तो इसे हम क्या बोलते हैं इसे हम different goods बोलते हैं अब आप बताए गिफन goods की दो चीज़े ले रहा हूं एक तो मैं इसके प्राइस ले रहा हूं और मैं इसकी demand ले रहा हूं अब बताए जब для given goods की price increase होगी तो demand क्या होगी increase होगी बढ़ती है महां घटिया चीज है और इसकी प्राइज बढ़ेगी न तो इसकी डिमांड बढ़ेगी और इसकी प्राइज अगर कम होगी तो डिमांड कम होगी इस बात को पर एक डिटेल में चल्चा लास क्लास के हुआता है आप लोगोने इस क्लास को देखा अच्छे से फि यह जो कोई आपकी जो है weekend जो मार्केट है जोसी बुद्ध बजार है और अच्छा इए जो आप घर के आसपार जोबीजिट मार्केट लगते जहां पर आप जो है कोई brand नहीं है को क्वालिटी उसकी गारेंटी नहीं है इसकी कलर की गारेंटी नहीं है आज आप जब लेकर आ रहे हैं तो बहुत अच्छा है उसके टक्कर का तो एड़ी डास भी फेल है जब आप खरीदने गए लेकिन जब कल आपने इसको धो दिया तो फिर होँ पता ही नग पारा कि तीन साल पुरान है यां पांस साल पुरान हैं तो इस टाइप जो कफी लोग पालिटी होती हैं इस तरगी गुड्स जो है यह होती है गिफन गुड्स एक्जामपल के लिए मैं अगर आपके फूड के अंदर ही बात करूं तो आप जो है वासमती राइस का भी कंजंशन कर सकते हैं लेकिन आप वहापर सरफ बाजरे की रोटी और चेटनी से अपना गुजारा कर पा रहे है क्योंकि बाजरा आटे से भी सस्ता है तो आप उससे अपना गुजारा कर पा रहे है तो एक बात आप समझ आईए वो लोग जो कि गिफन गुड्स का कंजंशन कर रहे हैं जायरती बाते खुशी-खुशी और मन से नहीं कर रहे हैं उनके अपनी मजबूरी है कैसी मजबूर कर रहे हैं तो आप ऐसे लोग चिंकी इंकम का जो गरीबी रेखा से नीची हैं जो किसी तरीके से अपने दो वक्त का खाने का इंतिजाम कर पा रहे हैं और इसके लाब कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं ऐसे व्यक्ति का जो है इस परकार की व्यक्ति जो है महागटिया वस्तों गिफन गुट्स पर डिपेंट रहते हैं जो कि एकनॉमिक लिए वीकर सेक्शन है तो यहां पर अब यह चूप जवाब स्था सुन लीजिएगा जी मैंने पहले वी एक्शाम्पल लिया था मान लिजीए आपकी इंकम जो है 20 रुपय है आप 15 रुपय का पर केजी आपका बाजरा है और आपको परिवार को चलाने के लिए सुवह इसाम के लिए 1 केजी बाजरे की नीड होती है यह आपकी नीड है वन केजी की तो आप क् इस पर कितने रुपे खर्च कर दोगे आप इस पर 15 रुपे खर्च कर दोगे और आप 1 kg ले भी आऊगे तो आप पे बचेंगे कितने रुपे पांच रुपए पांच रुपए कुछ वेजीटेबल लिया हुए जिससे की रोटी को उसके सब्सक्राइब खाए जाए तो यह सुच्विशन अभी आपके सामने है लेकिन क्या हुआ इसकी इसकी जो है प्राइज इंक्रीज हो गई कि 15 रुपए से क्या होगया यह 18 रुपए फर काजी हो गया तो अब आप यहाँ पर एक किलो ही लाते हो अगर आप यहां पर एक क्यों आप एक ड़ों करने होगे थे ना तो कीमत बढ़ जाने के वए से तो सबसे पहला substitute मारने सकते हो पराट शुट मारी ही सकते तो अब पहले मार लए प्छी तो बड़ी मंझी में आप ले रहे हो तो प्राईज राफल्च होगा है तो आप substitute का तो रास्ता का बंधी है कि दूसरी इससे भी महंगी है तो आपको अपने परिवार को चलाने करें एक किलो तो यह लेना ही पड़ेगा और कोई तो चारा है यह जब आप एक किलो लोगे तो तीनों पर कहां से लाओगे इसमें से सिफ्ट कर दो कि तीनों पर दूसर जी पर लगा रहते हैं अब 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 अठार आपके में एक किलो आप आपको यहां बजा कितना आपका दो रुपे अब दो रुपे में तो कुछ आने लाग तो वह रहा नहीं आपके वहां पर या जो आपके पास वेजिटेवल का नुक्सान हुआ उस कैलोरी को आप फुल्फिल तो दो रुपे में नहीं कर पाओगे तो उतने कैलोरी की रिक्वार्मेंट को फुल्फिल जब कर पाओगे दो रुपे को आप लगा लगा दोगे बाजरे में तो बाजरा आप एक किलो की जिगा है बीस बाजर लोगे तो वन किजी ज्यादा बाजरा लेने ले जाओगे तो जहां बाजरा पहले एक किलो ले रह और प्राइस हस्ता हो जाएं मान लो यह 10 रुपे हो जाएं तो आप तो एक किलो लोगे तो दस रुपे खर्च करेंगे बचेंगे कितने आपके पास में 10 रुपे आप वेजिटेबल ले लोगे जब ज़्यादा आ गया तो क्या आप वन के जी बाजरे के नीड है नहीं है आप दूसरे चीज आप ले रहे हो पाँच रुपाय जादा आ गया आपके कैलॉरी फुल्फिल वहाँसे वहां से भी कर दोगे आप संपर तब क्या हो आपका प्राइस लोग ही डिमांड कम ही ऒर एक बात धान रखिएगा कि यह दिमांड का prosecution k find गूड different goods में price and demand के बीच में positive relation होता है price increase होती है तो demand increase होगी price decrease होगी तो demand decrease होगी आएए मैं derivation of demand curve दे रहा हूं in the case of different goods clear है तो graph बनाते हैं सबसे पहले तो सबसे पहले price consumption curve बनाएंगे क्योंकि price consumption curve की help से ही हमें क्या करना है demand curve पर derivation देना है तो यहां पर sir मैं यहां पर goods वाई ले रहा हूं और एक्स एक्सिस पर मैं गुर्स एक्स ले रहा हूं ठीक है और बात कर रहे हम यहां पर किसकी budget line के बात कर रहे हम budget line के तो एक budget line क्या मेरे पास में a b तो इस पर जो है tangent होगा वह इंडिफरेंस कर वोगा यह आपका ic1 है और यह आपका e1 है clear जी तो यहां पर consumer फिलाला भी यहां पर y का यह consumption कर रहा है और एक्स का यह पने कुछ भी नाम दे सकते हैं आप एक्स गूर्स को मैंने क्या बोला गिफन गुड से बोला है, क्या बोला एक्स के लिए मैंने, क्या यी? ये गिफन गुड से एक्स की प्राइस क्या होई? फॉल हुई तो price फॉल हुई है वो आलग बात आप क्या करोगे वो तो बात के बात है फिलाल आप उसको ज़्यादा खरी सकते हैं आपने उसे income में खरी सकते हो कि आप नहीं खर दोगे वह एक अलग चीज है लेकिन x की price कम होई तो उसी budget में उसको ज़्यादा खुईदा जा सकता है तो budget line तो आपका same behave करेगा budget line में कोई भी changes नहीं होगे budget line तो आपका इस तरीके से आपका budget line आ गया ठीक है जी क्लियर है यह बताता है कि आप पहले अगर O B quantity को आप consume कर पा रहे थे तो अब आप अपने उसी income में O B one quantity consumption कर पाओगे अब ज्यादा आप X के unit को आप buy कर सकते हो प्राइस पॉल होने से उसको buy करने की strength आपकी बढ़ गई है कर सकते हो लेकिन generally आप ऐसा नहीं करोगे समझे यह नहीं समझे कि जदा demand करोगे कि फन गुट्स का भाई X की price कम होगी तो demand ज्यादा करोगे या X की demand कम करोगे बताओ तो सही इसलिए यहां पर फ़रा पीछी खिषका है ताकि demand क्या हो जाए O N से ओन हो जाए demand क्या हो जाए आपके कम हो जाए समझे जहां पहले यह demand कर रहे थे आप demand क्या कर पा रहे हो आप O N कर पार रहे हो समझे वो एक अलग बात है budget line आप उसको खरी सकते थे रोगे जुक्त निया रोगे जो पिस रोगे दो धर लो लेज सकते थे तो बजहर लाइन आपकी शमता को बताता है आपके स्टेंथ और आपकी क्यापेसिट्रिक हुदाता है केर राजतान में तो बाजरा ही खा जातर है और बाजरा हीरा क्षा झाटा है और बाजरा हेल्ठ के लिए गेहूं ग Silent फरना भी नहीं है कि trade चार्षाइस पांट लूंप पहले साल के आसी में पालते तहें ऑर जो मोड़े इनाज जी से कहते ना बाजरा हो गया और बाकि और भी मोटे नाच कर जो खाना है वह वह हमारे हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशल रहता था बहुत ज्यादा जो है हल्री रहता था उससे पेट से लीटीर समस्या जो होते हैं जो लीबर से लीटीर समस्या होती है ऐसे कोई भी इसूस कभी भी नहीं रहा करती थी तो तो प्राणी बात होगी लेकिन आज कल क्यों फॉरन राइटर्स पढ़ रहे हैं फॉरन चीजे पढ़ रहे हैं तो सब कुछ वो पढ़ रहे हैं इंपक्टिव होई आ गया जो उन्होंने खाया हमें वही लगा वह बैतर है अब जैसे वह कपड़े भी नहीं पहनते हैं तो हमे घ्रीब लोग नहीं वार्णे लोंग देखते शक्मानाँ है कि अमीर लोग नाचंग रहे हैं गरारे के सा में दी समें बदलता जा रहा रहा है तो बिवाइद गटिया बोस्तू नहीं है बाए Badritttay लखिन इसके जो है प्राइस से अगरा हम कंपेर करें और आज के एक्ज और इसन वा एक्सिस पर एक्स एक्सेस हां जी सर तो सबसे पहले इस लाइन को आप इस तरीके से धी त्क और दो अपना एक प्राइज है और अपनी कॉंडे बेंडिद यह था है नदे difference है ना इसको न案द मेले था हूं थे प्राइस का बड़ा या घटा बताओ प्राइस गटा या बड़ा घटा न प्राइस एक्स की प्राइस को टटा तो लिको अब डिमांड क्या भड़ी यह घटी केछ कि यहल मकरणीन रखाएं कि इसमाइन को जोड़ दंए थीचे जो लुब इस देधा बता रहा प्राइज बड़ेंग डिमांड भी बड़ेगा प्राइस घम होगा तो लिकांड टे माम यह कंज्यूमर एक्लिब्रियम हो गया यह बात समझ में आपको आया नहीं बताइए ज़रा नहीं आई समझ में क्लिर है तो डेरिवेशन और डिमांड कर आपके पेपर में आ सकता है इंदा केस ऑफ नॉर्मल गोड्स या इंदा केस ऑफ इफन गोड्स के चांस ज्यादा है प्रा पूरा डाइगराम अप ऐसा बनाओगे और आपको डाइगराम देखतें इसामिलर खुस और आपको पूरा माक्स मिल जाएगा इसका क्लिर है आप पूछेजी चैनल क्लास रखंगा मैं है और उनसे दस से जाला प्रसों जो है ने इस पर पडेंगे परसों से हम स्प्रांट करेंगे डिमांड किसे को डाउट है कुछ पूछे नहीं तो पूछिए हाँ टाइम तो सेम यही रहेगा कि यह चप्टर कंप्लीट नहीं हुआ अभी आपको यहां में बताने है प्राइज इफेक्ट इंकम इफेक्ट और कि सब्सिट्यूशन इफेक्ट चीक है जी चीक है जी कुछ डाउट है तो पूछ लिजे फिर मिलते हैं नेस्ट क्लास में थैंक यू जी थैंक यू सो मच हां जी तो इंडिफरेंस कर में लास्ट क्लास और लास्ट कोश्चन ये है कि आज की क्लास में हमें समझना है प्राइस इफेक्ट इंकम इफेक्ट और सब्सिट्यूशन इफेक्ट को समझना है इसको डिफाइन करना है एक इसको डाग्राम में भी इसको रिपर्जेंट करन तो ये बड़ा important question है और इस chapter में अगर मैं सबसे ज्यादा important अगर किसी topic को बोलूँगा तो वो आज ही class का topic है सबसे पहले आपको समझना होगा कि price effect क्या होता है, substitution effect क्या होता है, income effect क्या होता है पहले एक example से चीज़ों को समझते हैं, उसके बाद जो है मैं वापस diagram पर आऊँगा, फर theory पर जाएंगे हम सबसे पहले मान लो आपकी जो money income है एक होती है money income तो आपकी money income 20 रुपए है, मान लीजे और आपने ये decide करा 20 रुपए में, आप जो है example के लिए market में 10 रुपीज पर केजी apple है और 10 रुपीज पर केजरू नहीं equal हो, बट चलिए आमें बस मानना है तो मान लिया ऐसे ही, 10 रुपीज पर केजी आप जो है, बनाना तो kilo में होता ना, mango रख लेते हैं ठीक है, clear है आप यहाँ पर क्या है आपके साथ में कि आपने decision लिया कि आप जो है अपनी money income से एक kilo, one kg, apple लेंगे और प्लस, one kg, आप औरेंज लेंगे औरेंगो लेंगे, यह आपने decision लिया है इसे साथ से तो आप देख पा रहे हैं कि 10 रुपे, प्लस 10 रुपे आपकी जो है, पूरे 20 रुपे income का change जाएगा यह आपका decision, अभी तक जो market में आप कर रहे थे, वो यह कर रहे थे, यह बहुत simple state example लिया, अभी तक तो कुछ हुआ ही नहीं है, अब होगा यहाँ पत, अब कीमत क्या होगी, कीमत में price of apple, price of apple, price of apple, अब सोच रहे हैं, सवाल में क्या है, कैसे करेंगे, उसाब बात की बात है, फिलाल जो मैं बात भी कर रहा हूं, उन बातों को समझते हो चलिए, यहाँ पर कोई doubt आगा तो इसको पूछेगा, तब ही सही तरी के सब डागराम को भी समझ पाएंगे, यह तो, मैं डागराम पर सीड़ा होंगा तो आप बहुत सारे सवाल क्रॉस कुछें पूछें लग जाओगे, सर आसा हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्या कारण है, क्या बज़े है, क्या बता रहे हैं, तो 36 आपके जो हैं doubt आजाएंगे, उससे पहले आप इस example को समझ देजेगा, उसमें सारे डाउट्स अपके अपने अपर क्लिर हो जाएंगे, जब मैं डागराम पराऊँगा, प्राइज ओ एपल जो है, वो अब आपका कितना हो गया, वो डिक्रीज हो गया, और इस समय कितना हो गया, इस समय हो गया वो 5 रूपीस पर केजी, अब बताओ, आप जो पहले 10 पर खर्च कर रहे थे, अब एपल आपका 5 रूपे का है, तो क्या अब आप 10 रूपे में, 10 रूपे अगर आप खर्च करोगे एपल पर, तो क्या आपको एक किलो ही एपल मिलेगा, दो किलो एपल मिलेगा, समझे, तो एपल की प्राइस 5 किलो हुआ, 5 रूपे हो गया, लेक यह बस समझे, तो आपकी purchasing power बढ़ गई, मैं फिर से कह रहा हूँ कि आपकी money income नहीं बढ़ी है dear, जो पहले 20 रुपए income थी, अभी भी आपकी income 20 रुपए है, वो money income होती है, वो आपकी unchanged है, आपकी करने की शमता बढ़ी की price कम हुआ, तो जो इस capacity जो 2 kg है ना आपका, जो आप income, जो purchasing power चीजे की कीमत गिरने की वज़े से, अब उसको पहले से ज़्यादा आप खरीच सकते हो, उसी पैसे में, तो वो जो आपकी शमता, जो आपकी capacity, आपकी जो बढ़ रही है, उसको हम कहते है, real income, तो दो चीज अलग चीज है, मनि income एक अलग चीज है, और real income एक अलग चीज है, तो चलिए, तो दो किलो आप एपल का डिजन लेते हैं, लेकिन कई बार क्या होगा कि सिरफ आप एपल ही नहीं लेंगे, आपके मन में विचार आएगा, कि यार पांच रुपए हम जो है, मैंगो वाला भी खर्च कर देते हैं, क्योंकि कई बार मार्केट में क्या होता है, ऐसा बेहबियर हमारा होता है, कि कोई एक अच्छी चीजे हैं, आपको मान लो कि आपको एडियास के जूते लेने भी नहीं थे, एक्जामपल के लिए, देखा यार, साथ जार रुपए के जूते आपको साथ से रुपए मिल रहे हैं, तो अगर आपको नहीं भी ल होने जा रहे हैं, जो कि नैसेसरी था आपके लिए, उससे अड़ा करके आपने इस पर लगा दिया, तो यहीं होता है कीमत कम होने से, एक तो आप पर्चीसिंग पावर के रिसे से ज़्यादा खरिद पाते हो, प्लस आप सस्ता होने के विए से कंपटेबली चीप होने के व अब एपल कितने किलो आ रहा है, तीन किलो, वो एक अलग बात है, अब मैंगो आप आदा किलो लोगे, वो एक अलग चीज़ है, मैं मैंगो की बात ही नहीं कर रहा है, मैं बात एपल की कर रहा हूँ, ठीक है, अब कुल में आगे मुझे एक बात बताईए, सबसे पहले, बा प्राइस पांच रुपर ठीक है सब्सक्राइब कितनी कॉण ले रहे थे आप एक किलो अब कितनी ले रहे हो फांच रुपर ने वे से हैं तीन कि दो एक सी इंग लो कितना बढ़ गया आपका तू केजी किवा ते इसको मोलते हैं प्राइज इफेक्ट अब बताओ यह जो इस इस में से फींदमबढ रही हो एक किलो किसकी वएसे एंदब हरता जीधिक परचि Si petani पढ़र जाधा हुए थितन अब उसी रुपाह में पांच पे किलो था पसको बोलते इंकम इफेक्ट ते यह बास समझत संबस्ञे को सिल गार Fahrenheit kok इंगेये काँ सब्सक्राइएं में और सोने सब्सक्राइएं सчесक्राइगा बाति का एक किलो क्यों बढ़ा है आपका फिर आपने सब्सीटूट बार दूसरे का पैसा यहां पर लिए कि कराई नहीं करा इसको बोलते हैं सब्सीटूशन निकर समझे जी एक पर बात समझ में आपको आ रिया है नहीं आ रिया रही है यह तो इसब डिटेल की बाते हैं यह बच्चों को क्योंकि डाइग्राम से पहले पढ़ा है और बच्चे समझ मुझा आता इवन मैंने जो है पिछले 6 मैंने जो है UGC Net के लिए एकनामिक्स पढ़ाया हुआ है UGC में कौन से होते हैं जो मास्टर्स होते हैं और बहुत सारे ऐसे होते हैं जो असिस्टेंट आफ प्रोफेसर होते हैं तो एकनामिक्स में जो पिएशेडी करना चाह रहे थे तो उन बच्चों टॉपिक पढ़ाने में भी यह जो है स कि बचाइब यह बात तो क्लियर हो जाता है बारीवी में कि प्राइस कम वह डेमांड जादा होगी यह बात आपको पता ने प्राइस गिरने के विए से जो भी चेंज आ है प्राइस एफेक्ट लेकिन यह सिरफ यह इसके अंदर भी दो घटना घटित होती है एक तो आपकी प्राइस इफेक्ट एक वल्स टू सब्सिटूशन इफेक्ट प्लस इंकम इफेक्ट प्लस इंकम इफेक्ट प्लस सब्सिटूशन इफेक्ट फिर बताये जरा हाँ या ना यह बात आपके सौन्ज में आई या नहीं आई बताये जरा हाँ यह बात समझ मैं है आपको कि प्राइस एफेक्ट के पीछे कौन से दो कारण है यह पता कि यह कीमत गिरी समान ज्यादा आ जाएगा क्यों ज्यादा आ रहा है क्या वजह है उसके दो बाते हो रही है एक तो पर बढ़ने की वह यह से ज्यादा खरीद पा रहा है दूसरा स इसा नहीं होता है कि अगर आपका 10-5 रुपय प्राइस हो गया तो एक किलो जो दो किलो चुप-चाप से लिया होगे नहीं समझे नहीं समझे क्लिए रहे कुछ एफेक्स भी पढ़ते हैं दूसरे हैं यही आपके पास में क्या है यह इंकम एफेक्ट प्लस होने के वज़े से कमपेटिवली जो सिफ्ट होता है वो इसे क्या बोलते हैं सब्सिश्यूशन एफेक्ट यह अगर मुझे अब जनली तो मोटा-मोटा बात मुझे एक बास समझ में आ रही है यह एक परसन यह क्या कहा रहा है मुझे है दस रुपए कीमत होने क्यासी पांच रुपए सस्ता हुआ तो मतलब आपकी पर्चेसिंग पावर पांच रुपए बढ़ गई पहले बास समझेगा पहले समझ लो आपी सीच को अब पता कर रहा हूं इसके वारे कुछ रहसे पता करनी है हमें जहां ध्यांदीटिए डाइकराम यहां से बनेगा जो भी म आपकोराम कोंनेगे बैसे आपकी ताकत पांच रुपए की और है यहां कियो अनौ पांच रुपए हांदी आसना इसके अचा लग कि आ तो यांकिव मनी इंकम हों घूसी क्भी पर बढ़िमेंटू पांच युट्रों कर ले तो पांच लूपर कर रहा उसकी डियुकॉर आप बताओ गर में उसे वापस लोगा तो वह एक कलर विदा अगया एक लोच चीछ पांच युट गया हूग यह जाँ जान से कुछ बच्चे पूछ रहे हैं मुझसे एक निशान चोहान अजी निशान बोलिए कि अज़ डाउट निशान अज़ तामें देखो इस बात को पहले एक्जाम बास समझेगा अच्छे से बैसे एक्जाम बास समझ लेजिए कि क्या मैं कहना चाहरा हूं परी भावना को जरूर आप समझने की कोशिश करेंगे मैं पूरी उम्मीद करता हूं मैं इसकंदर बात करनी कोशिश कर रहा हूं आप समझेगा देखिए क्या हुआ बात एपल की कर रहा हूं अब प्राइस तस रुपए था अब प्राइस पांच रुपए हो गई ना तो अब बताइए जरा आपकी जो है हुआ है बहुआ हो कि रियल इंकम में चैनज अे घरा रियल इंकम कितना वे रिल लिदद कं लिखती बढ़ गया अज अब अब लिया आपना पांच रुपए मुझे दे दो पांचान अपन लेलिया मैं एकWh जो इसकी मनी इनकों बड़ी थी मैं उससे मांग लेता हूं भाई मुझे देते एक बच्चा आपके साथ में चल रहा है आप से जित कर रहा है नहीं मैं भी पांच रुपे कि यह मैं चीलू आप पैसे नहीं है दस रुपे हैं दस रुपे किलो एक किलो लेना पड़ेगा पांच रुपे बच रहे ना मुझे देदो मैं तो जब से आप से मांग रहा था तो जो आपकी रियल इंकम जो आपको बढ़ी वह अगर मैं विड्रो कर लूँ तो क्या क्वांडिटी आपके तो उतनी है कि जितनी आप पहले ले रहे थे एक किलो ले पाएगा वो टो क्या कि उसका एक किलो जो रिएल इंकम के बचितना ले रहा हूं वह एक केजी पर वह फूटी पर आगया है ना और मैंने जैसी पैस के रहा तो उसके हिसाफ से एक किलो चम्ता बढ़ीती वह घड़ जाएगी बापस तो मैं आप हैरान हो गया देखकर करके यार इसको त ले पा रहे हैं तो जो पैसा बढ़ा था निकाली लिया तो जितना पहले ले रहे थे उतरहीं अभी मातर लेनी चाहिए थी बड़ आप दो किलो क्यों ले पा रहे हैं अभी भी substitution effect मेरी बात समझे या नी समझे आपके पास के ज़िएरा पर खड़े है इसका मतलब हो substitution करें तरीके से डाइक्राम संचाता हूँ ऐसी बात को शांदर तरीके से डादर संजाता हूं देखेएगा आपको मजा आजाएगा पूरी तरीके से हाँ जे, diagram समझीगा, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, income effect, substitution effect और आपका price effect, ती नों दिखा रहा हूँ है diagram में, horizon, y-axis, x-axis, ठीके जे, एक budget line, और, ये budget line जिसका नाम में रख रहा हूँ, a-b, इध्यान से दिखना diagram, एक दो एक सके वाद एक बार और बनाऊँगा, तक आपको diagram बनाना आ जाए, और मेरे पास में दो goods है, एक goods y है, और एक goods x है, अब देखी कर जो आपने paper लिखे हैं कैसे, तो मैंने example या पिस example लिख सकते हो, ठीक है, और diagram सही बनादो ना, एक पिपर वाए ठीक नहीं होती है, लेकिन जो एक्जामपल या उसे explain करतो भी या, दस रुपए यह है, पांच रुपए यह है, इससे यह इतना, इससे इतना, इससे इतना, इससे इतना, यह income effect है, इसमें यह price effect है, यह price effect है, अब फिर diagram पर आ जाओ, diagram में A B budget line है, समझे यह ने समझे, यह लिखने के लिए तो आपको देखो, मैं पहली बता रहा हूँ आपको, अब आप कोई six या seven standard के बच्ची हो नहीं, जो रट्टा मार करके जाएगा, और सीधे हाथ करके वही को वही बोलेगा, ठीक है, अब अब आश्टर करके फिर आप PhD करोगे, बन्हों अपनी किताब लिखने के लाइक आप हो जाएंगे, तो आप उस stage पर आज आते हैं, कि जिसमें आप जरूरी ने किसी चीच को follow करें, हाँ उससे पढ़कर करके आप सीख सकते हो, सीख करकर करके आप अपने तरीके से आप उस आप कोई डरे भी नहीं रहेगा कि आपको कुछी ने भूल गए हो, ऐसे करोगा, गुट्स भाई, एंड गुट्स एक्स, ठीक है, हम एक काम कर रहा हूं, गुट्स एक्स की प्राइस दोनों नॉर्मल गुट्स है, यह दोनों नॉर्मल गुट्स से धान एकना, यह भी नॉ तो आपका बजट क्या आप उसको उतनी ही क्वांटिटी और भी खरी सकते हो, या उसको खरीदे की शमताब आपकी बढ़ जाएगी उसी बजट में, बढ़ जाएगी न, यह हमने प्राइस कर देंशे कर में समझाए न, यह बढ़ जाएगी, तो अब आप एक्स का प्राइ अब आपके प्राइस जो है, वो कम होने की वज़े से, अब आप एक्स को पहले से ज्यादा खरीद सकते हैं, तो अब आप जो है एक्स को कितना खरीद सकते हैं, अब आप इसको टी डैश, अब आप ज्यादा खरीश सकते हैं, ओबी से ओबी डैश तक आप जा सकते हो, लेकि मैं पहले आली बजट लाइ पर आपका जो एक्किलिब्रियम था यहां पर आपका एक्किलिब्रियम पॉइंट था जो कि क्या था यह पहले आप कितनी क्योंत ले रहे थे पहले आप कहा अन्में है कि नेशील स्टेज पर पहले वाले बजेट इनविस्ट नहीं हो थो वई य कि o m quantity ले रहा था और x की o n quantity ले रहा था लेकिन जैसी प्राइस पॉल हुआ तो ज्यादा खरी सकता है और जब नॉर्मल गुर्स है तो भया ज्यादा खरी देगा भी वो तो गिफर में नहीं खैज़ता ना, प्राइस कम होती है, कम लेता है गिफर में, बट नार्मा गुर्श में क्या होता है, जर उसकी प्राइस कम होती है, तो उसको आप जादा लोग इस पे तूट पड़ोगी, तो जादा लेगा भी, इसलिए ये ग्राफ है आपका आगे की तरफ आप शिफ्ट कर सकते हैं इसको ठीक है कि तुम्हें इसी कलर का ही उसको ठीक है जी कि यहां पर टच कर रहा है अब आप नए एक एक लिर्यम पॉइंट पर आ गए हो ठीक है जिसमें कि अब आप एक्स की ओ एन से बढ़ करके आप ओ पी तक की क्वांटिटी को बाई कर सकते और करोगी नौनल गूर्ट में ठीक है तो यह पहले कहां थे आप पताओ जारा मुझे पताओ लल्ला पहले कहां थे आप हां ओ एन पर थे अब कहां पर हो गए ओपी पर भाया ओ एन से ओपी पर पहुंच गया कितनी ग्रोथ हुई कौंटिटी में इतनी यह ग्रोथ क्यों हुई यह और अध्य को कॉमिट्ड में के फैसे इसको बोलेंगे प्राइज इफैक्ट समझें कि मट करता हूं एक कीमत गिरने से इमस गिरने से जितनी उसकी रियल इंकम में गेन हुआ था उतना ही मैं अगर विड्रॉल कर लूँ तो मैं यह उमीद करता हूँ कि पहले जितनी कॉंटिटी पर पहुंच जाए उमीद कर सकता हूँ ऐसा मैं भाया प्राइस गिरने की वएसे उसकी रियल इंकम बढ़ी जिसकी ज्यादा कॉंटिटी वो ले पा रहा है अगर मैं उतने ही रियल इंकम को विड्रॉल कर लूँ तो उमीद कर सकता हूँ कि पहले जैसे सिच्वेशन में पहुंच जाए कर सकता ह हει ना बाद यह इंकम विड्रॉल कैसे होगा उछ नया रंग बताएं रहा हूँ मैं कुह ऐसे कर सकता हो इसमीद कृम कि अमाथ विद्रॉल करों वामें इंकम को तो ये पहला लैकोड जिफ तो जाएगा कि अफुवनि ओट हो घुन की एंगा तो मैं इनकम विड्रॉल चरहां। अप्तम क्याण मेन करें अपैंने फिर्मेंरी यो सब्सक्राइब कि असक Superintendent को बदलनी कि निया रंग मनाया था मैंने कि अलोग यह रहा है कि रैड कलर में मैंने इंकम विड्रॉल कर रहा तो इंकम विड्रॉल करने के वज़े से अब मैं इंडिफरेंस करको कहां टच कर रहा हूं कि अमेंड इन लेकश कर अधर कर रहा हूं अम मैं डृच कर रहा हम गिर्टाइब कर आधरी तो अनिया कहाँ पर पूंच किया अम यहाँ पर पर बोगा संदी अगर के इस एंप को सब्सक्राइब करने से मैं कितनी कौंटिटी पीछे कर पाया इतनी कर पाया कि मैंने जितनी मेरे रियल इंकम बढ़ी तो तो कितने कौंटिटी में पीछे बैक मार चका आपने पीछे के सब्सक्राइब करने से इतने मात्रा पीछे हो पाया इंकम के वैसे इतनी मात्रा गेन हुए होगी तो यह इंकम इफेक्ट है अभी वह ओरिजिनल प्रेस पर नहीं आ पाया क्या इंकम क्वापस जाएगी जो कि आपकी इंकम बढ़ने की व्यविए से आई थी ठीक है नमुटरा पाइब को इस दोबाता है कि आपके इंकम की वीजिट बढ़ी तो इंकम इफेक्ट है बाकी क्यों नहीं पाई कूंकि बाकि कि हम सब्सक्राइब या नहीं समझे तो आप एक बात को समझ पा रहे हो क्या प्राइज इफेक्ट एक फल्स टू सब्सक्राइब इंकम इफेक्ट क्लियर है जी समझे प्रिबास समझ रहे हो या नहीं समझ रहे हो यह बताई जरा पहले पूरी बात देख लो मैं दुवारा अपने एक्जामबल पर दुवारा से आऊंगा ठीक है बड़ा इंपॉर्टेंट पेपर में आएगा या आएगा क्लियर है तो इस क पर में वह नहीं आना है कि अ कि थोड़ा ऊपर कर देता हूं टाइमर की वज़े से दिख नहीं रहा है एक सकते ले रहा हूं मैं आप लोगे रिक्वेस्ट है पर क्या करूं जी कि लोग्राफ क्या रहे हुआ है ठीक है जी कर दो कि अब आपके पास में ओबी जो है वो आपका इंकम एक्ट है मैं फिर सिक बात कर देता हूं क्या हुआ अब प्राइश की बात कर रहा हूं थाले कुछ बाते तुन लीजिए मैं दोबारा से सवाल को पूरा एक्स्प्रिग करने वाला हूं जो हलका फुल का जहां जहां डाउट रहा वो ग्लियर हो जाए पिर प्रैइश िफेक्ट क्या रहा आप ज़रह समझेगा प्रैस किया आप तो प्राइज एफेक्ट क्या रहा रहा नेगेटिव मानते हो प्राइज एफेक्ट क्या रहा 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 नेगेटिव मानते हो शीच को सब्सेशिन एफेक्ट जब price इसका हुआ कम आपके कोई X community के price कम हुई तो आपने इसके demand क्या करेए कम करे या बढ़ाई जब price हुआ कम तो X की demand आपने क्या करा गढ़ाई रही नहीं बढ़ाई demand इसके price कम हुआ तो जो इसके तरफ आप आया इसके demand बड़ी न सब्सक्रिक्षेयरे इफेक्ट तो ये आपका negative, इये always होता है, always negative होता है ठीक है अब income effect में आपको real income नियुकुरिवjal य्को बढ़ी आपके डिमांड अगरी सबाईं पर आपका पर से बोलते हैं कि आप उस केस को बताओ जहां पर प्राइज इफेक्ट नेगेटिव है और इंकम इफेक्ट पॉजिटीव है तो मतलब आपको नॉर्मर गुर्सा केस समझाना है समझे या नी समझे तो सवाल को इस भाषा में बदल सकता है वो ऐसे बोल करके तो इसलिए मैंने बाते भी आपको यहां पर क्लियर कर दी है अब बापस लोड़ता हूं मैं अपने उनी एक्जामपलों पर फिर से सुरुआत करता हूं इस को दुबारा से फट आफट दो पर किजी मिल रहा था मैंने डिस्टन लिया कि मैं किलो एपल लूगा एक किलो मैंगो मैंगो लूगा इस साथ दस रूपे यहां पर यहां पर खर्च हो जाएंगे और 20 रूपे मेरी जो है पूरी की पूरी मनी इंकम खर्च हो जाएगी यह सुच्छिशन में पहले ऐसी 5 रूपर रे पर क्जी प्राइज ओफ एपल डी क्रीश ओग और 5 रुपए पर क्जी हो गया तो मैं ब Luther 10 रूपे खर्च करता हूँ तो मैं पहले घड़ा करता था आयपल के उपर तो अब मैं देख पा रहा हूं कि मैं मैं यह जो मैं अब एक किलो एक्ष्टा ख़ईट पाराऊं फांच रुपर क्यूंकि मेरे पास में ख़ईदने के लिए ज्यादा हो गए तरीके से खर मेरा पैसा नहीं भड़ा पैसा तो मेरा बीस रुपई था पर्चीजिंग पावर पांच रुपर की बढ़ गई थे मेरे तो मैं दो किलो ले पा रहा हूं तो आम मैं इस दो किलो की अंदर में बात करूं एक किलो तो मैं पहले वाला ही ले रहा था अर्व सब्सक्राइब सरकाषिक मेरी इंदब कर रहा है और some liquid है मातल़ उठा पा रहा है हुँ अ ऐसा कि मैं घर स्भी देखने को मिलेगाically चुछ्छ रुपरी आ पर अब मैं देख पारा हूँ कि प्राइस Canmauw कि वजे से हैसा हो पाइ आतो कम होता और यह सब ऑप उता तो यह एक सीतिन क्लो आने के पीछे में लख तो दो किलो में अंद्र जो एंक्रीमेंट देखने को मिला यह प्राइस की वें सब्सक्राइब और यहां पर कहने जा रहा है कि जैसे ही पांच रुपए दस रुपए के चीज पांच रुपए की हो गई आप पांच रुपए सर प्लस बची जाएंगे अगर आप एक किलो लेते हो तो और उस सर प्लस पैसा को बापस में विड्रोव कर लूँ आपकी रियल इनकम को तो आप एक किलो पर ही रहने ची नहीं तो मैंने यह देखा कि आप जो है कहां से एक से तीन किलो पर आए मैंने उतना ही पैसा जितना आपके पांच रुप्लस बच्कान सस्ता होने की विए से वो जो आपके रियल इंग वो विड्रॉल कर लिया तो उम्मीद करता ह हो हुआ अफर तो आभी एक क्लो ला पारे हो तो अभी एक किलो किस्व जादा आ पारा है वो आपका जो है यह आपका सब्सक्न समझ लिया यहां पर मैं इस बात हो ग्राफ में कैसे बताने कोशिश कर रहा हूं कि भाया तेरे एक बजट लाइन है सबसे पहले ए बी जो पिंक लाइन आप देख पा रहे हो ठीक है है तो आप मेरी बात को जड़ा फिर से समझ लीजिएगा देखिएगा और इसन य एक्सिस एक्स एक्सिस और क्या है गुट्स य है और एक क्या है जी गुट्स एक्स है फिर बात समझे तो अब बात करते हैं यहां पर जो आप इनी सब्जेक्ट्ट यही पढ़ा रहा था जब मैं उस समय जब उनलाइन कोर्स इस चीश का बेचे रहा था तो उसमें ओनलाइन की कोर्स की प्राइस क्या थी कोचो जड़ा द्यान करो उस समय पचास जार रुपए का यह कोर्स विक्टा था एकनामिक्स का उस समय की बात नहीं कहा रहा हूं कि यूटूब पर सर्च कर लेजिएगा आनंद कुमार के नाम से तो आपको प्राइस सब पढ़ाता हूं मैं नजर आजा हूँगा अभी दो तिन तिन मैने पहले यह मैने पांच मैने पहले की वीडियो आपको मिल जाएंगी उस पर एक्स्पें भी कर रख था है मैंने फीस तरफ पाइं आप यह बात पर क्यों कर रहा हूं फिर आपके साथ में इसलिए कर रहा हूं कि प्राइस को देखकर कि आप क्वालिटी को कंपयर मत कर लिजेगा कि प्राइस सब्सक्राइब जाएंगे और इंडिया के अंदर आपको ना मिल जाएगा यह सब चीज हैं बट आ आपको best quality मिल रही है, ठीक है, समझे, चल ये, आप बात कर रहे हैं यहाँ पर हम budget line की, आपके पास में क्या है, A, B, एक हमारे पास में budget line है, लेकिन हुआ क्या, कि आप X commodity की जो price है वो fall हो गई है, ठीक है जी, एक्स की जो price है, ये क्या हो गई? जो price है, X commodity की, ये fall हो गई, तो जहेड सी बात है, आपके खईदने की शक्ति है, जो शम्ता है, वो पहले से जादा हो जाएगी, ठीक है? तो अब आप Y तो नहीं खईद पाऊगे, बट एक्स की कमत कम हुए, आप X ज़्यादा खईद पाऊगे, क्या आपका X होगे, तो पहले की बात करूँ मैं आपकी, तो पहले तो आप A B budget line पर थे, और पहले का आपका equilibrium point की कुछ रहा, इसको ना paper में थोड़ा सा, आप, आप पे pencil होगा, आप तो रिरेज नहीं कर सकते, इस तरीके से लेके चलोगे ना, तो बहतर बना पाऊगे, ठीक है जी, clear है? तो आप पहले यहाँ पर थे, तो पहले वाली situation को E1 के नाम से denote कर, अब आप नए budget line पर हो, तो नए budget line का मतलब तो अब आप, ती डैश परो, बड़ आप क्या करोगे, quantity भी ज़्यादा खईद होगे, normal goods के भी कीमत गिरेगा, तो कौन छोड़ता है वाला, ज़्यादा खईद होगे, अब आप quantity ज़्यादा खईदे, यहाँ पर tangent होता हूँ, वहाँ consumer equilibrium होता है, तो अब आप quantity यहाँ पर तो यह आपके पास में, यह M है, और यह आपके पास में N है, ठीक है, तो यह जो ज़्यादा quantity अब आपके पास में आप आ रही है, यह किस वज़े से आपके पास में आप आ रही है, यह price कम होने के वज़े से आप आ रही है, सारा-सारा price effect है, लेकिन यह जो price effect की वज़े से लिए कि अंदर भी दो बाते हैं एक तो क्या हुआ है एक तो प्रशेसिंग पावर बढ़ने के विज़े से ज्यादा समान खईदा होगा दूसरा सब्सक्रेट करेंगे इसके अंदर वह सारा समझेगा अब मैं जो उसके प्राइस का वहने के वज़े से जो उसकी रियल इंकम पड़ी अगर मैं उतना ही विड्रॉल कर लेता हूं तो रियल इनकम की वेशे जो कॉंडीडी उसकी बढ़ रही थी उतनी हो जात हो जाएगी अंतियों तो मैं उतना ही पैसा क्या कर आँ विड्रॉल विड्रॉल का मतल़ होता बचेत पाइट रई को पीछे लाना है से में इंडिफरेंस कर से टच करते वे निकाल हो गया आप ठीक है जी और यह हो गया अब क्या करेंगे प्रिंग के पैला नीचे और नीचे इस इंडिफरेंस पर उस खूते होयाएंगे इसको छूना भी है और दूसरे इस बात का इढ़ी धहानकना है कि इसके पैलल भी रहे थे पेंक वालेटे कि मेरे पास टवनीक है आप गणकर साथ है कि अग्यां नए पोईंट पर आगया आ इसका नाम है इट्री इंकम विड्रॉल करने से में कितनी क्वाणटेटी पीछे आ गया को इसने पीछे आ गया मतलब पर्चेशें पार की वेशे जान ले पार रहा था इंकम इफेट की वेशे जान दे पार था अभी वे अच्छे से मुझे उम्मीद आपको अगे बढ़ता हूं अब यहां तक इसको कोई डाउट हुआ अब किसी को कोई डाउट है दुबारा से हमने बताया इसलिए क्योंकि कुछ एक अदा बच्चे चाहिए लेट जोइनिंग थे और कुछ बच्चों को डाउट भी आ रहे थे अब आप पूछीएगा क्या डाउट है आपका पूछिए फिर आगे बढ़ता हूं मैं हां जी शुबाम हां जी शुबाम सच्चेन अरोडा पूछे जी शुबाम मैंने आप पहले भी हां बोली है झालो झालो तेरे पास पे किस खाश हुबाम बोलो प्रेक और या आपकी वोईस है शुबाम हां बोलो एटू पर प्रेक और रिपीट कीजिए जा फिर आप कमेंड में लिख दीजिए आप कर सकते हो आप यहां आप कर सकते हो ना यह ना आपका डाउट अच्छा बहुत अच्छा सवाल पूछा यह बहुत चांदर सवाल पूछा इन्होंने कि जो है ना इंडिफरेंस कर आप इसके लबब लबब आप पहले वाले के सामने क्यों आप पॉइंट कर रहे हो यह पॉइंट इसके नीचे क्या कहीं पर भी आ सकता है तो कोई गलती नहीं है इनका एक ये अच्छा सवाल है लेके अब दीर एक बात मेरी बास समझेगा पन बहुत गूट सान ओरमल गूट जब दोनों गूट्स कि हमारे पास प्रमल गूट्स है तो नौ मैं को के सिसने आप इसके डिमांड जो है आप बढ़ारे इसके नीचे मैने थौका सा पूरा अलका सा अगर और नीचे कर लेंगे तो इससे कोई फर्क आपके डियाग्राम पर नहीं पड़ेगा तब आपको सुच्विशन में आप सही रहेंगे ठीक है लेकिन ये सुच्विशन वो प्राइस कर्व का होता है लेकिन थोड़ा सा आपको नीचे लेना चाहिए जाह इसके प्राइस के वए से प्लस में दूसरी जो चीज है उसकी डिमांड कम करकरके वह इसकी तरभी कूद रहा है तो इसलिए आप देख रहे हो पहले जो जहां यह यहां था अब अगली बार वो इसकी डिमांड को कम कर रहा है इसके बढ़ा रहा है तो दो कारणेक तो इसक अच्छा डाउट लिया है इनुने कि पीछे यह जाओगे ना अगर आपski एक सेड़ इंडीगरम है हमारे पास में इस सर्फ पीछे क्या आसकता इस से फिर पीछे आने का मतलब क्या हो गया पहले जो इतनी दिमांड कर रहे थे X की price कम होने के विए से आप तो खरी तो ज्यादा सकते हो लेकिन आप उसकी demand कम कर रहे हो जिनॉमल गूर्ट में ना price कम होने से demand कम नहीं करते हैं demand बढ़ाते हैं पीछे आने का मतलब क्या हुआ कि price तो गिरी और आपने demand पहले से क्या कर दिया पहले से demand आपने कम कर दिया जबकि नमें गुर्स में ऐसा कभी भी नहीं होता है यह जिफन गुर्स होगा ना जहां प्राइस कम होने से डिमांड हम कम करते हैं उस केस में पीछे लेकर जाओंगा समझे तो जैसी जैसी स्टोरी वैसा स्क्रिप्ट बनाएंगे ना जैसी स्टोरी है उसी साफ से तो करवाएंगे तो डागराम से एक एक्टर रही है इससे तो एक्ट करवाना है जो कहानी है उसी साफ से एक्ट करेंगे अगर यह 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 है यह इस है यह यह इप इस दो किलो कि कुंज़ा इस यह आपका वन इंकम फेक्ट मेहने में बन कीजिर लिखा है अब यह कैसे वन के इंकम फेक्ट यह आप इससको जरा समझी गा मैंने इसको यहाँ एक्स्पेन कका था अहां पर यह गजी आ? पांच रूपये, दस रूपय से 5 रूपय हो जाने पर, वो अगर 10 रूपय ही खरच करता है, तो अब उसके पास में, एक किलो और प्लस एक किलो, दो किलो उसपर एक्स्ट्रा हा रहा हो, दो किलो ला पाएगा से दो पर पाइगा उसबात को समझी हो रहा एक किलो तो पांच रुप्य का पहले वन-कजी अब पांच रुपय किलो हुने की वजह से वह को टू-के-जी बाय करता है क्यों की पांच रुपय में ही एक किलो मिल जाएगा जो एक्सटा पांच रुपर उसके बचेंगा ऑगा नो भी उसको लगा देता है तो उसको 1 X मिल जाएगा तो five एक क्रम इलने के बिचे क्या रिजन है यहां पर उसको उसके बिचे जो पाँच रुपे जो इसके इंकम बच गई है जो पाँच अंधोगा सकता है वह उसको कहते हैं हम purchasing power a morality पावर को हम बोलते हैं कियaser that समझें? आपको सोचिए, सोची 10 रुपय की थी, एक किलो आ रहा था, अब प्राइस आपका फॉल वा और यही चीज कितने की हो गई? यह चीज अब आपके पांच रुपय हो गई, तो अब आप उसी रुपया में कितना लापा हो गई? अब एक किलो तो पहले लाई रहे थे, इसपे तो पांच रुपय जाना है, अब आपके पांच रुपय प्राइस हो गया, तो आप एक्स्ट्रा पांच रुपय आपके पास हैं बच गया, उसको जब बापस इसपे खर्च करोगे, तो आपको एक किलो और मिलेगा न, तो यह एक किलो ज्यादा आने के पीछे ठीके जी, अब मैं जराज जो है, निहां, चुपता, हाँ जी निहां, बोलिये, अब नेस्ट कॉशन पढ़ते हैं इसमें, देखिए, पूछे हैं कुछ पूच रहे तो, जुरूर पूचे हैं, यह हमारे पूरिजन, फहले एक बार आप ट्राइ करेंगा डागराम मना करके, कैसे, आप एक बार डागराम मना करके ट्राइ करो, गिफन गुर्से केस में, कैसे होगा, यह गुर्स क्या है, यह गुर्स क्या है, यह गुर्स क्या है, एक्स, आपका अपना एक बजेट लाइन है, ठीक है, ठीक है, यह आप कॉंटिटी बाइ कर रहे हैं, यह य की कॉंटिटी बाइ कर रहे हैं, ठीक है, और यह एक क्या है, यह गिफन गुर्स की जो प्राइज है, है, इसपर लॉडस की ِकस को मैं कहा रहा हूं, इसकी जो प्राइज है, भू क्या वे, फाल हो गेगि, तो बजेट तो बजेट बताता है, जो था क्या कर सकते हो, आप क्या करोंगे वह तो बात की बात है, यह आप कर क्या सकते rou हो, बचित लेंद्वी यही बिताता है कि आप क्या कर सकते हैं तो आप तो अब एक्स अगर गिफन गुड्सेस की प्राइस डाउन हो जाएगी तो आप पहले जितना इसकी मात्रा ला पा रहे थे आप अगर ओ भी खरीट पा रहे थे एक्स की तो आप इससे ज़्यादा आप इस जब ऐख़े लागर के बनाऊ तो ज्यादा अच्छा बनता है ठीक है आप यह कर सकते हैं आप ज्यादा पैले से खरी सकते हैं ये कि लेकिन क्या आप ईफन गुड्स की प्राइस अब FALL होती है तो क्या इसकी डिमांड क्या होती है इसको पर आयुड्य मैं दस पंत्रा पर वो डिटेल में मैंने बोला हुआ है जो यूटूब पर देखें कंडिडेट जो फर्स राम जोड़ेंगे आप से रिक्वेस्ट है कि आप पीछे जो है प्लेश्ट प्लेश्ट पर सारी आपको मिल जाएंगे आप वन बेवन आप इस टेपिस से आप देख सकते हैं यूट टूपे जैसे बच्चे भी मुझसे पूछते हैं तो यह क्या है मेरे पास में ए भी है अब यहां पर एक बाद बताईएगा कि अगर मैं बात करूं तो आप डिमांड ज्यादा नहीं करेंगे हां ले सकते हो बजट आपके ज्यादा है समता बढ़ गई है पर आप ऐसा मैंने क्या बताया प्राइश कम होती है डिमांड कम करती हो दूसरी गूर्स की तरफ भागती हो जो आपके अच्छा रहती है यार मैं कास यह भी लेता है ना तो दूसरी के दिमांड बढ़े रही है यह वैसे है कर मुझा इधर देखना है यह यह दिदर की बात करता पहले क अंट कि यहां था मैं कि अब कहां पर आ गया औहां से इमांडंद पर क्यों आ गया क्यों ब्लाइवní sequis घ्रआ कि हुए सबस्राइब === करेंगे अब हम क्या करेंगे वही काम दुबारा करेंगे यह जो करेंगे रियल इंकम करेंगे इसके पहला लाएंगे अगर आए है इंकम मैंने क्या करेंगे विड्रॉल करा अब हो यहां पर टच कर रहा है करव को यहां पर यह क्या हो गया इत्री हो गया ठीक है और आपके पास में यह इत्री हो गया और यह आपके पास में टूटू हो गया तो पैसा वापस निकालने से आपके डिमांड जो है इस साथ से आ और अभी भी आपका जो रहे गया यह आपका किसमें रहेगा किस सब्सिट्यूशन एफेक्ट रहेगा तो हमेशा ध्यान रखेगा एक के न्यू लाइन जो सिफ्ट करा ये और आपके पास में फ्राणी लाइन के बीच में जो गैप है आल्वेज आपका क्या रहता है इनकम ए अजय ना हम पढ़ेंगे दो कई अगर इंदा केस्ट में तो राइडबर का मतल्व होता है जब आप एक्स की प्राइस को जहाँ पर क्या हुआ घटा नहीं बढ़ा हो जूँँ अफ्राइस बढ़ता है तो परचेसिंग पावर क्या होगी क्या होगी अम होगी तो आप हेरो Theory ऐसे अधंगि क्या हवा है सम्टिही प्राइज घ्वाइब तुर गयृ कैव रैज हैटक जिए कैसे हो अल्वेसक था पजिए अधिक है वह अधिक इंकंग और सब्रदेशा स्य राे जेकर बड़ी प्राइज काौनेस हे इसका एसका हुआ समझाए हैं इसिए क्लियर है तो यह इसके पास में यह कुछ इसका एफेक्ट रहता है तो यहाँ पर हमारे जो है चेप्टर पूरा हो जाता है अपने आप में कम्प्लीट फिनिश है ठीक है जी कोई डाउट किसी बच्चे को तो पूछ लिजेगा तो कई बार आपसे सवाल पूछ लिएगा दोनों में फर्क देखोगे तो इनकम इफेक्ट यहाँ पर नेगिटिव है और पीछे वाले में इनकम इफेक्ट क्या है पॉजिटिव है तो कहेगा पॉजिटिव इंकम इफेक्ट में बनाओ डाइगराम तो नॉर्मल नेगेटिव इंकम इफेक्ट में डाइगराम बनाओ तो गिफन वाला बोलेगा आपसे नेगेटिव प्राइज इफेक्ट में डाइगराम मनाओ तो नॉर्मल आपसे बोलेगा पॉजिटिव प्राइज एफेक्ट में डागराम बनाओ, तो गिफन वाला, समझे, तो कई बार आपको गिफन नॉर्मल ना बोल करके, यह एफेक्ट पॉजिटिव नेगिटिव बोलता है, तो वह इसी इशारे से समझना पड़ेगा, नॉर्मल गुट्स का बनाना है या फि 25 कंजम्शन करफ के हल्ब से इमांड करब का डैरिवेशन देना, इसको हम नॉर्मल गुट्स के के समझेंगे, और गिफन गुट्स के के समझेंगे, तो सबसे पहले आई इसको हम एक ग्राक कित्रों समझते हैं, एक बजजेट लाइन में सबसे पहले आप यहाँपर ड्रो क करेंगे एक यह जैसे कि income consumption करके help से करना है ना आपको तो फिर आप पहले आप income consumption करब होता क्या है जैसे कि हम जनरली लास्ट क्लास में आपने क्या सीखा है लास्ट क्लास में हमने यह सीखा है कि एक आपके पास में budget line होगा यह आपका ग्राफ है और इजन है यह आपका y-axis है और यह आपका x-axis है और यह goods y है और आपका goods x है और जो budget line है उसको मैं a b से रिपर्जेंट कर रहा हूँ अब आप budget line को देख करके बहुत सारा सवाल आपके दिवाग में आया होगा कि सर budget line ऐसा ही क्यों बना straight line budget line left to right downward ही क्यों बना इन सवालों के जवाब के लिए पिछली classes में आप जाईए हुआ पूरा budget line मैंने बताया हुआ है budget line अगर आप देखेंगे पूरा मैंने budget line को आपका यहां पर यहां पर देख रहे हैं जिसे मैंने पूरा table से और budget line का slope क्या होता है schedule table और graph पूरे एक दिर मैंने discussion स्रफ budget line के उपर भी किया था ठीक है और budget line के साथ साथ फिर मैंने आपका जो discussion में मैं आपका क्या लेकर काया था फिर मैं इंडिफरेंस करूँ यह देख रहे हैं उसके बाद मैंने आपको consumer equilibrium के बारे में भी एक classes पर मैंने अच्छे से समझा दिया था आपको कि consumer equilibrium कहा पर होता है इसके बाद ही अपनी कहानी स्टार्ट करेंगे प्राइस कंजम्शन कर्व क्या होता है अब आपके दुमागों यह सवाल है इसके उपर भी हमने answer ले लिया था प्राइस इंकम कंजम्शन कर्व और हमने पढ़ा था एक प्राइस कंजम्शन कर्व जैसे आप देख रहें यह बाते हो चुकी है पहले तो आप यह मस हो चीएगा कि सर आप बिल्कुल इसम्टे फास चल रहे है फास बिल्कुल भी नहीं चल रहा हम है यह ओलेड़ी जो ची प्रेज़न आपना लेते हैं यह बजट लाइन इस तरह की सा हमने एबी ट्रो करा जो कि के स्टेट लाइन होता है और एक कंजियूमर एक्किलिब्रियम के कहां पर होगा जहां पर बज़ट लाइन और इंडिफ्रेंस कर्व एक दूसरी गलके क्या करते च्छुते हैं ये normal goods के cases में बता रहा हूँ मैं आपको, both goods are normal goods, क्या है condition यहाँ पर both goods are normal goods, normal goods के बारे में आप जहां तक की जानते हैं और समझते हैं, क्या, normal goods कौन सी goods होती है, normal goods वो goods होती है, जो कि branded होती है, सी quality काफी अच्छी होती है, तो ऐसे goods की अगर मैं demand और ऐसे goods की अगर मैं price की बात करूँ, तो ऐसे goods की, तर वीडियो lag हो रही है, चैट, sound problem अभी भी है, बताईए जरा, sound problem है, किसे strength के साथ में, ठीक है, देखे जरा, हाँ जी, तो यहाँ पर normal goods, एक वो goods होती है, जो branded goods होती है, जैसे Rolex की watch हो गई, IDAS, रिबोग, जो branded होती है, तो यहाँ पर आप क्या observe करेंगे, अगर इनकी price बढ़ेगी, तो इनकी demand कम हो जाएगी, और price कम होगी, तो इनकी demand, ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि price बढ़ने की वज़े से, कार्थिक late joining होई है क्या, शुवम late join क्या आपने, हाँ जी कार्थिक, हाँ नहीं है कुछ पूछ रहे हैं, आगे बढ़ रहा हूँ फिर में, देखो, पहले की वीडियो, लेग हो रही थी, वीडियो नहीं चल रही थी, फ्लीज रिपीट कर दीजिए, ठीक है मैं रिपीट कर देता हूँ, फ्लीज श्याइश, अख जढ़ रहे हूँ, ए Deutsch-ग श्मिएश, आग रहा है। ज्याट कRI खाग्ड़ों, वीजों प्लीए, तो झाभ रहा हूँ, वीजों बाitt बात रहा हूँ, झाल